Hello everyone and welcome to PW OnlyIAS। दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे इस शानदार से सेशन में जहां पर हम लोग डिस्कस कर रहे हैं geography अपने प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से 2024 के लिए, और हम लोग जल्दी जल्दी से अपने सारे सब्जेक्ट्स को वाइंड अप करने की कोशिश कर रहे हैं। स्पेशली geography को भी हम कर रहे हैं। आप लोगों के पास शायद ये वाली किताब होगी, अगर नहीं है तो आप डेफिनेटली आप P W only I S dot com के फ्री रिसोर्सेज पर जाके इसको डाउनलोड कर लीजिएगा, वहाँ से मिल जाएगा। और हम लोगों ने एक बड़ी माइलस्टोन कंप्लीट कर ली है ऑलरेडी, और उस माइलस्टोन में आज चार चांद लगने वाला है क्योंकि आज के क्लास के बाद में हमारा physical geography कंप्लीट हो जाएगा। अब अभी तक हमने क्या किया है भाई, अभी तक हम लोगों ने अपने बेसिक्स ऑफ geography पर कमांड हासिल किया। उसके बाद हमने बहुत ही डीप इंसाइट्स लिए अपने जियोमॉर्फोलॉजी में, सारे कॉन्सेप्ट्स को विजुअलाइज किया, समझा और उनकी जड़ों तक जाके उन सभी कोर कॉन्सेप्ट्स को उठा के ग्रहण करके पी गए हम लोग। उसके बाद हम लोग आते हैं क्लाइमेटोलॉजी पे, और क्लाइमेटोलॉजी के तीन क्लासेस में, थोड़ा लेंथी हो गया था ये, बट इनफैक्ट तीन क्लासेस में हम लोगों ने अपने क्लाइमेटोलॉजी को भी वाइंड अप किया है और हम आज लैंड कर गए हैं अपने oceanography वाले चैप्टर पर। आप भी सभी को ये जानकर बेहद खुशी होगी, शायद मुझे भी बहुत हो रही है कि आज physical geography खत्म होगी। नेक्स्ट हम लोग मिलेंगे आपके इंडियन geography के साथ में, और नेक्स्ट लेक्चर हम लोग इंडियन geography से स्टार्ट करेंगे। फिलहाल आज का एक मोटा मोटा टॉपिक मैं लिख देता हूँ, इंडियन geography नहीं, इंडियन geography नहीं भाई, अभी क्या है, oceanography. बड़े बड़े शब्दों में लिखता हूं oceanography. Oceanography एक्चुअल में ना बहुत बड़ा सब्जेक्ट नहीं है भाई, मतलब बहुत बड़ा टॉपिक नहीं है। इसके मुश्किल से दो चार ही पॉइंट्स हैं जो कि अगर आप लोग ने पढ़ लिया तो मोटा मोटा oceanography आपका कंप्लीट हो जाता है। उसमें से जो कोर इंपॉर्टेंट सब टर्म्स हैं, सबसे पहले बेसिस पर हम लोग पढ़ते हैं ओशनिक रिलीफ्स को। ये जो ओशनिक रिलीफ्स है ना, ये इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि जब हम लोग लास्ट टाइम पर, जब यहां पर कभी हम लोग करंट्स के बारे में जब पढ़ेंगे ना, ओशनिक करंट्स के बारे में पढ़ेंगे, तो हम लोग को ये ओशनिक रिलीफ, ओशनिक रिलीफ क्या है भाई? शुरुआती दौर पर हम लोग को ऐसा लगता था कि जैसे हम लोग जब अपने चारों तरफ धरती पर उठा के अपना सिर को देखते हैं तो हम लोग को दिखता है यार ये पहाड़ है, ये प्लेटू है, ये नदियां हैं। तो हम लोग को लगता था कि यार ये सब तो सिर्फ ऊपर ऊपर की चीजें हैं। जब हम समुद्र के अंदर जाते हैं, चूंकि समुद्र का ऊपरी सिरा हम लोग को बिल्कुल प्लेन दिखता है, तो हम लोगों ने सोचा भाई बिल्कुल गहराइयों तक भी चले जाएंगे तो भी ये बिल्कुल प्लेन ही रहेगा। लेकिन बाद में वो तो वर्ल्ड वॉर के टाइम पर जब वहां पर सोनार रेडिएशंस के थ्रू बहुत सारी मैपिंग्स की गई, तब हम लोग को रियलाइज हुआ, बहुत सारे ज्योग्राफर्स इसमें इंक्लूडेड है, तब रियलाइज हुआ कि यार ओशन के फ्लैट सरफेस पर भी भाई बहुत ही इंपॉर्टेंट रिलीफ्स हैं, ऐसे फीचर्स हैं, ऐसे फिजिकल फीचर्स हैं जिनको कि हमें पढ़ना चाहिए। हम बात करते हैं एवरेस्ट माउंटेन की, इससे गहराइयां, इससे ज़्यादा गहरी, इससे ज़्यादा मतलब गहरी बोले तो जितना हाइट माउंट एवरेस्ट का है उससे भी ज़्यादा गहरी ट्रेंचेस यहाँ पर मिलने को तैयार है। तो इन सब के बारे में जब धीरे धीरे हम लोगों ने पढ़ना स्टार्ट किया तो हम लोग को ओशन करंट्स के बारे में समझ में आया। बहुत बार ऐसा होता है कि हम सेम लैटिट्यूड पर हैं, लेकिन यहाँ का टेम्परेचर और यहाँ का टेम्परेचर बहुत डिफरेंट होता है। ऐसा भी होता है कि हम कभी इस टेम्परेचर पर हैं, इस लैटिट्यूड पर हैं, और दूसरा हम इस लैटिट्यूड पर हैं, मतलब ऊपर नॉर्थवर्ड साइड पर है, पोल्स के साइड पर है, लेकिन फिर भी दोनों के दोनों सेम क्लाइमेटिक जोन्स शेयर करते हैं, सेम क्लाइमेटिक टाइप शेयर करते हैं। ऐसा क्यों हो पाता है? इसके पीछे का एक बड़ा रीजन हम लोग को समझ में आया ओशन करेंट्स। हम लोग को कभी-कभी दिखता है कि यार कहीं-कहीं डिजर्ट फॉर्मेशन हो रहा है। हमेशा ऐसा दिखता है कि जब भी हम लोग मैप को उठा के देखेंगे तो उसके वेस्टर्न कोस्ट पर ही डिजर्ट फॉर्मेशन होता है। क्यों होता है भाई? बाद में पता चला कि भाई ओशनिक करेंट्स, जो कोल्ड ओशनिक करेंट्स होते हैं, उनके वो डिजर्ट फॉर्मेशन के पीछे उनका भी एक बड़ा हाथ है। सिमिलरली ऐसे बहुत सारे रीजंस है। कहीं पर हम लोग को फिशिंग ग्राउंड बहुत अच्छा दिखने लगा, कहीं पर हम लोग को फॉगी कंडीशन दिखता है ओशन सरफेसेस पे। उन सबके पीछे जब हम लोगों ने रीजंस फाइंड किया तो एकमात्र सिंगल रीजन जो हमें मिला वो था ओशन करेंट्स। तो हमारा अल्टीमेट एम oceanography को पढ़ने का यही होता है कि यार हम लोग ओशन करेंट्स को सही तरीके से समझ लेते हैं। उसी ओशन करंट को समझने के लिए हम लोग को सबसे पहले उनका बेस तैयार करना पड़ता है और उसी बेसिक का नाम है ओशनिक रिलीफ। इसको आप दो पार्ट्स में चाहो तो डिवाइड कर सकते हो। एक होता है आपका मेजर ओशनिक रिलीफ्स और दूसरा होता है आपका minor oceanic reliefs. Once this portion is done, फिर ओशन करेंट्स को एक बहुत ही ज्यादा दो प्रोसेस बोल सकते हो आप, दो कोर कॉन्सेप्ट बोल सकते हो आप, दो थ्योरी बोल सकते हो, जो कि ओशन करेंट्स को या फिर उनके मूवमेंट को बहुत ज़्यादा चेंज करने में सक्षम है। और वो क्या है? वो होते हैं आपके दो जुड़वा भाई, जिसका नाम है टेम्परेचर एंड सैलिनिटी। तो भाई इन दोनों के हिसाब से ये दोनों क्या-क्या कॉज करते हैं और इनके चेंज होने से ओशनिक करेंट्स में क्या-क्या बदलाव आता है, उन सभी फैक्टर्स को हम इन टॉपिक्स में पढ़ने की कोशिश करेंगे। And finally we will land up towards oceanic currents. ठीक है, तो बस इतना ही है मोटा-मोटा। अगर आप लोग इंपॉर्टेंट थीम्स की बात करते हैं, अपने यूपीएससी पर्टिकुलर थीम्स की बात करते हैं, तो आपके प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू के लिए ये तीन चैप्टर्स काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अब इसमें ओशनिक करंट्स में भी आप लोग पढ़ोगे कि ऐसा बहुत सारा क्लासिफिकेशन हम लोग पढ़ेंगे इसमें। हम लोग इसमें वार्म करंट के बारे में पढ़ेंगे, हम लोग इसमें कोल्ड करंट के बारे में पढ़ेंगे और इनके वेरियस टाइप्स के बारे में पढ़ेंगे, ये कहाँ पर ट्रैवल करते हैं। पूरा मैप में हम लोग आज बिल्कुल रट डालेंगे, घोल के पी जाएंगे इस oceanography को। ठीक है, तो चलो फिर बिना देरी के स्टार्ट करते हैं सबसे पहला टॉपिक आज का। और हाँ, आगे बढ़ने से पहले बस आप लोग के लिए छोटी सी इन्फॉर्मेशन यही है कि आप लोग इस Telegram चैनल पर अपने कोई भी डाउट्स लेके geography, साइंस एंड टेक से रिलेटेड आ सकते हैं। आपके जितने भी प्रीलिम्स के बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस हैं जो कि यूपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, वो हम यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। डाउट्स आप अपने सारे पूछ सकते हैं और बहुत सारे स्ट्रैटेजीज जो आपको नहीं समझ में आते हैं आप मुझे पर्सनल मैसेज करके भी यहाँ पर आप पूछ सकते हैं, मैं अवेलेबल रहता हूँ यहाँ पर। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला टॉपिक जो आज हम लिखने जा रहे हैं वो है आपके ओशनिक रिलीफ्स।
फटाफट से कॉपी निकाल लो, लिखना स्टार्ट कर दो आप लोग भी, और अगर नहीं लिख रहे हो तो कोई बात नहीं है, समझना स्टार्ट कर दो कान खोल के। ओशनिक रिलीफ, ओशनिक रिलीफ को आप ऐसा बोल सकते हो कि भाई ओशनिक रिलीफ जैसा हम लोग पार्ट समझ रहे थे कि ओशन के अंदर जो होते हैं क्या स्ट्रक्चर है। हम लोगों ने अभी तक तो ये देखा कि यार अर्थ के ऊपर में माउंटेन्स, रिवर्स, प्लेट्यूज, बहुत सारे ऐसे, कभी फोल्ड माउंटेन, कभी ब्लॉक माउंटेन्स, ये सारे फॉर्मेशंस हुए हैं। और हम लोगों ने प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी में ऐसे बहुत सारी चीज़ों को पढ़ा था, जैसे कि मिड ओशनिक रिज को पढ़ा था, हॉटस्पॉट वॉल्केनोज को पढ़ा था, हम लोगों ने एल्यूशन आइलैंड जैसा पढ़ा था ना, हॉटस्पॉट वॉल्केनो। फिर उसके बाद हम लोगों ने वॉल्केनिक आइलैंड आर्क के बारे में पढ़ा था, या फिर हम लोगों ने सी माउंट के बारे में पढ़ा था, गुआट्स के बारे में पढ़ा था। ये सब बस हम लोगों ने एक बार ऐसे टच कर दिया था। लेकिन आज जो है हम लोग इस पूरे ओशनिक रिलीफ को पढ़ने के लिए इसको दो टाइप्स में क्लासिफाई कर सकते हैं। सबसे पहला है आपका मेजर ओशनिक रिलीफ और दूसरा है आपका माइनर ओशनिक रिलीफ। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं मेजर ओशनिक रिलीफ के तहत। लेकिन जब भी हम लोग oceanography की बात करते हैं तो आप ये समझना, सॉरी oceanography के अंदर में जब भी हम लोग ओशनिक रिलीफ्स की बात करते हैं तो इसका मतलब है कि हम लोग अपने टेक्टोनिक थ्योरी से जो भी पार्ट समझे थे उसको भी हमें ध्यान में रखना होगा। दूसरा, जो भी इस पर्टिकुलर स्ट्रक्चर में वोल्केनिक एक्टिविटीज हो रही होंगी, इरोजनल एक्टिविटीज हो रही होंगी, डिपोजिशनल एक्टिविटीज हो रही होंगी, इन सबको भी ध्यान रखना है। अर्थक्वेक वाले एक्टिविटीज भी हो सकते हैं। तो इनफैक्ट जो भी हमारा ओशनिक रिलीफ है, it is nothing but a resultant of all these things. हम क्या बोल सकते हैं, ओशनिक रिलीफ जो है this is, this is resultant of erosional, depositional, फिर इसके बाद आप कोई भी टेक्टोनिक एक्टिविटी के बारे में बात कर सकते हो, टेक्टोनिक एक्टिविटीज। इसके बाद आप बोल सकते हैं अर्थक्वेक एंड वॉल्केनिज्म एक्टिविटी, और इसे और भी चीजें। तो ये सब करने के बाद जो हम लोग को एक फीचर मिलता है, अगर मुझे फीचर बनाने को बोला जाए तो मैं एक रफ डायग्राम ऐसा कुछ बना सकता हूँ कि शुरुआती दौर पर आपका यहाँ पर बिल्कुल कुछ लैंड सरफेस होगा, लैंड सरफेस पर यहाँ पर पर्वत वगैरह होंगे, यहाँ से आपका कॉन्टिनेंट स्टार्ट होता है, कॉन्टिनेंट इन द सेंस कि ओशन यहाँ से स्टार्ट होता है और फिर वो धीरे धीरे नीचे सबडक्ट करता है, यहाँ पर एक हल्का सा उठता हुआ कुछ हमें चीज़ दिखता है और फिर यहाँ पर एक बिल्कुल प्लेन स्ट्रक्चर बनता है। फ्लैटेस्ट, फ्लैटेस्ट सरफेस बोल सकते हैं पूरे अर्थ का, लेकिन फिर भी इतना भी फ्लैट नहीं होता। इसके बीच में हम लोग को बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं।
कुछ ऐसा हो सकता है, ठीक है। अब इसमें हम लोग ये बोल रहे हैं कि भाई यहाँ पर ना सब पे मस्त पानी भरा हुआ है, यहाँ से बिल्कुल पानी भरना स्टार्ट हो गया है, ठीक। ये पूरा स्ट्रक्चर आपका बोल सकते हैं। अब इसी ओशनिक सरफेस को हम लोग कैसे डिफाइन कर सकते हैं, वही सारी चीज़ें अब हम लोग को देखनी है कि ये हम लोग को जो अभी तक हमें ऐसा लगता था ना कि भाई ये तो पूरा बिल्कुल से बिल्कुल फ्लैट होना चाहिए, लेकिन ये फ्लैट ना होके अंदर भी इतने सारे रिलीफ फीचर्स मिल जाते हैं। अब इन रिलीफ फीचर्स को कैसे डिफाइन करें हम लोग, तो हम लोग कुछ इस तरीके से करते हैं। एक मेजर क्लासिफिकेशन मैं आपको बताना की कोशिश करता हूँ, फिर एक एक करके डिटेल में समझेंगे। यहाँ से लेके यहाँ तक का जो पोर्शन है इसको आप लोग मार्क करते हैं कॉन्टिनेंटल शेल्फ से, ठीक। यहाँ से लेके फिर नीचे तक का जो पोर्शन है यहाँ तक का, इसको आप लोग बात करते हैं, ये है आपका कॉन्टिनेंटल स्लोप। और यहाँ से लेके यहाँ तक का जो एक रीजन है, यहाँ तक का, जब तक ये फ्लैट नहीं हो जाता, इसको थोड़ा सा और बड़ा कर सकते हैं, इनफैक्ट यहाँ तक ये जो रीजन है इसको हम लोग नाम देते हैं कॉन्टिनेंटल राइज। और आपको ये बात हमेशा से ध्यान रखनी है भाई कि अभी तक का जितना पोर्शन अभी तक हमने कॉन्टिनेंटल के नाम से लिखा है, यहां से लेकर पूरा यहां तक का फीचर, ये पूरा का पूरा एक्चुअल में कॉन्टिनेंट्स का ही पार्ट है। जो हम लोग प्लेट्स पढ़ते थे ना कि ये ओशनिक प्लेट है, ये कॉन्टिनेंटल प्लेट है, तो ये अभी तक आपके कॉन्टिनेंटल प्लेट का ही पार्ट समझ में आता है, ठीक है। तो यहाँ वाला हिस्सा जो है उसको आप बोल सकते हैं कॉन्टिनेंटल प्लेट, ये आपको पता होना चाहिए भाई। कॉन्टिनेंटल प्लेट, ये जहां तक इतना बड़ा जो हिस्सा है ना, आप इसको कैसे समझ सकते हो कि पूरा ओशनिक सरफेस मिला लो, पूरा ओशन जितना भी आपको दूर दूर तक दिखता है ना, उसका पूरा का पूरा अगर कॉन्टिनेंटल प्लेट के ऊपर कितना ओशन है अगर कोई आपसे पूछे तो अप्रोक्सीमेटली 18% जो पानी का हिस्सा है ऊपर, इस सतह की बात हो रही है, केवल इस सरफेस एरिया की बात हो रही है, तो लगभग लगभग 18% से लेकर 20% तक का ये जो हिस्सा है ये कहां पर आता है, आपके कॉन्टिनेंटल प्लेट के ऊपर आता है। बाकी का जो नब्बे, आपका सॉरी एटी, एटी टू परसेंट बच रहा है, वो एटी, एटी टू परसेंट क्या होगा, बाकी के फीचर्स में होगा, बिल्कुल प्लेन होगा। अब यहां से लेकर इस जगह से लेकर हम लोग एक्चुअल में बोलते हैं कि यार ये अब आपका क्या है, ये आपका फाइनली ओशनिक प्लेट है। अभी तक तो क्या चल रहा था, ये, ये तो कॉन्टिनेंटल प्लेट चल रहा था। अब यहां से आपका क्या स्टार्ट हुआ है भाई, ओशनिक प्लेट स्टार्ट हुआ है। इसको ऐसा कुछ लिख देते हैं, यहां पर भी कुछ होगा ही, इसको यहीं तक कर देते हैं कि ये क्या है आपका, ये है आपका ओशनिक प्लेट।
और ये जो हिस्सा है पूरा यहां से वहां तक, जैसे हम लोग इसको पार्ट में डिफाइन कर रहे थे ना, continental shelf, continental slope, continental rise, इसी तरीके से इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं एबिसल प्लेन। इतनी बात समझ में आ गई क्या? तो मोटा मोटा जो अभी मैंने ये चार पार्ट्स गिनाए हैं ना आपको, ये क्या है एक तरीके से, ये आपके मेजर फीचर्स है। मेजर फीचर्स का मतलब समझते हो, मतलब मोटे मोटे तौर पर अगर हम लोग ओशनिक रिलीफ्स को डिवाइड करना चाहेंगे तो ये चार टाइप्स के मेजर ओशनिक रिलीफ्स हो सकते हैं, और यही ओशनिक रिलीफ का मेजर पार्ट है। जब भी हम लोग माइनर ओशनिक रिलीफ की बात करेंगे तो जो यहाँ पर छोटी-छोटी चीजें हम लोगों ने बनाई है ना, इसको हम लोग बोल सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप अलग-अलग नाम देना स्टार्ट करो तो यहाँ पर आप लिख सकते हो कि भाई ये क्या है, ये आपका गुओट है, ये क्या है, ये आपका सी माउंट हो सकता है, ये क्या है आपका आइलैंड हो सकता है, क्योंकि देखो ये अंदर से उठता हुआ पूरे बाहर पानी के बाहर दिख रहा है हम लोग को, तो ये क्या हो सकता है, आइलैंड हो सकता है। सिमिलरली ये हमारे लिए क्या हो सकता है भाई, ऐसा हम लोगों ने ऑलरेडी एक स्ट्रक्चर में पढ़ा था, क्या पढ़ा था, जब यहां पर हम लोगों ने ये देखा था कि भाई इधर से जब आपके मोल्टेन मैग्मा बाहर निकलते थे तो हम लोगों ने पढ़ा था ना कि एक रिज स्ट्रक्चर बनता है और यहां से क्या होता है, वॉल्केनो फूटता है बाहर और ये वॉल्केनो बाहर निकलते हैं, है ना, ऐसा पढ़ा था ना, और फिर ये इधर उधर शिफ्ट होते रहते हैं। और इसका क्या नाम दिया था हम लोगों ने, एमओआर दिया था क्या, याद है? इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, mid oceanic ridge. Mid oceanic ridge में हम लोगों ने यह भी बात पढ़ी थी कि भाई देखो मिड ओशनिक रिज वहां पर बनेगा जहां पर आपका जो दो प्लेट्स है, इन दो प्लेट्स का डाइवर्जेंट नेचर हो, मतलब कि एक इस डायरेक्शन में जा रहा हो और एक इस डायरेक्शन में जा रहा हो। यही तो पढ़ा था हम लोगों ने कि यहां से मैग्मा निकल के स्प्रेड होगी तो बीच का जो हिस्सा बचेगा वो मिड ओशनिक रिज बन जाता है, याद है ना ये। फिर ऐसा भी हम लोगों ने पढ़ा था कि यार एक पार्ट ओशन प्लेट का नीचे की तरफ सबडक्ट होता हुआ भी दिखाई देता है, तब ये वाला पार्ट जो सबडक्ट होता हुआ दिखाई दे रहा है, इस पर भी हम लोगों ने एक विचार दिया था कि भाई यहां पर जो डीप स्पेस है, इस डीप स्पेस का हम लोगों ने क्या नाम दिया था, ट्रेंचेस। ये छोटी-छोटी चीजें हैं। अब हम लोग एक-एक करके जब इनको ही डिटेल में पढ़ेंगे, यही है आपके ओशनिक रिलीफ्स, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग क्या स्टार्ट करते हैं, ओशनिक रिलीफ के अंदर में मेजर ओशनिक रिलीफ की बात करते हैं, और उसमें भी सबसे पहले हम लोग बात करते हैं अपने कॉन्टिनेंटल शेल्फ के बारे में, ओशनिक शेल्फ भी बोल सकते हो आप लोग इसको। यहां पर मैं लिखता हूं मेजर ओशनिक रिलीफ, और पहले नंबर पर डालता हूं, ये है हमारे लिए कॉन्टिनेंटल शेल्फ। अब मोटा मोटा आइडिया आपको लग गया है। अब एक एक करके अगर हम लोग बात करेंगे तो आप बहुत ही अच्छे तरीके से इसको डिफाइन कर पाओगे। वो कॉन्टिनेंटल शेल्फ की जब हम लोग बात करते हैं तो इसको अगर आपको कभी भी बनाना होगा तो आप बहुत ही सिंपल तरीके से इसको ऐसे बनाना कि भाई एक अपना कॉन्टिनेंटल, ये जो अपना हिसाब किताब चल रहा था जहां पर हमारा फ्लैट सरफेस जमीन वाला है, और यहां से एक आपका ये आ गया कॉन्टिनेंटल शेल्फ, बस इतना ही है, बस ये रहा, बस ये इतना हिस्सा। अब कोई आपसे पूछता है कि अच्छा इसका स्लोप कितना है, वैसे तो आप बोलोगे देखिए वो बहुत ही कम है, ये मुश्किल से कितना होगा, ये मुश्किल से होगा आपका एक डिग्री, बस ये जो एंगल है ये एक डिग्री है। क्योंकि ये काफी डेप्थ तक सबस्टेंड होता है इसलिए इसकी डेप्थ बिल्कुल अंत तक आते आते काफी सारे चेंजेस में बदल जाती है। अब वैसे तो हम लोग को देखना पड़े, देखने को ये भी मिलता है भाई कि जैसे ये आगे बढ़ेगा इसके बाद एक हम लोगों ने और नीचे के लाइन पर देखा था, है ना। अब देखो इसको हम लोगों ने डिफाइन किया क्या, ये वाला हिस्सा जो है ये कहलाएगा कॉन्टिनेंटल शेल्फ। यहां पर आप देख रहे हो कि एक सडन चेंज हो रहा है, है ना, सडन चेंज ऑफ एंगल है। एक डिग्री अभी तक चल रहा था, फिर सडन थोड़ा सा डिप आ गया इसमें, है ना। जैसे ही ये डिप आता है इस वाले हिस्से को हम लोग क्या नाम देते हैं, यहां से यहां वाले हिस्से को हम लोग बोलते हैं कॉन्टिनेंट ब्रेक। ठीक, ये कॉन्टिनेंटल ब्रेक है। अब इसके बाद आपको कुछ एक चीजें और समझ में आनी चाहिए कि जो इसका डेप्थ है ये कितना वेरी करता है, कितना डेप्थ तक चला जाएगा। तो आप इसके डेप्थ के बारे में अगर लिखना चाहते हो तो आप ऐसा लिखना कि बिल्कुल लास्ट तक आते आते इसकी डेप्थ वैसे तो वेरी करती है, और कितनी वेरी करती है ये अप्रॉक्सीमेटली 30 मीटर से लेकर 600 मीटर के डेप्थ तक हो सकती है। ठीक है, 30 से 600 मीटर। अब आपका एक दिमाग में ये भी आ रहा होगा कि सर ये कितना विड्थ में कितने अंदर तक जाती होगी, ये कॉन्टिनेंटल शेल्फ कितना बड़ा रहता होगा। तो अप्रॉक्सीमेटली अगर ऑन एन एवरेज देखा जाए तो ये 70 से 80 किलोमीटर के आसपास की होती है। यहां पर आप इस चीज को भी लिख दो, यहां से लेके अगर आपका ये देखा जाए कितना दूर है तो आप लिख सकते हो 70 से 80 किलोमीटर यहां तक। ये भी बात क्लियर हो गई आपके बंदे, है ना। इतना दूर हो सकता है, लेकिन कुछ एक्सेप्शनल केसेस भी हमेशा मिलेंगे आपको, है ना। जरूरी नहीं है कि सिर्फ हर बार 70 और 80 किलोमीटर, ये तो एवरेज है। मैक्सिमम देखा जाए ना तो मैक्सिमम कहां पर मिलता है पता है? <clears throat> अगर मैं आपको ऐसे ही इसके बारे में कुछ रोचक तथ्य के बारे में बात करूं अगर, तो हम लोग क्या बोल सकते हैं, यहां पर कॉन्टिनेंट ब्रेक, या फिर इसको एक और नाम दे सकते हो आप लोग, इसको बोलना आप लोग कि ये आपका शेल्फ ब्रेकर है।
हाँ, ये कॉन्टिनेंटल ब्रेक जो है इसको शेल्फ ब्रेकर भी बोलते हैं। अब इसके बाद आप लोग ये समझो कि एक, एक चीज हमेशा से ध्यान रखना, आपको ऐसा नहीं लगता कि जब हम लोग सूरज की रोशनी इसके ऊपर डाल के देखेंगे तो पेनिट्रेशन बहुत गहराई तक तो जाएगा नहीं यार, एक सर्टेन लेवल तक ही तो जाएगा, कितने अंदर तक जाएगा। हम लोगों ने अनुमान लगाया और हम लोगों ने एक्सपेरिमेंट किया तो पता चला कि सन के रेज जो हैं वो मैक्सिमम टू मैक्सिमम दो सौ ढाई सौ मीटर तक जाते हैं, उसके बियॉन्ड जाते ही नहीं है। तो इनफैक्ट यहाँ का जो सबसे ऊपर वाला पोर्शन है, यहाँ का जो सबसे ऊपर वाला पोर्शन है, यहाँ तक में आप बोल सकते हैं ऐसा, सॉरी इस पेन से नहीं बनाते हैं, दूसरे पेन से बना देते हैं। ये वाला हिस्सा जो होगा बस इतने ही दूर सनलाइट आ पाता है, ठीक। और इसको हम लोग क्या नाम देते हैं, इसको हम लोग नाम देते हैं फोटिक जोन, जहां तक सनलाइट पहुंचती है। ये भी क्लियर होगा ना, फोटिक जोन, फोटिक जोन है ये। अब आप समझो कि जब भी सूरज की रोशनी जहां पर भी पड़ती है, आपको भी पता है कि वहां पर यार सारे के सारे जो प्राइमरी प्रोड्यूसर्स हैं, पौधे हैं या फिर प्लैंकटन्स हैं या फिर एल्गी है, ये सब के सब यहां पर पनपना स्टार्ट कर देंगे। तो हम ऐसा बोल सकते हैं कि यार देखो इसका शेल्फ जहां तक सूरज की रोशनी पड़ेगी तो इसके डेप्थ के फ्लोर पर भी काफी रिच बायोडाइवर्सिटी मिलेगी हमें, बोल सकते कि नहीं बोल सकते? तो आप लोग इस तरीके से लिख सकते हो इसको कि जो हमारा फोटिक जोन होता है, फोटिक जोन अप्रोक्सीमेटली, यहां पर लिखना आप लोग कि जो आपका फोटिक जोन है वो अप्रोक्सीमेटली 200 मीटर के डेप्थ तक होता है, 200 मीटर डेप्थ तक होता है। और यहां पर क्या क्या चीजें मिलेंगी भाई हमें, सबसे पहले रिच इन बायोडाइवर्सिटी। अब रिच इन बायोडाइवर्सिटी जब बोल रहे हैं तो इसका मतलब क्या है? रिच इन बायोडाइवर्सिटी का मतलब है कि भाई देखो जहां पर भी हम लोगों ने बोला कि ये प्लैंकटन्स पाए जाएंगे, वहां पर पॉलिप्स आएंगे, कोरल पॉलिप्स आएंगे। तो कोरल रीफ जो होते हैं या फिर जो कोरल्स होते हैं उनका एक बहुत ही रिच डाइवर्सिटी आपको कहां मिलेगा, इसी जगह पर मिलेगा, इसी कॉन्टिनेंटल शेल्फ पर मिलता है। तो आप इसको इस तरीके से लिख सकते हैं कि भाई यहां पर रिच इन बायोडाइवर्सिटी का मतलब है कि भाई क्या मिलेंगे आपको, कोरल्स मिलेंगे यहाँ पर। ये तो एक चीज हुआ बायोडाइवर्सिटी के लिए। फिर आप ये भी समझो कि आ, वैसे अगर इसका एग्जाम्पल देना है आपको तो आप वही ग्रेट बैरियर रीफ ऑस्ट्रेलिया वाला है ना, उसको ब्रैकेट में चाहो तो आप लिख लेना यहाँ पर कोरल्स के नाम पर ग्रेट बैरियर रीफ। ये कहाँ पर है, ये ऑस्ट्रेलिया में है।
सिर्फ कोरल है इसीलिए बायोडाइवर्सिटी रिच बोल रहे हैं? नहीं भाई। अब देखो जहां पर भी ऐसे कोरल्स वगैरह होंगे, पॉलिप्स होंगे, तो ये सब क्या है, एक तरीके से खाना है। किसका? मछलियों का। तो ऐसा बोल सकते हैं कि यार मछलियों को जहां पर खाना मिलेगा वो वहीं पर मस्त घूमते टहलते रहेंगे, उनकी जिंदगी का उद्देश्य खाना पीना सोना तैरना है ना। तो यही है। अब यहाँ पर खाना मिल रहा है तो यहाँ पर रिच फिशिंग ग्राउंड बोल सकते हैं क्या हम इसे, रिच फिशिंग ग्राउंड। अब जरा ये समझो कि जब ये रिच फिशिंग ग्राउंड है, अब रिच फिशिंग ग्राउंड पर भी ऐसा बहुत बार देखा गया है कि यहां पर मान लो जो भी बैंक चल रहा था, यहां पर ये जो है ये क्या है भाई, ये कोस्ट लाइन है अपनी, वैसे तो जिसको नहीं पता है वो बता देता हूं। ये वाला क्या है, ये है हमारे लिए कोस्ट लाइन। इस कोस्ट लाइन के पास में बहुत बार नदियां आती हैं, आपने देखा होगा डेल्टा फॉर्मेशन करती हैं। डेल्टा फॉर्मेशन करने का मतलब ये है कि खूब सारा सेडिमेंट्स अपनी नदियां बहा के लेके आती हैं, और कभी-कभी यही नदियां जब बह बह के यहां तक आती हैं तो यहां पर बहुत बार क्या बनाती हैं, बैंक्स बनाती हैं। ठीक है, आप इसको इस तरीके से समझना कि यहां पर एक हिस्सा, दूसरे कलर से बनाता हूं, यहां पर ये हिस्सा एक बार डिपॉजिट कुछ हो जाएगा मान लो, ठीक है, यहां पर कुछ ऐसे डिपॉजिट्स हो गए। इन डिपॉजिट्स को हम लोग क्या नाम देते हैं, इनको हम लोग बोलते हैं ये क्या है, बैंक्स है। और ये बैंक्स एक ऐसे जोन होंगे जो कि हम लोग बोल सकते हैं कि भाई ये हाई फोटिक जोन होंगे। हाई फोटिक जोन होने की वजह से यहां पर बायोडाइवर्सिटी और रिच मिलेगी। अब ये जो बैंक्स हैं इनका एग्जाम्पल अगर आप देखो तो दो आप एग्जाम्पल बहुत अच्छा देख सकते हो। एक तो हमेशा जो हमेशा बोला जाता है वो एक तो न्यू फाउंडलैंड है। न्यू फाउंडलैंड हम लोग बहुत बार एग्जाम्पल दे चुके हैं। न्यू फाउंडलैंड कौन सा एरिया है? न्यू फाउंडलैंड आइलैंड है जब ऊपर से हम लोगों ने पढ़ा था कि यूएसए में एक तरफ से लैब्राडोर करंट आता है, नीचे से एक हमारा अटलांटिक ड्रिफ्ट करंट हम लोग बोल सकते हैं उसको, या फिर हम लोग बोल सकते हैं उसको गल्फ स्ट्रीम जो आती है, गल्फ स्ट्रीम और लैब्राडोर करंट जब मिलता है तो वहां पर हम लोग बोलते हैं। और दूसरा बैंक की बात हो रही है, सिर्फ बैंक। बैंक क्या होगा, जैसे ही समुद्र के तल में थोड़ा ऊपर रहेगा धूप बढ़िया पड़ेगा, कोरल्स और अच्छे बनेंगे, फिशिंग ग्राउंड बहुत ही रिच होगा, ज्यादा डाइवर्स होगा। तो जो बैंक है ना, बैंक्स ऐसे जो भी मिलते हैं वहां पर आप देखोगे कि और ज्यादा आपको बायोडाइवर्सिटी रिच एरिया होगा। तो एग्जाम्पल पर यहां पर आप एक ये लिख सकते हो कि यहां पर हम लोग को जो बैंक्स मिलते हैं, बैंक्स यहां पर भी काफी रिच मिलता है। और एग्जाम्पल के तौर पर अगर आपको लिखना है तो आप लिख सकते हैं, एक तो है ग्रैंड बैंक, ये कहां पर मिल रहा है आपको, न्यू फाउंडलैंड।
और एक ब्रिटिश आइल्स के पास भी मिलता है। ब्रिटिश आइल्स के पास में एक छोटा सा इस तरीके से एक बैंक है जिसको कि आप लोग बोलते हैं डॉजर बैंक, है ना, ये स्पेलिंग है डॉजर बैंक। ये कहाँ पर मिलता है आपको? ब्रिटिश आइल्स के पास में। ये इस, इस बार मैं आपको दिखा देता हूँ कहाँ पर है ये। अ, अगर आप एक मैप बनाओगे तो आपका ये ब्रिटिश है ना, ये यूके हो गया पूरा, और इधर साइड से आपके नॉर्वेजियन कंट्रीज़ के बाद में यहाँ पर आपका वही सब फ्रांस, जर्मनी और ये सब रहता है। तो यहाँ इन दोनों के बीच में एक आइलैंड है, ये रहा, ये है डॉजर बैंक, ठीक, यहाँ पर आपको मिलेगा। सिमिलरली इसकी जहाँ पर बात कर रहे थे ग्रैंड बैंक की, वो तो आप लोग को पता होगा वैसे। यहाँ पर देखो, जब हम लोगों ने ये अमेरिका वाला रीजन बताते थे ना हम लोग ऐसे, तो यहाँ पर ही एक आइलैंड है यहाँ पर, इतना बड़ा नहीं होगा, बस अब मैं आपको एम्पलीफाई करके दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। यहाँ पर है ये ग्रैंड बैंक। तो इस तरीके से आप लोग मतलब मैप्स हमेशा देखते रहा करो, कौन सी चीज़ कहाँ पर है आप लोग को पता चल जाएगा। अब जैसे हम लोग ये जब बोल रहे हैं ना कि यार देखो 70 से 80 किलोमीटर तो सबसे ज़्यादा है यूएसए में, इनफैक्ट जब इस जोन को आप लोग देखोगे ना, यहाँ पर जो इसके ईस्टर्न कोस्ट है, ईस्टर्न कोस्ट पर जो हमारा मोटा मोटा आपका कॉन्टिनेंटल शेल्फ है, यहाँ पर आपको दिखेगा कि ये बहुत ही ज़्यादा बड़ा है। और ये कितना होगा पता है? ये अप्रॉक्सीमेटली आता है 100 से 300 किलोमीटर। किसकी बात हो रही है ये? ये हो रही है कॉन्टिनेंटल शेल्फ की। आप बोलोगे तो बहुत ही ज़्यादा हो गया सर, ये कुछ नहीं है, सबसे ज़्यादा हम लोग को मिलता है साइबेरिया के पास में, है ना। तो आप अगर चाहो तो उसको अलग से भी लिख सकते हो कि यहाँ पर लार्जेस्ट कॉन्टिनेंटल शेल्फ ये कौन सा है? ये है साइबेरिया। मैं आपको दिखाता भी हूँ इसको, आप किसी भी मैप में जब भी देखोगे ना तो आपको ऐसा दिखता है। ये वाले मैप में देखना जरा, कहाँ गया भाई, हाँ यहाँ पर देखना, ये वाला हिस्सा देखो, यही है आपका न्यू फाउंडलैंड है ना, ये है आपका ग्रैंड बैंक, ये ग्रैंड बैंक हो गया, यहाँ पर ये रहा आपका, आपका डॉजर बैंक। और फिर इसके बाद ऊपर देखो जरा, ये जो व्हाइट वाला पोर्शन आप देख रहे हो ना, ये एक्चुअल में और कुछ नहीं बल्कि क्या है, कॉन्टिनेंटल शेल्फ है। हर जगह के कॉन्टिनेंटल शेल्फ इस तरीके से डिफाइंड है। आपको, आपको यहाँ पर भी काफी ज्यादा मिलेगा, है ना, लेकिन सबसे ज्यादा यहाँ पर कितने मिल रहे हैं, यहाँ की तुलना में अगर आप देखोगे तो साइबेरिया का जो कॉन्टिनेंटल शेल्फ है ये बहुत ज़्यादा हाईली एक्सटेंडेड है और ये अप्रॉक्सीमेटली 1500 किलोमीटर तक जाता है। ये सबसे बड़ा बोल सकते हो आप, लार्जेस्ट कितना होगा भाई ये, यहाँ पर आप लिख सकते हो कि ये हो सकता है आपका 1500 किलोमीटर के आसपास। बड़ी बात है ना ये तो। इसके बाद आप ऐसा बोल सकते हो कि जो ईस्टर्न कोस्ट है आपका यूएसए का 100 से 300, ये तो हम लोगों ने बता दिया। अब यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ क्या कोरल्स, रिच बायोडाइवर्सिटी और बैंक्स के मिलने से हम बोल रहे हैं क्या, और भी चीजें तो होंगी। हम यहाँ पर बहुत जगह पर देखते हैं कि मैंग्रोव फॉरेस्ट है। मैंग्रोव फॉरेस्ट भी देखते हो क्या आप लोग? कहाँ पर देखते हो मैंग्रोव फॉरेस्ट? अपने इंडिया का याद आ रहा है क्या? यहाँ पर एक और पोर्शन है, यहाँ पर लिख देता हूं मैं, मैंग्रोव फॉरेस्ट भी मिलते हैं। कहाँ पर? इसी कॉन्टिनेंटल शेल्फ। और ये भी एक हाई बायोडाइवर्सिटी रिच एरिया है। एग्जाम्पल के तौर पर आपको लिखना है तो आप अपने यहाँ का सुंदरबन एग्जाम्पल दे दो, है ना, बिल्कुल फिट है ना सुंदरबन। तो इस तरीके से आप सबसे पहला जो फीचर आपने डिराइव किया है ये बोल रहे हो आप लोग कि भाई यहां पर आपको बहुत ही शानदार बायोडाइवर्सिटी मिलता है। क्यों? क्योंकि फोटिक जोन है, फोटिक जोन के होने से ये मिलता है। अब जब बहुत फर्दर डेप्थ में जाओगे तो सूरज की रोशनी नहीं आएगी, तो इसीलिए ये वाले फंडा नहीं मिलेंगे। अब यहां पर एक सबसे इंपॉर्टेंट बात आती है कि इसके साथ ही साथ आपको ये भी पता होना चाहिए कि भाई ये जो पूरा कॉन्टिनेंटल शेल्फ है ये बहुत ज्यादा रिच फॉसिल फ्यूल्स के लिए भी जाना जाता है, है ना। यहां पर आप दूसरा पॉइंट लिखना स्टार्ट करो कि भाई यहाँ जो कॉन्टिनेंटल शेल्फ की बात हम लोग कर रहे थे, ये दूसरा आप यहां पर लिख सकते हो कि rich fossil fuels. Rich fossil fuels का क्या मतलब है? आप समझो कि वर्ल्ड में जितना भी ज्यादा पेट्रोलियम का प्रोडक्शन होता है, जितना भी पेट्रोलियम का प्रोडक्शन होता है उसका 20% हिस्सा कॉन्टिनेंटल शेल्फ पे ही मिलता है। तो एक बड़ा हिस्सा है। इसके साथ साथ बहुत सारे प्लेसर डिपॉजिट्स की हम लोग बात करते हैं, है ना। इसके अलावा आपके और भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट मिनरल्स जैसे कि फॉस्फोराइट्स, ये सारे के सारे कहाँ मिलेंगे आपको? इसी कॉन्टिनेंटल शेल्फ पे मिलेंगे। तो आप चाहो तो इन दो पॉइंट्स को और अपने साथ लेके जाओ। सबसे पहला है कि 20% ऑफ पेट्रोलियम रिजर्व, और यहां पर साथ साथ लिखना कि इसी के साथ साथ आपको प्लेसर डिपॉजिट, फॉस्फोराइट्स सब यहीं पर मिलते हैं। अगर पेट्रोलियम रिजर्व की बात करें तो मुंबई हाई का एग्जांपल दे देना, ठीक, प्लेसर डिपॉजिट्स। और इसके बाद यहां पर आप एक चीज और समझो कि जब भी हम लोगों ने बात किया सबडक्शन जोन की बात की, जहां पर ट्रेंच, जहां पर आपका कन्वर्जेंट बाउंड्री होता है, कन्वर्जेंट बाउंड्री पर आपके ट्रेंचेस बनते हैं, है ना, बहुत ही ज़्यादा डेप्थ के होते हैं, सबडक्शन जोन होता है। और यहाँ पर आप हमेशा देखोगे कि जब भी जब भी आपका ट्रेंच बनेगा उस जगह पर आपका जो कॉन्टिनेंटल शेल्फ है वो बहुत ही छोटा रहता है। और इनफैक्ट आपने यहाँ पर गौर भी किया होगा कि जब हम लोगों ने यहाँ पर कुछ भी नहीं बनाया था तो यहाँ पर क्या था, आपका कॉन्टिनेंटल शेल्फ बहुत ही ब्रॉड था, लेकिन जहाँ पर भी आपके ट्रेंचेस मिलेंगे वहाँ पर आपके कॉन्टिनेंटल शेल्फ बहुत ही नैरो हो जाएँगे। इस बात को आप यहाँ पर शायद अच्छे तरीके से समझ पाओगे। यहाँ पर आप लिख भी लेना इस चीज को, यहाँ पर आपका कॉन्टिनेंटल शेल्फ जो है नैरो है। क्यों ऐसा हुआ? Because trenches हैं यहाँ। और ये हमेशा याद रखना, जब भी सबडक्शन जोन होगा ना, ये सबडक्शन जोन होगा तो यहाँ पर ट्रेंचेस मिलेंगे, और कुछ दूर बाद यहीं पर आपको क्या मिलेगा, कॉन्टिनेंट्स पर वॉल्केनोज भी मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे? दो टाइप के तो हो सकते हैं ना। देखो क्या क्या हो सकता है, वैसे इसको चलो आगे भी डिस्कस करेंगे हम लोग। तो कॉन्टिनेंटल शेल्फ जो है यहाँ पर आप बोल सकते हैं, और जब भी आपके डेल्टास वगैरह जहाँ पर होते हैं वहाँ पर सबसे ज़्यादा वाइड मिलेगा, ऐसा बोल सकते हो आप। जहाँ पर भी डेल्टा होंगे, आप समझो ना, डेल्टा होंगे तो बहुत दूर तक ये सारे डिपॉजिट्स लेके आके इकट्ठा कर देंगे। तो डेल्टा जहाँ पर भी फॉर्म होगा वहाँ का कॉन्टिनेंटल स्लोप क्या होगा, सॉरी कॉन्टिनेंटल शेल्फ क्या होगा, काफी ज्यादा वाइडर होगा। तो इसको भी अगर आप लोग चाहो तो इसको लिख सकते हो, ठीक है। आ, इसके बाद हम लोग क्या बोल सकते हैं कि कॉन्टिनेंटल शेल्फ एक्चुअल में अगर देखा जाए तो ये कॉन्टिनेंटल शेल्फ बनते कैसे होंगे। तो एक तो अभी हमने बात कर लिया भाई, है ना, सॉरी इसको नीचे कर देते हैं, क्या हो रहा है, हाँ, यहां पर हम लोग बात करते हैं, सबसे पहले बात करते हैं formation of continental shelf. Formation of continental shelf सबसे पहला हम लोगों ने क्या बताया भाई, डिपोजिशनल फीचर्स। तो डिपोजिशनल किसका होगा, आप बोल सकते हो कि सर देखो सबसे पहले तो वो जो नदियों से सेडिमेंट्स आ रहा होगा उसका डेल्टा वेल्टा जो बनता है वहां पर डिपॉजिट होगा, और साथ ही साथ जो पूरा कॉन्टिनेंटल शेल्फ बन रहा है ना वो भी तो कहीं ना कहीं अपना डिपोजिशन लेके आ रहा होगा, उसके भी आसपास के हिस्से में जो भी जितने भी चीजों के डिपॉजिट्स हो रहे हैं वो सब डिपोजिशनल फीचर्स के तौर पर बन सकता है। दूसरा क्या होगा, हम लोग जैसे कि गुजरात का कोस्ट देखते हैं, गुजरात के कोस्ट पे आप लोग को भी पता है कि भाई देखो इंडिया का प्लेट पहले बहुत ही चौड़ा हुआ करता था, लेकिन क्या हुआ कि बीच में कुछ ऐसा हुआ मिड मेसोजोइक इरा के बाद जब वो आगे बढ़ रहा था तो वहां पर हम लोगों ने क्या देखा कि जब वो हिमालय से टकराया, क्रैक्स तो पहले से ही डेवलप थे, लेकिन जैसे ही हमारा इंडियन प्लेट ऊपर के यूरेशियन प्लेट से टकराता है तो उस टाइम पर क्या होता है कि जो भी उसका एक मोटा हिस्सों में क्रैक बना हुआ था, गुजरात वाले या फिर वेस्टर्न कोस्ट की बात कर रहे हैं, वहाँ से टूट के वो नीचे सबमर्ज हो गया। तो ऐसा सोचो कि अगर कोई एक कॉन्टिनेंटल प्लेट है, ठीक है, ये क्या है भाई, कॉन्टिनेंटल प्लेट है, इसमें यहां पर ऑलरेडी क्रैक्स डेवलप थे, ठीक, क्रैक्स डेवलप थे यहां पर। अब जब क्या हुआ कि ये वाला पार्ट, ये इंडियन प्लेट मान लो, और जैसे ही ये किसी यूरेशियन प्लेट जैसे बड़े प्लेट से टकराता है ये टूट के नीचे गिर गया, मतलब कि ये सबडक्ट हो गया। ये कैसे हो गया भैया? अब ये कुछ इस तरीके से हो गया, ये वाला जो हिस्सा था इसका ये तो टूट गया, टूट के कहाँ चला गया भाई, ये नीचे चला गया। और इसी के साथ साथ एक जो ऊपर का हिस्सा जो बच गया वो कौन सा हिस्सा था, वो ऊपर आ गया, ये वाला हिस्सा। ये कैसा रहा, ये ऊपर आ गया, ऊपर, ये तो दिखेगा नहीं अपने को, ऐसा बोल सकते हैं कुछ, ये ऊपर आ गया अपना। और यही एक्चुअल में अभी इंडिया का कोस्टल जोन है, लेकिन चूंकि देखो इतना वाला हिस्सा भी अभी डूब के नीचे ही गया है थोड़ा थोड़ा सा, और इसके बाद यहां पर भी तो हम लोग बोल रहे हैं कि भाई देखो यहां पर पहले से ही आपका कॉन्टिनेंटल शेल्फ होगा, है ना, ये तो पहले से ही होगा, और वही चीज यहां पर भी होगा। तो सोचो कि इसका कॉन्टिनेंट जो है वो इतने लेयर पर और भी तो एक्सटेंड कर गया ना, यहां पर भी हो गया, यहां पर भी बन गया, तो इसका कॉन्टिनेंटल शेल्फ एक्सटेंड नहीं हो गया। तो जब भी हम लोग फॉर्मेशन की बात कर रहे हैं तो ऐसा बोल सकते हैं कि जब भी कोई भी एक प्लेट सबडक्ट हो जाएगा, सबडक्शन की वजह से भी उसका फॉर्मेशन हो सकता है। बिल्कुल सही बात है ना। एग्जाम्पल के तौर पर जब आप, अ, इंडिया के पर्सपेक्टिव में इसकी बात करते हो ना, यहां पर बना दूं क्या, यहां पर देखना आप, यहां पर जब आप इसको या तो और छोटे पर बना देता हूं, जब भी आप इंडिया को इस तरीके से देख रहे हो ना, और यहां पर आपको रियलाइज होगा कि भाई इंडिया का जो एक्चुअल आपका क्या बोलते हैं कॉन्टिनेंटल शेल्फ है वो यहां से इस तरीके से जा रहा है। और इनफैक्ट अगर हम लोग इसमें श्रीलंका को भी इंक्लूड कर लें तो वो कुछ इस तरीके से है। और इनफैक्ट अगर यहाँ पर मुझे मौका मिलता सुंदरबन बनाने का तो हम सुंदरबन वाले एरिया को भी ज़्यादा बनाते। यहाँ पर पतला सा है, कुछ इस तरीके से। तो ये वाला जो इतना हिस्सा है ये हमारा क्या है, कॉन्टिनेंटल शेल्फ, और ये वही हिस्सा है जो कि एक बीच में तो इसमें टूट गया होगा, है ना, और उसके बाद थोड़ा सा और भी राइज हुआ है। तो इतना पूरा हिस्से को आप लोग क्या बोल सकते हैं कि भाई ये आपका कॉन्टिनेंटल वाला है। अरे भैया अंदर, हाँ, यहाँ पर एक दो जगह बस आपको जो व्हाइट दिख रहा है वो एक तो यहाँ पर दिख रहा है आपके वेस्टर्न कोस्ट पर, इसमें भी आप बहुत इजीली फाइंड कर सकते हैं कि भाई एक हिस्सा जो था बीच का वो इस तरीके से होगा जो कि टूट के गिर गया होगा, ये वाला हिस्सा, और इतना पहले से ही होगा, और इसके वजह से यहाँ पर हम लोग को ये देखने को मिल रहा है। सिमिलरली एक हमारा हिस्सा इधर भी आता है जो कि वाइड है और उसको आप यहाँ पर दिखा सकते हैं, इसको आप बोलना सुंदरबन एरिया। इन दो जगहों पर आपके कोस्टल रीजन्स ज़्यादा हैं और सबडक्शन आप बहुत ईजिली दिखा सकते हैं। दूसरा जो हिसाब किताब बनता है आपका वो मिलता है आपका एक तरीके से आप ऐसा बोल सकते हो कि जब भी सी लेवल में थोड़ा सा राइज देखने को मिले, मतलब कि जो भी उसका सरफेस है वहां पर थोड़ा सा अपलिफ्टमेंट हो जाए, उस प्लेट का अपलिफ्टमेंट हो जाए, तो वैसा भी हो सकता है कि पहले प्लेट क्या थी, यहाँ पर कहाँ पर लिख देता हूँ फॉर्मेशन ऑफ कॉन्टिनेंटल शेल्फ में सबसे पहला पॉइंट, इसको यहाँ पर लिख भी देता हूँ, इसको लिखता हूँ submergence of a part of continent. अब दूसरे नंबर पर जरा आता हूँ, यहाँ पर आप लोग लिख सकते हो कि आ, हम लोगों ने क्या देखा कि एक डिप हो जाए रिलेटिव या फिर relative rise in the continental shelf, relative rise in in the sea level. ठीक है, इसका भी बहुत सिंपल सा रीजन है यार। देखो क्या होता है कि हमारा अगर एक हमारा ऐसे कुछ होता है ना, यहां पर हम लोग देख रहे थे कि भाई पानी जो है वो मस्त यहां तक भरा था, लेकिन जैसे ही सी लेवल राइज हुआ इसका जो न्यू हाइट्स था वो न्यू हाइट्स कहां तक पहुंच गया भाई, यहां तक पहुंच गया। तो अब आप देख सकते हो कि यहां पर आपके ज्यादा से ज्यादा हाइट जो है वो कवर हो गया ना, इधर तक आ गया ये। तो ये, ये जो एक्स्ट्रा हम लोग को मिला ये क्या है, सी लेवल राइज से हुआ। ठीक है, हम इसको इस तरीके से बना सकते हैं कि यहाँ पर आपका सी लेवल जो है ये बढ़ के इतना हो गया, और जिस हिसाब से ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, सी लेवल राइज हो रहा है, तो हम लोग देख सकते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा जो कोस्टल एरियाज हैं वो सबमर्ज होंगे। तो जो भी कोस्टल एरिया सबमर्ज हो जा रहे हैं उसी से ये कॉन्टिनेंटल शेल्फ जो है और ज़्यादा बिल्ड हो जाएगा। तीसरा बोल सकते हैं वही जैसा कि हम लोगों ने बात किया था कि जो भी आपके रिवर्स हैं या फिर ग्लेशियर्स हैं उनका सेडिमेंट डिपॉजिट जो भी होता है उसकी वजह से बन सकता है। तो यहाँ पर चाहो तो आप तीसरा और आखिरी पॉइंट लिख सकते हो, due to Sediment deposition brought down by rivers and glaciers. ठीक, इतनी बात अगर आपको समझ में आ गई तो भाई कॉन्टिनेंटल शेल्फ हमने बहुत ही डिटेल में पढ़ लिया। अब इसके बाद हमारा दूसरा जो आता है वो आता है कॉन्टिनेंटल स्लोप। लिखता हूं मैं इसको। कॉन्टिनेंटल स्लोप को जब भी अगर हम लोग बात करें तो इसको कुछ इस तरीके से बनाना स्टार्ट कर दो आप लोग। एक बार बना लोगे तो हमेशा के लिए याद रहेगा आप लोग को। यहां पर हम लोगों ने देखा कि थोड़ा सा नीचे होता है इस तरीके से, और फिर एक डिप आता है, है ना, और फिर एक राइस के साथ ये एबिसल प्लेन बन जाता है। यही तो बोला हमने। सिमिलरली अगर हम लोग को इसको थोड़ा सा इस तरीके से दिखाना हो कि यहाँ पर दिखाते हैं ऐसा कुछ, ये वाला जो डिप आ रहा है ना, ये वाला जो स्लोपी एरिया है, बहुत बार क्या होता है कि जब रिवर्स, यहाँ पर क्या है अपना, जैसे हम लोगों ने पहले भी बताया कि भाई ये क्या है अपने लिए कोस्ट है। इस कोस्टल एरिया से जब नदियों का पानी नीचे गिरता है तो बहुत बार इस स्लोप पर ये ना एक कट मार देता है, कट मारता है। और कट मारने से ही देखना क्या होता है कि यहाँ पर आप लोग को एक डिप्रेशन दिखेगा। ये बिल्कुल नीचे तक इसी तरीके से चलेगा, इस तरीके से, ये पूरे गड्ढे तक में आप देख सकते हैं इसको बढ़िया से। तो इसको इस तरीके से आप बना लो, ठीक। ये जो गड्ढा दिख रहा है आपको, ये गड्ढे को आप बोल सकते हैं सबमरीन कैनियंस, है ना। कहां पर लिख दूं, इधर लिख देता हूं। यहां पर जो हम लोगों ने अभी तक पढ़ा है उसमें क्या समझ में आया कि भाई ये तो हमारा था कॉन्टिनेंटल शेल्फ, यहां पर ये वाला हिस्सा जो है वो आ गया हमारा कॉन्टिनेंटल स्लोप, और ये तीसरा हिस्सा जो है ये आ गया हमारा कॉन्टिनेंटल राइज। कॉन्टिनेंटल स्लोप में हम लोगों ने एक चीज पढ़ा, सबमरीन कैनियंस है, मतलब क्या है ये, ये डिपोजिशनल फीचर है, सॉरी इरोजनल फीचर है।
इरोजनल फीचर है सबमरीन कैनियंस बनाने का। सिमिलरली आप ऐसा बता सकते हो जैसे कि आपने कभी वो देखा है क्या, जब भी कोई एवलांच होता है, एवलांच में क्या होते हैं, ऐसे एलुवियल फैंस जैसे कुछ बन जाते हैं, ऐसे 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 बिल्कुल स्ट्रक्चर्स में आप ऐसे देख सकते हो कि ये कुछ इस तरीके से बनेगा कि यहाँ पर कुछ भी बह के आ रहा होगा, ये इस तरीके से ऐसे ऐसे स्ट्रक्चर में ये डिवाइड हो जाएगा, है ना, इस तरीके से बिल्कुल कहीं पर डिपॉजिट हो जाएगा, कहीं पर ये गड्ढा बना देगा, इस तरीके से होंगे पूरे। तो जो हमारा कॉन्टिनेंटल स्लोप होता है ना, वो कुछ इसी तरीके से स्ट्रक्चराइज्ड होता है। अब सिमिलरली आप इसमें ये समझना कि ये, ये जो हिसाब किताब यहाँ पर आप देख रहे हो इस तरीके से, इसी चीज को हम लोग क्या नाम देते हैं, इसको हम लोग नाम देते हैं टर्बिडिटी करंट का, टर्बिडिटी करंट। अब सिमिलरली यहाँ पर वही चीज है कि जो भी सेडिमेंट्स आते हैं उससे इरोजनल और डिपोजिशनल फीचर्स जो भी बनते हैं, इसी को हम लोग क्या नाम देते हैं, टर्बिडिटी का। अब सिमिलरली यहाँ पर आप देख सकते हो कि टोटल अगर हम लोग एक चीज अच्छा और बोलते हैं कि टोटल अगर सिर्फ हमें कॉन्टिनेंटल शेल्फ की बात करनी हो, सिर्फ और सिर्फ कॉन्टिनेंटल शेल्फ की बात करनी हो, तो ये मोटा मोटा आपका कितना होगा, 7.5% ऑफ ओशन। टोटल कितना बताया था, 18 से 20% हमारा, ठीक है। अब इसी तरीके से अगर हम लोग यहां पर बात कर रहे हैं किसकी, कहां गया भाई, हाँ, कॉन्टिनेंटल स्लोप की बात कर रहे हैं, तो ये कितना डेप्थ में जा रहा होगा, कितना डेप्थ है, ये एंगल जो है, ऐसा हम लोग को प्रतीत तो होता है कि यार शुरुआती दौर पर ये ना बहुत ही ज्यादा ऊंचा रहा होगा, मतलब कि यहां पर अगर हम लोग अपना कोस्टल एरिया देखते हैं तो यहां पर पानी कहाँ से भरा हुआ है, ये वाला पूरा हिस्सा जो है वो पानी वाला है, ये हिस्सा यहाँ से पूरा हिस्सा जो है ये पूरा पानी वाला हिस्सा है आगे चल के। तो अब हमें लगता है कि यार देखो, एक तरफ तो हम लोगों ने ये डिफाइन किया था कि यार यहाँ पर जो हिस्सा बन रहा है अपना, ये वाला एंगल जो है, ये एंगल कितना होगा, ये वाला एंगल एक डिग्री होगा, तो उसके अपेक्षाकृत ये वाला तो बहुत ज्यादा डिप है, लेकिन ऐसा है नहीं, ये ना बहुत ही स्ट्रेच्ड होता है, ये स्ट्रेच्ड होता है और इसीलिए इसका डेप्थ हमें छोटे में दिखाने के लिए हम लोग को ऐसा दिखाना पड़ता है, बट ये बहुत ज्यादा एंगल यहाँ पर भी नहीं कैरी करता है। ये हार्डली आप बोल सकते हो कि जो आपका कॉन्टिनेंटल स्लोप है ये डेप्थ कितने तक जाएगा, ये मुश्किल से 200 से 300 मीटर तक डेप्थ जाएगा बस। और जहां तक हमने उसकी बात की थी तो वो 100 से 300 मीटर तक जा रहा था, ये भी आपका मोर और लेस इतना ही डेप्थ लेके जाता है, ठीक है। सॉरी, 200 से 3000 मीटर बोलना था, 200 से 3 किलोमीटर हम बोल सकते हैं कि ये वाला जो हिस्सा है ये कितना डेप्थ लेके जाएगा। यहां पर लिखता हूं मैं यहाँ तक लिखता हूँ, यहाँ पर आप बोल सकते हो कि ये 200 मीटर से लेके 3 किलोमीटर तक ये जाएगा, 200 मीटर से 3 किलोमीटर डेप्थ तक जाता है। ये बात भी समझ में आ गई। अब सिमिलरली अगर हम लोग इसके विड्थ या फिर इसके डिग्री ऑफ एंगल की बात करते हैं तो ये जो एंगल है, ये एंगल भी कुछ बहुत ज़्यादा नहीं होता है। ये एंगल आप बोल सकते हैं 2 से 5 डिग्री का, बस ये 1 डिग्री है तो वो 2 से 5 डिग्री, थोड़ा सा हम लोग को डिप दिखेगा लेकिन इतना ज़्यादा नहीं दिखेगा जितना हम लोग को ऐसे फिगर्स में दिखता है, है ना। ये काफ़ी दूर तक जा रहा होगा, इसका एंड पॉइंट कुछ ऐसा होगा, इसलिए हमने इसको कंप्रेस करने के चक्कर में, नैरो करने के चक्कर में हमने इसको काफ़ी डिप दिखा दिया है, लेकिन इतना डिप हम लोग को एग्जैक्टली ऐसा दिखता नहीं है। ये बात हम लोग को समझ में आ गई। और फिर आ, ठीक है, एलुवियल फैंस लाइक स्ट्रक्चर, ये सारी चीज़ें हम लोगों ने पढ़ ली, मोटा मोटा ये भी हम लोग का तैयार है, मतलब डन है ये। अब इसके बाद आप एक तरीके से एक तीसरे कॉन्टिनेंटल राइज भी हम लोगों ने मोटा मोटा देख ही दिया है कि कॉन्टिनेंटल राइज जो होता है, यहाँ से जितने भी डिपॉजिट्स आ रहे हैं ना, वो एक्चुअल में सारे के सारे डिपॉजिट्स यहाँ पर आ जाते हैं, सारे के सारे इकट्ठा हो जाते हैं। Continental rise can be marked as, जहाँ पर वापस से स्लोप कितना हो जाए, वापस से 0.5 डिग्री हो जाए, 0.2 डिग्री हो जाए, या फिर मतलब नियर टू 0 डिग्री जैसे ही आने लगे, वो वापस से क्या होगा, स्लोप वापस से सीधा होने लगेगा। तो उस केस में हम लोग क्या बोलते हैं, उसको कॉन्टिनेंटल राइज बोलते हैं। हम लोग ऐसा बोल सकते हैं कि continental deposits and slope of, यहां पर हम ऐसा बोल सकते हैं, एक और लिख लेते हैं यहीं पर, कॉन्टिनेंटल राइज। कॉन्टिनेंटल राइज जो है यहां पर सारे के सारे deposits from, deposits from continental shelf and continental slope, इन दोनों से जितने भी डिपॉजिट्स आते हैं ये सब के सब इकट्ठा होते हैं कॉन्टिनेंटल राइज में, और इसका जो एंगल है ये वापस से 0.5 से लेके 1 डिग्री तक हो जाता है, है ना, वापस से उतना ही हो जाता है जितना हमारा कॉन्टिनेंटल शेल्फ था। तो हम समझ जाते हैं कि भाई ये क्या हिस्सा है अपना, कॉन्टिनेंटल राइज है ये। अब इसके बाद हमारा पूरा एबिसल प्लेन स्टार्ट हो जाता है। एबिसल प्लेन में, एबिसल प्लेन में आप बोल सकते हैं कि flattest part of the earth है, flattest part of the earth है, उसको डीप सी प्लेन्स भी बोल सकते हो, एबिसल प्लेन भी बोल सकते हो। और एबिसल प्लेन जो है वो आपके पूरे ओशन सरफेस सरफेस की अगर बात की जाए तो वो एबिसल प्लेन आपके लगभग लगभग 40% हिस्सा कवर करता है। यहाँ पर लिखता हूं मैं एबिसल प्लेन, या फिर इसी को हम लोग डीप सी प्लेन भी बोलते हैं। अब इस पे पूरा वही स्ट्रक्चर चलता है, है ना। इसको आप ऐसा लिख सकते हो कि this is the flattest and smoothest part of the entire earth, ऐसा बोल सकते हो आप।
Flattest and smoothest part of entire earth. अब इसी एबिसल प्लेन पर जितने भी छोटे-छोटे रिलीफ्स पाए जाते हैं उन्हीं को हम लोग क्या बोलते हैं, माइनर रिलीफ्स फीचर बोलते हैं, ठीक है। फ्लैटेस्ट और स्मूदेस्ट पार्ट जो हम लोग बोल रहे हैं ये बेसिकली दो कारणों से होते हैं। सबसे पहला कारण है आपके टेरिजेनस सेडिमेंट्स। टेरिजेनस सेडिमेंट्स वही सेडिमेंट्स हैं जो कि आपके मरीन सेडिमेंट्स हैं, जो कि आपके रिवर से आए हैं, मरीन स्ट्रक्चर्स में से आ रहे हैं। वो धीरे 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 करके डिपॉजिट होते गए, डिपॉजिट होते गए, तो वो एक बढ़िया सा बिल्कुल फ्लैट लेयर बना देते हैं और इसको हम लोग एक अलग से नाम देते हैं मरीन सेडिमेंट्स। जो भी ऊपर के लैंड सरफेस को इरोड करते हुए नीचे तक लेके आ रहे हैं वो सारा एक प्लेन स्ट्रक्चर बना देते हैं। और आपके जितने भी ऐसे शैलो वाटर सेडिमेंट्स होते हैं वो भी धीरे-धीरे करके वहां पर पाइल अप होने लगते हैं। तो इन दोनों से क्या होता है, एक बिल्कुल प्लेन एरिया बन जाता है। तो इसको आप ऐसे लिख सकते हो कि ये जो आपका फ्लैट, फ्लैटेस्ट और स्मूदेस्ट है, ये सबसे पहला आपका क्या होता है, एक टेरिजेनस, टेरिजेनस सेडिमेंट्स के कारण होता है। और दूसरा जो है वो आपका shallow water sediments, shallow ocean water sediments. ये जो टेरिजेनस सेडिमेंट्स है, अगर आप इसको भूल जाओ तो आप इसको लिख देना इस तरीके से। तो ये भी आपका मोटा-मोटा हिस्सा कंप्लीट होता है। और जब आप इसके डेप्थ की बात करते हैं, डेप्थ कितनी हो जाएगी, हम लोगों ने देखा कि लगभग लगभग तीन किलोमीटर के आसपास के एरिया में डेप्थ जब भी हम लोग बात करते हैं तो वो कहाँ तक जाता है, कॉन्टिनेंटल स्लोप तक जाता है, फिर राइज आता है और फिर एबिसल प्लेन है। तो इसकी जो डेप्थ होती है, ये डेप्थ आप मोटा-मोटा बोल सकते हैं तीन से पाँच किलोमीटर। कहाँ पे लिख दूँ, अलग से लिख देता हूँ यहाँ पर। डेप्थ आपका तीन से पाँच किलोमीटर, और इसको ये बोल सकते हैं this is approximately forty percent of the ocean. अब इसके बाद हमारे माइनर रिलीफ फीचर्स बचते हैं, तो एक बार उनको भी देख लेते हैं। यहाँ पर लिखता हूं मैं, माइनर रिलीफ फीचर्स। यहां पर आप जरा इस बात को समझने की कोशिश करना कि माइनर रिलीफ फीचर्स में हम लोगों ने बहुत सारी चीजें ऑलरेडी पढ़ रखी हैं। जैसे कि आप लोगों ने आ, अपने ओशन डीप्स और ट्रेंचेस के बारे में पढ़ा होगा, है ना। तो ओशन डीप और ट्रेंचेस हम लोग कैसे पढ़ रहे थे? हम लोगों ने हमेशा देखा है कि भाई देखो, जब भी एक कॉन्टिनेंटल प्लेट होगा और इसके बाद एक आपका छोटू सा क्या आ जाए, ओशनिक प्लेट आ जाए, ये क्या हो गए, सबडक्ट होके जाएंगे नीचे, है ना, इस डायरेक्शन में। यही तो पढ़ा था। और हमने ये देखा था कि भाई ये वाला जो जोन है इसको हम लोग क्या नाम देते हैं, ट्रेंचेस बोलते हैं। और ये तब की बात है जब आपका कॉन्टिनेंटल प्लेट इस डायरेक्शन में मूव कर रहा हो और आपका ओशियन प्लेट इस डायरेक्शन में मूव कर रहा हो, है ना। तो यहां पर क्या होगा, कन्वर्जेंट बाउंड्री है। जब भी कन्वर्जेंट बाउंड्री होगी, दोनों आपस में कन्वर्ज कर रहे होंगे, ये कौन सा है, हम ऐसा बोल सकते हैं कि भाई ये आपका कॉन्टिनेंटल ओशनिक प्लेट कन्वर्जेंस, मतलब कि ये कन्वर्जेंट बाउंड्री है, है ना, कन्वर्जेंट बाउंड्री है। तो यहां पर ये क्या बनाते थे, ट्रेंचेस। और आपको ये पता है कि जब भी ये सबडक्ट होके नीचे तक घुस जाता था तो यहां से हम लोग को पता है कि ये वापस से मेल्ट होता था, है ना। और मेल्ट होने के साथ साथ यहां से ही कुछ एलिमेंट्स ऊपर उठते थे, है ना। और इस स्ट्रक्चर को तोड़ते हुए यहां पर क्या बनाते थे, यहां पर बनाते थे ये वॉल्केनोज, है ना। तो ये बनता था कि नहीं बनता था, वॉल्केनोज बनता था। और सिमिलरली हम लोगों ने ये भी देखा था कि अगर दो कॉन्टिनेंट या दो ओशनिक प्लेट हमारे सॉरी अगर आ जाते हैं तो, तो जो भी बड़ा ओशनिक प्लेट होगा वो सबडक्ट कर जाएगा, है ना। यहां पर भी वही सेम चीज कि बनेगा तो ट्रेंच ही, लेकिन यहां पर हम लोग को क्या मिलता था, याद हो अगर आप लोग को, तो यहां पर भी सेम वही चीज पिघल के ऊपर आएगा और इस पतले से तीन से पांच किलोमीटर के ओशनिक प्लेट को तोड़ देगा, और तोड़ के यहां पर ये क्या बनाएगा भाई, वॉल्केनिक आर्क बनाएगा। याद है कि नहीं, है ना। इस पूरे प्लेट में हम लोगों ने देखा था कि अगर इसको इस तरीके से डिफाइन करोगे आप कभी भी कि भाई ये हमारा जो है यहां से ये प्लेट जो है ये सबडक्ट हो जा रहा है, यहां से ये प्लेट अंदर की तरफ घुस जा रहा है पूरा, ये पूरा सबडक्ट जब अंदर की तरफ घुस गया तो हम लोगों ने देखा था कि भाई इस पूरे चेन पर, इस पूरे जगह पर क्या बन जाएगा भाई, एक वॉल्केनिक माउंटेन जैसा दिखेगा हम लोग को, इस पूरे जगह पर दिखेगा, है ना। और हम लोगों ने इसको क्या बोला था, ये एक वॉल्केनिक आर्क बन जा रहा है, वॉल्केनिक आर्क बन रहा है, बोला था कि नहीं बोला था? यही तो था एक, इसको हम लोग बोल रहे थे भाई ये क्या है, ये है आपका वॉल्केनिक आर्क। और ये कहां पर मिलेगा, ये आपको कॉन्टिनेंट पर मिलेगा वॉल्केनोज। और ये वॉल्केनिक आर्क कहां पर मिलेगा, समुद्र के अंदर ही मिलेगा, मतलब ओशन सरफेस पर ही मिलेगा, है ना। ठीक है, ये इस तरीके से सबडक्ट हो रहा था। तो यहां पर भी जैसा हम लोगों ने देखा, यहां पर ये वाला हिस्सा जो है वो भी क्या कहलाएगा, ये कहलाएगा तो ट्रेंचेस ही। अब एक और चीज याद है क्या आपको, हम लोगों ने एक हॉटस्पॉट वॉल्केनो भी पढ़ा था, वो क्या चीज था यार, आपको याद होगा ना। हॉटस्पॉट वॉल्केनो हमने बोला था कि यार सारे फसाद की जड़ क्या है, यही है। तो हम लोगों ने एक ये भी समझा था कि यार देखो एक ऐसा भी बन सकता है कि जहां पर एक सिंगल कॉन्टिनेंटल प्लेट हो, लेकिन धीरे-धीरे क्या हो रहा है कि नीचे से हम लोग के जो मेंटल रीजन है वहां से क्या हो रहा है, कोई भी एक लिम्ब ऊपर उठ के आ रही है इस तरीके से कि वो एक इस, इस डायरेक्शन में और एक इस डायरेक्शन में चली जाए, है ना। और यहां पर धीरे-धीरे पहले तो वो क्या करेगी, एक क्रैक डेवलप करेगी, और इस क्रैक को डेवलप करने के बाद धीरे-धीरे करके वॉल्केनोस ऊपर आने लगेंगे, और इसी के बेसिस पर यहां पर बनेगा हमारा क्या, क्या बोला था ये, ये क्या है, ये मिड ओशनिक रिज है। और मिड ओशनिक रिज जो है वो हमेशा क्या बनाता है, वो हमेशा और हमेशा आपके हॉटस्पॉट वॉल्केनोज बनाएगा। अब ये प्लेट तो आगे मूव कर जाएगा, है ना, ये प्लेट आगे मूव करता रहेगा और माउंटेन्स बनते जाएंगे, माउंटेन्स बनते जाएंगे। ये प्लेट आगे मूव करेगा और ये और माउंटेन्स बनेंगे। तो हॉटस्पॉट कहीं पर भी हो रहा है, तो अगर हॉटस्पॉट एक लंबे चेन में हो गया तो वो मिड ओशनिक रिज बनाएगा। अगर सिंगल सिंगल हॉटस्पॉट है, सिर्फ सिंगल हॉटस्पॉट है, हॉटस्पॉट वॉल्केनोज बना देगा ये। तो अभी, अभी के लिए इसको हॉटस्पॉट वॉल्केनो ही लिखते हैं, ठीक। इसका एग्जाम्पल क्या है भाई, आप लोगों ने एल्यूशियन आइलैंड देखा था।
एलूशियन आइलैंड वो बोल सकते हैं। हम लोगों ने कैनरी आइलैंड बोला था। इवन हम लोगों ने अपने इंडिया के रिस्पेक्ट में भी बात किया था कि जो आपके रीयूनियन आइलैंड्स हैं वो भी इसी का पार्ट है। तो ये सारे क्या हैं आपके हॉटस्पॉट वॉल्केनोज हैं जो कि ऊपर तक आ गए, सी सरफेस के ऊपर तक आ गए और हमारा इंडियन सब कॉन्टिनेंटल प्लेट जो है, इंडियन कॉन्टिनेंटल प्लेट, वो आगे मूव कर गया और जहां जहां से वो इरप्शन होता गया वहां वहां से कई सालों तक वॉल्केनोज निकलते रहे, निकलते रहे। तो इस तरीके से आप दो तीन चीज तो यही समझ सकते हो। सबसे पहले हम लोगों ने क्या पढ़ लिया कि भाई एक तो देखो ट्रेंच होगा, ट्रेंच के बाद कभी-कभी आपको वॉल्केनिक आर्क मिल सकते हैं, कभी-कभी आपको हॉटस्पॉट वॉल्केनोज मिल सकता है। ये तीन चीज क्लियर है। सिमिलरली हम लोगों को ये भी समझ में आना चाहिए कि ट्रेंचेस हमेशा, जैसे कि हम लोग बोल सकते हैं कि ये क्या है, deepest part of the ocean है। सबसे गहरा कहां पर हम लोगों ने पढ़ा था, मरीन, मरीना ट्रेंच है ना, मरीना ट्रेंच के बारे में हम लोगों ने पढ़ा था। और हम लोगों ने वहां पर एक गुआम आइलैंड के बारे में पढ़ा था कि गुआम आइलैंड के पास में हमारा सबसे डीपेस्ट पॉइंट है। और यहाँ पर एक चीज और कि जो भी इसका सबसे डीप पॉइंट यहाँ पर जो मिलता है उसको हम लोग क्या नाम देते हैं, ओशन डिप। यहाँ पर लिख देता हूं मैं, यहाँ पर जो पॉइंट होगा इसको हम लोग क्या नाम देंगे, ये है आपका ओशन डीप। ठीक, ठीक है, ये ट्रेंचेस हो गए। मतलब कि हमने मेजर मेजर ओशनिक रिलीफ्स में क्या क्या चीजें पढ़ ली भाई। हमने सबसे पहले पढ़ा ट्रेंचेस, हमने पढ़ा आइलैंड आर्क, हमने पढ़ा हॉटस्पॉट वोल्केनो और हमने पढ़ा मिड ओशनिक रिज, है ना। ये सारी चीजें तो हम लोगों ने ऑलरेडी पढ़ रखी है। इसके अलावा भी कुछ होता है क्या? तो इसके अलावा भी बिल्कुल होता है, उनको आप दो तीन चार तरीके से देख सकते हो। अब इसमें देखो, वैसे तो आ, हम लोग और क्या बोल सकते हैं, वैसे इन सब में एक बार रिवीजन अगर आपका कराऊं तो हम लोगों ने बोला था कि भाई जब भी ये सबडक्ट होगा तो यहाँ पर वॉल्केनोज आएंगे, वॉल्केनोज के साथ साथ अर्थक्वेक भी आएगा, है ना। इन दोनों ही जगहों पर आप अर्थक्वेक प्रोन जोन बोल सकते हो इसको। अर्थक्वेक प्रोन जोन के साथ साथ यहाँ पर जहां से ये सबडक्शन और ये फ्रिक्शन हो रहा था, इसको हम लोगों ने क्या बोला था, बेनियॉफ जोन बोला था, अगर याद हो आप लोग को तो। इसको भी चाहो कहीं पर लिख लो, याद रहेगा। ये क्या स्ट्रक्चर है, ये आपका बेनियॉफ जोन है। बेनियॉफ जोन ही आपके अर्थक्वेक का कारण बनता है। सिमिलरली आपको डीपेस्ट ट्रेंच की अगर यहाँ पर एग्जांपल देना है तो आप लिख लो यहाँ पर एक बार फिर से, आपको याद रहेगा। ट्रेंचेस में गुआम आइलैंड, मरियाना ट्रेंच, ठीक। आइलैंड आर्क अगर आपको समझना है तो इसके लिए एग्जांपल आप लिख लो अपना, आप लिख सकते हो अलास्का वाला, एल्यूशियन, और इवन जो आपका मरियाना आइलैंड है ना सारा, वहां पर भी तो वही हो रहा है भाई। आप देखो ना ओशन प्लेट अंदर धस रहा है, और जहां पर ये मरियाना ट्रेंच है उसके आसपास के पूरे जितने भी आइलैंड्स बन रहे हैं वो क्या है भाई, यही है आइलैंड आर्क ही तो है। यहाँ पर आप चाहो तो मरियाना भी लिख दो, ठीक। इसके बाद हॉटस्पॉट वॉल्केनो, सबसे बढ़िया आप रियूनियन का नाम लिख लो, ठीक। मिड ओशनिक रिज आपको पता ही है आपके, तो आपके अटलांटिक ओशन वाला लिख लो। तो इतने सारे फीचर्स तो हम लोगों ने पढ़े हैं यार ऑलरेडी। अब इसमें कुछ बेसिक चीज़ें और भी मैं समझा देता हूँ आपको, जैसे कि जब भी हम लोग बहुत सारे सी माउंट गोआट्स देखते हैं ना, तो वो कुछ इस तरीके से होते हैं। कहाँ गए भाई? हाँ, इनकी ज़रूरत नहीं है, इनको हटा देता हूँ। ये देखो, यहां पर एक प्रोसेस देख सकते हो, इस डायरेक्शन में, जिस डायरेक्शन में मैं चल रहा हूं, ये जो ओशनिक प्लेट है ना, ये इसी डायरेक्शन में मूव कर रहा है। ओशन प्लेट इस डायरेक्शन में मूव कर रहा है और एक जगह है जहां पर ये हॉटस्पॉट बन रहा है, ठीक है। तो हम लोगों ने पहले ही बताया कि यार देखो, जब भी हॉटस्पॉट रहेगा तो वहां पर आपको वोल्केनिक आइलैंड जैसा कुछ दिखेगा, अगर वो सरफेस के ऊपर आ गया तो, है ना। यहां पर ये आपको बीच से ऐसे काट के फ्लैट सरफेस दिखा रहा है और ये ऊपर का दृश्य दिखा रहा है, ऊपर बर्ड आई व्यू दिखा रहा है, ऊपर वाला सेंस। तो आप इस तरीके से देख सकते हैं कि जब भी यहां से हॉटस्पॉट वोल्केनो अपने ऊपर जा रहे हैं तो इससे क्या बन रहा है, आपका आइलैंड आर्क बन रहा है। अब यहां पर देखना जरा, ये आइलैंड आर्क जैसे ही ये प्लेट आगे शिफ्ट हो गया, अब यहां पर कुछ नया आ गया। पहले ये वाला जो हिस्सा था वो पहले यहां होगा जो कि एक आइलैंड बनाया होगा, लेकिन अब धीरे धीरे आगे चल के इसका इरोजन होने लगा। इरोजन होने से इसकी हाइट कम हो गई, क्योंकि अब इसमें से और कोई ऊपर से हॉटस्पॉट देने वाला नहीं है, अब ये तो आगे मूव कर गया है। अब इस हॉटस्पॉट को, इस आइलैंड को हम लोग इस तरीके से देख सकते हैं, और इसके चारों तरफ जो ये आप ये ग्रीन देख रहे हो ना, ग्रीन हिस्सा, ये आपके ऑर्गेनिक डिपॉजिट्स होते हैं। ऑर्गेनिक डिपॉजिट्स, ऑर्गेनिक सेडिमेंट्स होते हैं। इसको किस कलर से लिखूं जो दिख जाए आपको, यहां पर देखता हूं। ये क्या है, ये आपके लिए ऑर्गेनिक सेडिमेंट्स है। और यहां पर इसी को आप लोग क्या नाम देते हैं, आप लोग नाम देते हैं फ्रिंजिंग रीफ।
ठीक, ये धीरे धीरे जो ऊपर की तरफ हिस्सा बन रहा है ये धीरे धीरे नीचे की ओर बढ़ना स्टार्ट होता है और एक टाइम आता है जब ये वाला हिस्सा, आप ऐसा बोल सकते हो कि अभी ये जो हिस्सा है ये आपका क्या बोल रहा है, अभी के लिए आपका आइलैंड है। ये आइलैंड धीरे धीरे नीचे की तरफ धंसना स्टार्ट होगा। जब ये और नीचे धंस जाएगा तो आप ये वाला हिस्सा देखना, ये जब और नीचे धंस जाएगा तो इसका छोटा सा हिस्सा दिखेगा और इसके चारों तरफ ये जो ग्रीन ग्रीन डिपॉजिट्स थे, सेडिमेंट डिपॉजिट्स थे, ये इनके बीच में एक पानी जैसा कुछ भर जाएगा, है ना। इसको हम लोग क्या नाम दे सकते हैं, ऐसे ही कुछ लगून का नाम दे दो आप लोग। लेकिन ये वाला जो हिस्सा है इसको हम लोग क्या नाम देते हैं भाई, ये है हमारे लिए बैरियर रीफ। और ये अभी भी क्या है हमारे लिए, सिंकिंग आइलैंड ही है। ये तब है जब इसके बाद ये और ही ज्यादा सिंक हो गया और ज्यादा नीचे इरोड हो चुका है। एक टाइम आएगा कि जो आइलैंड हमें ऊपर दिख रहा था ना, ये अंदर ही चला जाएगा पूरा। जब ये पूरा का पूरा अंदर चला जाएगा तो यहां पर आप स्ट्रक्चर देखना, जिस हिसाब से ये स्ट्रक्चर है, यहां पर इस हिसाब से और यहां पर इस हिसाब से, यहां पर से सिर्फ और सिर्फ क्या दिख रहा है, ये रिंग स्ट्रक्चर ही दिखेगा, है ना, ये रिंग स्ट्रक्चर ही दिखेगा और वो ही यहां पर है। और इसको हम लोग क्या नाम देते हैं, ये है हमारे लिए अटॉल। और ये तो पूरा फ्लैट हो चुका है। ये जो फ्लैट माउंटेन है, धीरे धीरे करके यहां पर अब जो वेव्स है ना, इस सेडिमेंट्स को भी हटा देंगे यहां से। जब ये सेडिमेंट्स भी हट जाएगा तो ये जो एक पहाड़ बचेगा सिर्फ, जो कि पानी के अंदर जा चुका है, इस पहाड़ को हम लोग क्या नाम देते हैं, इसको हम लोग नाम देते हैं सी माउंट। यहां पर इसको हम लोग क्या नाम देते हैं, ये है हमारा सी माउंट। फिर ये क्या होगा, फिर वापस से इरोड होते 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 ये इसका जो टॉप सरफेस है, जो अभी पॉइंट ही दिख रहा है हम लोग को, ये फ्लैट हो जाएगा, प्लेट्यू जैसा बन जाएगा। जब ये प्लेट्यू जैसा बन जाएगा तो ये कुछ इस तरीके से दिखेगा और इसको हम लोग क्या नाम देते हैं, ये है हमारे लिए गुओट। ये बात बिल्कुल क्लियर है क्या? अब सिमिलरली ऐसा होता है कि कुछ कुछ चीजें और भी समझ लो आप लोग, इसी के साथ साथ कुछ और भी जो माइनर रिलीफ्स हैं उनका नाम है, जैसे कि एक का नाम है आपका, यहां पर भी हम लोगों ने कितने कितने चीजों को देख लिया, एक बार देख लेते हैं। इसके पहले हम लोगों ने चार चार चीजें देख ली थी, ये आपकी पाँच छः सात आठ नौ चीजें हो गई। अब इसके बाद कुछ और भी चीजें हैं जो कि इस तरीके से हैं। आप लोगों ने वैसे तो देखो इसके बारे में ऑलरेडी पढ़ा अभी है ना, बैंक्स के बारे में पढ़ा था ना, बैंक्स। फिर इसी तरीके से आप लोग एक और टर्म्स देखते हो जिसका नाम है शोवाल्स। ठीक, शोवाल्स क्या चीज होती है, आप ऐसा समझो कि जो हमारे बैंक्स होते हैं, बैंक में हम लोगों ने ये बोला था कि यार देखो यहाँ पर ना फोटिक जोन ज्यादा है, इनको ऐसा बोल सकते हैं कि इनको हम लोग वैसे तो देखो सैंड बार्स भी बोलते हैं, ये एक ऐसा रिलीफ फीचर है जिसको आप बोल सकते हो कि भाई शैलो डेप्थ ये लोग बनाते हैं, शैलो डेप्थ मतलब कि कुछ इकट्ठा होके क्या बोलते हैं, शैलो डेप्थ बना देते हैं, जो कि ऊपर पानी पर तो दिखेगा आपको, है ना, मतलब सॉरी ये दिखेगा नहीं, लेकिन जब आप नेविगेशन करने के लिए अपनी जहाज उतारोगे ना तो हो सकता है कि जहाज इससे भिड़ जाए। मतलब कि अगर आपका सी लेवल कुछ इस तरीके से चल रहा है यहाँ पर, तो हो सकता है कि यहाँ वाले हिस्से पर थोड़ा सा ये एक डिपॉजिट हो, है ना। अगर ये डिपॉजिट थोड़ा कम हो जाएगा तो ये बैंक कहलाएगा, और यार ये डिपॉजिट थोड़ा सा शैलो रीजन पर दिख रहा है आपको, मतलब ऊपर पानी पर अगर आप देखोगे तो ये थोड़ा थोड़ा दिखेगा, है ना, ये थोड़ा थोड़ा दिखेगा, ऊपर का हिस्सा थोड़ा लाइट कलर का दिखेगा। ये है आपके लिए क्या, शैलो डेप्थ का शोआल, मतलब कि ये नेविगेशन को डिफिकल्ट बना देता है भाई, है ना, डिफिकल्ट फॉर नेविगेशन। और जो आपका बैंक है, समझ लो बैंक शोआल्स को और नीचे कर दो, वो आपका बैंक बन जाएगा, है ना। वो नेविगेशन में उतनी डिफिकल्टी लेके नहीं आता है, लेकिन वो भी थोड़ा सा रेज्ड प्लेटफॉर्म होता है, है ना। वहां पर फोटिक जोन आपका ज़्यादा ऊंचा पहुंच जाता है तो वो भी एक रिच डाइवर्सिटी वाला जोन बन जाता है। तो ये टोटल आपके कितने हो गए भाई, आपके सारे के सारे इसमें माइनर रिलीफ फीचर्स खत्म हो गए। अब हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है आपका ओशनिक टेम्परेचर और सैलिनिटी के बारे में पढ़ते हैं यार। यहाँ पर लिखता हूं मैं ओशनिक टेम्परेचर एंड सैलिनिटी। सबसे पहले हम लोग टेम्परेचर की बात करते हैं, ठीक है। टेम्परेचर, इसका इंपॉर्टेंस क्या है वगैरह वगैरह। तो हम लोग एक हेडिंग और डाल देते हैं, कौन सा ले ले, ई ले लेते हैं, टेम्परेचर इन ओशन। सबसे पहले ये समझो कि ओशन वाटर में टेम्परेचर का इंपॉर्टेंस क्या क्या हो सकता है। आपको शायद ये पता चल जाएगा कि भाई जो इतने बड़े बड़े चंक ऑफ वाटर्स होते हैं, ये एक जगह से दूसरे जगह पर ट्रैवल कैसे करते हैं। ये आपको एक्चुअल में आइडिया लगेगा जब आप लोग टेम्परेचर को समझ जाओगे ओशन के। दूसरा आप बोल सकते हो कि जितना भी ऐसे मरीन रिसोर्सेज का डिस्ट्रीब्यूशन कहीं मिलता है, कहीं नहीं मिलता है, कहीं ज़्यादा मिलता है, कहीं कम मिलता है, तो उसके पीछे भी कहीं ना कहीं टेम्परेचर का हाथ है, वो भी हम लोग को ईजिली समझने में काम आता है। और ऐसा बोल सकते हैं कि जो हमारे कोस्टल लैंड्स हैं उनका कभी-कभी नेचर समझ में आता है कि भाई वहाँ पर टेम्परेचर, कहीं वहाँ पर गर्मियों के टाइम पर भी या सर्दियों के टाइम पर भी हम लोग देखते हैं कि पानी गर्म ही है। इन सब तरीके से वहाँ का क्लाइमेटिक जोन कैसे इन्फ्लुएंस हो रहा है उसके बारे में भी हमें टेम्परेचर से पता चल जाता है। तो अगर तीन फैक्टर्स हम लोग बोलें कि why, why should we study this temperature, why factor अगर टेम्परेचर का फाइंड करना है तो ये तीन आंसर्स आपके लिए बन सकते हैं, ठीक है। इसकी इंपॉर्टेंस, इसको अगर आप लिखना चाहो तो ऐसे लिख दो कि इंपॉर्टेंस क्या है इसकी। इंपॉर्टेंस के तौर पर पहला क्या बोल सकते हैं हम इसमें, आ, सबसे पहले to know Large volume of oceanic water movement. इसके बाद दूसरे नंबर पर आप बोल सकते हैं, ये बन गया अपना large volume of oceanic water कहाँ कहाँ पर मूव करते हैं, कहाँ पाए जाते हैं। दूसरा हम लोग इसके बारे में पढ़ सकते हैं जहाँ पर हम लोग मरीन रिसोर्सेस कहाँ पर रिच पाए जाते हैं, या फिर ऐसा बोल सकते हैं to know distribution of marine resources. और तीसरा आप बोल सकते हैं to know climatic influence, climatic influences of coastal areas. ऐसा बोल सकते हो आप। तीन चीजों के लिए इसको आप डेफिनेटली इंपॉर्टेंट समझ सकते हो। अब इसके साथ साथ अब आप ये समझो कि ये टेम्परेचर का सोर्स कहाँ से आएगा। आप सबको पता है यार, इसको पढ़ाने की जरूरत ही नहीं है। आप लोग बोलोगे कि सर टेम्परेचर का सोर्स एकमात्र वही है, वही है, वही है। और हम लोग ऐसा पढ़ें, sources of heat in oceanic water. क्या लिख दूं पहले बताओ, आप लोग जो बोल दो वही लिख देता हूं, और आप सब लोग एक साथ बोल रहे होगे, मुझे पता है, इंसोलेशन। इतना तो आप लोगों ने भी पढ़ रखा है, है ना। सूरज की रोशनी डायरेक्ट पड़ती है और वो इंसुलेशन जो होता है वो वाटर सरफेस को गर्म करने की कोशिश करता है। अब हम लोग को कुछ चीजें इसके बारे में पहले से ही पता है कि यार वाटर जो है वो हाईली मूवेबल होती है तो जल्दी गर्म नहीं होती, और in at the same time water का स्पेसिफिक हीट जो होता है वो भी ज़्यादा होता है। स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी ज़्यादा है तो इसको ज़्यादा टाइम लगेगा गर्म होने में। तो ये सारी चीज़ें तो हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। तो सबसे मेजर सोर्स जो आप बोल सकते हो वो यही है, इंसुलेशन ही है मेजर सोर्स। लेकिन कुछ लोग का कहना है कि यार देखो थोड़े से और चीज़ें भी हो सकती हैं, जैसे कि ये अब इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन अगर लिखना चाहते हो सिर्फ या जानना चाहते हो तो ये लिख लो कि देखो हम लोग क्या बोलते हैं कि जो हमारा ओशनिक क्रस्ट है, ओशनिक क्रस्ट, ओशनिक क्रस्ट जो है ये कितना है, तीन किलोमीटर से पांच किलोमीटर का है, लेकिन उसके नीचे जो हिस्सा है वो तो बढ़िया बिल्कुल मेंटल है ना ये, है ना। और इसका टेम्परेचर कितना है, इसका टेम्परेचर तो बहुत ज़्यादा है, तो क्या इसका रेडिएशन ऊपर तक नहीं पहुंचता होगा? भाई इतने सालों सालों से इसको गर्म कर रहा है ये, तो कुछ तो पहुंचता होगा ना। तो आप ऐसा लिख सकते हो कि इंटरनल हीट भी लिख सकते हो, Internal heat of mantle. और इसी में आपको भी पता है कि भाई कहीं ना कहीं से ये हिस्सा तोड़ के ये क्या बना देता है, आइलैंड, वॉल्केनोज बनाने लगता है। और जहां पर भी ये वॉल्केनोज निकलेगा वहां पर टेम्परेचर गर्म नहीं होगा। हम लोगों ने पढ़ा नहीं था कि जो मिड ओशनिक रिज होता है वहां का टेम्परेचर सबसे ज्यादा होता है और जो ट्रेंचेस होते हैं वहां का टेम्परेचर सबसे कम होता है। पढ़ा था कि नहीं पढ़ा था, है ना? तो आप यहां पर भी ये भी तो लिख सकते हो कि जो मिड ओशनिक रिज है या फिर जो वॉल्केनोज होते हैं, वॉल्केनोज इन द ओशन, ये सब भी टेम्परेचर को थोड़ा मॉडरेट करते होंगे, मतलब थोड़ा कम कर देते होंगे, है ना। तो लगता है कि हाँ यार सही बोल रहे हैं। फिर इसके बाद आप ये भी समझो, एक बहुत ही छोटा सा हिस्सा जो है ये हीट का इस तरीके से भी हो सकता है कि जो भी हमारा, आ, आप बोल सकते हो कि जब हवा ओशन के सरफेस पर चलती है तो वो एक फ्रिक्शन कॉज करती होगी। इस फ्रिक्शन की वजह से भी थोड़ी हीट तो जनरेट होती है ना। जरा हाथ ऐसे रगड़ के देखो, क्या हाथ गर्म हो रहा है क्या? तो क्या जब ओशन सरफेस पर लगातार लगातार विंड घिसती जाती है घिसती जाती है तो क्या वो टेम्परेचर थोड़ा गर्म होता होगा क्या? तो माइन्यूट लेवल, नेग्लिजिबल लेवल है, लेकिन उसको लिखना चाहो तो लिख लो आप, frictional force of winds and ocean water. और इन दोनों ही रीजंस को लिख दो आप कि ये दोनों रीजंस जो हैं ये नेग्लिजिबल है, ना के बराबर है। मेजर कौन सा है? मेजर यही है भाई, अपना इंसुलेशन ही है। अब इसमें भी अगर आपको ये समझ में आ जाए कि भाई देखो सोर्स तो ये है, what are, how can we, how can we lose the temperature of oceanic surface, या फिर जो ओशन के वाटर्स हैं वो अपनी एनर्जी को या फिर अपने हीट को लॉस कैसे करते हैं, है ना। तो लॉस ऑफ ओशनिक हीट ऐसा कुछ लिख सकते हो आप लोग। और ये भी आप लोग को पता होगा भाई, हंड्रेड परसेंट गारंटीड, इतना आप लोग जियोमॉर्फोलॉजी पढ़ चुके हो ना, क्लाइमेटोलॉजी भी पढ़ चुके हो, तो वो सब चीज़ें आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएंगी। अब सबसे पहले क्या बोला था हम लोगों ने, क्लाइमेटोलॉजी में पढ़ा था कि भाई जब भी इंसुलेशन आता है वो तो शॉर्ट वेव होता है, तो लॉन्ग वेव रेडिएशन भी तो निकलते हैं, है ना। तो जो लॉन्ग वेव रेडिएशन होंगे उससे हीट लॉस का सबसे मेजर सोर्स होगा इसके लिए। तो यहाँ पर ऐसा आप लिख सकते हैं, सबसे पहला रीजन जो आप दे सकते हैं वो है लॉन्ग वेव रेडिएशंस। ये तो सबसे इंपॉर्टेंट हिस्सा है। अब इसके साथ साथ दूसरा बहुत ही बहुत ही जरूरी हिस्सा आप ऐसा बोल सकते हो कि जब भी एटमॉस्फेयर उसके साथ साथ रहता है तो वहां पर कुछ हीट एक्सचेंज होता होगा। मतलब एक तो रेडिएशन है, मान लो कंडक्शन का प्रोसेस होता होगा, तो एक हीट एक्सचेंज चल सकता है with environment, heat exchange with atmosphere. और जरा इस पर भी गौर करना कि क्या इवापोरेशन भी ऐसा हो सकता है क्या? आप यहां पर ऐसा बोल सकते हो कि जो इवापोरेशन है उसमें जब भी आपका वाटर से वेपर कन्वर्जन हुआ होगा तो यहां पर latent heat of vaporization, latent heat of vaporization atmosphere में स्टोर हो गया होगा, है ना, बोल सकते हैं कि नहीं, स्टोर्ड इन एटमॉस्फेयर। अब जब हीट इधर आ गया, जब हीट एटमॉस्फेयर में स्टोर हो गया तो इसका मतलब है कि जो वाटर है उसका टेम्परेचर क्या हुआ होगा, कम हो गया होगा, है ना। तो इस तरीके से हीट लॉस इवापोरेशन के फॉर्म में भी हो सकता है। तो इस तरीके से आप बोल सकते हैं कि भाई ओशनिक हीट को रिलीज करने के भी ऐसे कई सारे तरीके हो सकते हैं। अब इसके बाद हम लोग एक चीज पढ़ते हैं कि भाई टेम्परेचर डिस्ट्रीब्यूशन जो ओशन में हो रहा है उसके लिए क्या-क्या फैक्टर्स हैं, एक बार उसको भी समझते हैं। Factors affecting temperature distribution of oceans लिखता हूं मैं यहां पर, ये इंपॉर्टेंट है, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Factors affecting distribution of oceanic temperature. इसमें सबसे पहले अगर आप लोग देखो, सबसे पहला रीजन अगर आपको टेम्परेचर का देना पड़े कि भाई किस हिसाब से टेम्परेचर चेंज हो रहे हैं, तो आप क्या बोलोगे यार, कॉमन सेंस लगाओगे तो भी सबसे पहले आप वही बोलोगे। आप बोलोगे सर लैटिट्यूड में चेंज हो जाता है, आप बोल सकते हैं सर सोलर रेडिएशन जो आता है उसमें कई बार चेंजेस देखने को मिल सकते हैं, इक्वेटर के पास सबसे ज़्यादा होगा, फिर उसके ऊपर जाएंगे तो उससे कम, पोल के साइड में सबसे कम होगा, वहाँ का पानी सबसे ज़्यादा ठंडा होगा, यही तो बोलोगे आप, है ना। तो इसको ऐसे ही लिखते हैं हम बिल्कुल। हम लोग क्या बोलते हैं कि भाई देखो, जब भी आप लोग इंसुलेशन लिख लो, इसको लैटिट्यूड लिख लो, कुछ भी लिख लो, इंसुलेशन, लैटिट्यूड, सोलर रेडिएशन, जो मर्जी है वो लिख दो। यहां पर हम ऐसा बोल सकते हैं कि as we move towards, as we move towards या फिर as we move from equator to pole, हम लोग क्या बोल सकते हैं कि भाई सिंपल सी बात है कि हमारा टेम्परेचर जो है वो कम होगा। सिंपल बोल सकते हैं कि नहीं बोल सकते? लेकिन आप ऐसा देखते हो हमेशा, बोलोगे नहीं सर हमने मैप ड्रॉ किया था उसमें हम लोगों ने एटमॉस्फेयर वाले में तो कुछ इस तरीके से पढ़ा था, ऐसा कुछ पढ़ा था आप लोगों ने, यहाँ पर 36 डिग्री, यहाँ पर 34 डिग्री, और इक्वेटर वाले जोन पर हम लोगों ने टेम्परेचर कम देखा था। तो वही कुछ फिनोमेना यहाँ पर भी तो लगेगा, है ना, वहीं से एटमॉस्फेयर मिल रहा है। और आप समझो कि यहाँ पर आप सबसे पहले ऐसा लिखो कि हम लोग जब भी इक्वेटर की बात कर रहे हैं, यहां पर आपको मैक्सिमम टेम्परेचर देखने को नहीं मिलेगा, है ना, नहीं मिलेगा। उसके पीछे रीजन क्या है? आपको रीजन फाइंड आउट करने का तो बहुत ही ईजी तरीका है। सबसे पहले हम लोग क्या बोल सकते हैं कि वहां पर आप देखोगे तो अपराइजिंग एयर है, असेंडिंग एयर्स हैं। असेंडिंग एयर्स वहां पर क्या बनाते हैं? लो प्रेशर बेल्ट बनाते हैं। और लो प्रेशर बेल्ट के होने से वहां पर बनता है भाई खतरनाक सा क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड। और डेली बेसिस पर क्या होता है वहां पर? फोर ओ क्लॉक रेन। और ये जो फोर ओ क्लॉक रेन है ना, ये क्या करता है? टेम्परेचर को कम कर देता है। और इनफैक्ट ये रेन कहाँ से होता है? आप बोलोगे सर खतरनाक से गहरे से, जो हमारे क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड्स है ना, वो क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड, इसका अल्बीडो जो है वो काफी हद तक ज्यादा होता है। तो उस केस में इक्वेटर पर जो भी सोलर रेडिएशंस आएंगे वो पहले ही रिफ्लेक्ट हो जा रहे हैं, है कि नहीं? और जितने रिफ्लेक्ट तो हुए ही हुए, उसका फर्दर टेम्परेचर किसने कम कर दिया? बारिश ने कम कर दिया यार। तो वहां टेम्परेचर और फर्दर डाउन हो गया। और इसके वजह से आप ये भी तो देखो, जब एल्बिडो ज्यादा है, बादल घिरे हुए हैं, तो हम ऐसा तो बोलेंगे ही बोलेंगे ना कि भाई यहाँ पर जो इंसुलेशन है वो क्या होगा? कम होगा। क्यों? क्योंकि क्यूमुलो, क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड है, सुबह सुबह थोड़ी थोड़ी धूप आएगी, उसके बाद दोपहर में एक दो बजे से तो बादल बनना शुरू हो जाएगा, एक दो बजे बादल बनेगा, शाम के चार बजे बारिश होएगी, उसके बाद थोड़ा सा और बादल रहेगा, तब तक तो सूरज ही चला जाएगा। तो इसीलिए majority of the time insolation बहुत ही कम रिसीव होता है और इक्वेटर पर इसीलिए टेम्परेचर मैक्सिमम नहीं होता है। लेकिन अगर हम लोग इसी का सेकंड पार्ट देखें कि भाई तो फिर आप बताओ कि मैक्सिमम टेम्परेचर मिलेगा कहाँ, आप लोग का बिल्कुल सीधा सीधा जवाब होता हो सकता है कि सर मैक्सिमम टेम्परेचर आपको मिलेंगे हमेशा ट्रॉपिक्स पे। मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे? आपको मैक्सिमम टेम्परेचर हमेशा वो जो ट्रॉपिकल एरिया है पच्चीस डिग्री से पैंतीस डिग्री वाला, वहां पर मिलेंगे। तो हम बोले मैक्सिमम टेम्परेचर कहां पर, आप बोलोगे कि सर हमारे, अ, ट्रॉपिकल रीजन पे, ट्रॉपिकल रीजन पच्चीस डिग्री से लेकर पैंतीस डिग्री तक। अब यहां पर रीजन भी है, क्यों? क्योंकि देखो यहां पर नो क्लाउड्स, बादल ही नहीं है। नो क्लाउड्स के होने से आपका जो इंसुलेशन है, इंसुलेशन सबसे ज्यादा होगा। और इनफैक्ट हम लोगों ने देखा भी है कि कुछ टाइम को छोड़ दें, इक्विनॉक्स वाले टाइम को छोड़ दें, बाकी टाइम सन जो है या तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के पास में रहता है या ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के पास में रहता है। क्योंकि अर्थ टिल्टेड है, इसीलिए जो हमारा ट्रॉपिकल रीजन है उसका टेम्परेचर अपने आप बढ़ जाता है। Due to presence of land surface, वहां पर ज्यादा लैंड है नॉर्थ हेमिस्फीयर में, तो वहां का टेम्परेचर नॉर्थ हेमिस्फीयर के लैंड का बढ़ जाता है। और जैसे ही लैंड का सरफेस का टेम्परेचर बढ़ता है, करस्पॉन्डिंग ओशन टेम्परेचर भी थोड़ा सा बढ़ जाता है। तो मतलब नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में हम ऐसा देख सकते हैं कि जो हमारे ओशन सरफेसेस हैं उनका टेम्परेचर रिलेटिवली इस, इस एंगल पर पच्चीस से पैंतीस डिग्री पर रिलेटिवली सदर्न हेमिस्फीयर से ज्यादा टेम्परेचर होगा। और इनफैक्ट सदर्न हेमिस्फीयर में भी ज्यादा टेम्परेचर होगा, है ना।
तो हम लोग ऐसा बोल सकते हैं कि भाई देखो वहाँ क्लाउड नहीं बनते, इंसुलेशन ज़्यादा आ सकता है। और सिमिलरली हम लोग ये भी बोलते हैं कि सर वहाँ पर सिंकिंग एयर है, सिंकिंग एयर है। सिंकिंग एयर क्या है, अर्थ के हिसाब से काफ़ी गर्म रहता है और वो भी डेफिनेटली वहाँ पर एक हाई प्रेशर बेल्ट बनाता है और वो हाई प्रेशर बेल्ट भी आपके टेम्परेचर को फर्दर इंक्रीज करता है। हम ऐसा बोल सकते हैं ना, यही सारे रीजंस दे सकते हैं। तो आप इन दो कंडीशंस में ऐसा बोल सकते हैं कि हम लोग जब भी ऐसा कुछ बोलें कि भाई अगर हम लोग जीरो डिग्री से जीरो डिग्री से 90 डिग्री मतलब पोल की तरफ जाते हैं और हमारा अगर एक लिम्ब पर टेम्परेचर हो, तो हम लोग ऐसा बोल सकते हैं ना कि सर देखो सिंपल सा बताते हैं कि जीरो डिग्री पर या फिर जब आप इक्वेटर पर रहोगे तो आपका टेम्परेचर थोड़ा कम रहेगा, लेकिन आपका टेम्परेचर सबसे ज़्यादा कहाँ पर होगा, मिड लैटिट्यूड या फिर ये ट्रॉपिकल रीजन्स पर, और फिर धीरे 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 पोल्स पर जाते जाते काफ़ी कम हो सकता है, है ना। इतना लिख सकते हो। या फिर चलो इसको थोड़ा सा हम वैसा बनाते हैं, यहाँ से पहले ही डिप कर देते हैं ऐसे, ऐसा कुछ रीजन होगा, है ना, यही हिस्सा बनेगा आपका, फिट है ये बात, तो ऐसा ही बनेगा। और यहाँ पर जो पीक टेम्परेचर है यहाँ पर आप लिख सकते हो, ये वाला जो हिस्सा है वहां पर आपका ये ही आएगा 25 से 35 डिग्री, ऐसा ही कुछ होगा। इतना अगर आपके मन में ये बात क्लियर है तो पहला आपका factor affecting distribution of oceanic temperature, ये आपका फंडा क्लियर हो गया कि आइडियल कंडीशन में तो हम जो बोल रहे हैं कि भाई इक्वेटर से पोल की तरफ जाएंगे टेम्परेचर बढ़ेगा ओशन सरफेस का, ऐसा नहीं है। उसके पीछे जो एक्सेप्शनल केसेस थे वो हमने देख लिए। दूसरा रीजन है कि ओशन के जो शेप्स होते हैं ना, ये भी कई कई बार कई बार इस चीज को इन्फ्लुएंस करते हैं। मैं आपको बताता हूं कैसे। देखो दूसरा लिखना, शेप ऑफ द ओशियन। अब जरा, अब मैं आपको ना थोड़े थोड़े एग्जांपल्स देना स्टार्ट करता हूं। आप लोगों ने रेड सी देखा है? रेड सी जरा देखना, रेड सी यहां पर मैं बनाता हूं, ये आपका अरेबियन पेनिनसुला और इधर से पतला सा यहां पर आपका ये अरेबियन हिस्सा है, है ना। और आपका रेड सी कहां पर गया भाई? ये वाला हिस्सा आपका रेड सी है, ये है ना। और आपको ये भी पता है कि जो हमारा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है वो अप्रोक्सीमेटली यहां से जाता है, ठीक। तो ये एक्चुअल में जो हिस्सा है वो क्या है? ट्रॉपिकल रीजन है। इस ट्रॉपिकल रीजन पे आपको ये पता है कि भाई जो हमारे दोनों पेनिनसुलास है ना, इनका टेम्परेचर, इसका भी और इसका भी, इनका टेम्परेचर काफी ज्यादा होगा, होगा कि नहीं? अब इन दोनों का टेम्परेचर जब ज्यादा है तो उसकी वजह से जो हमारा ओशन का सरफेस, सॉरी ओशन का जो वाटर है ये भी तो गर्म होगा। और सोचो कि जो इसके इधर साइड में हमारा पूरा का पूरा जो आपके पास अरेबियन सी है, इससे मिलने जुलने के लिए कितना ही पोर्शन बचा है, थोड़ा सा तो बचा है बस, ये ही तो है हिस्सा, बस ये वाला हिस्सा इतना सा। तो इतने हिस्से में कितनी इंटरमिक्सिंग हो जाएगी, होएगी ही नहीं। तो इसीलिए इसका टेम्परेचर क्या होगा, रिजल्टेंट रेड सी का टेम्परेचर आपका ज्यादा हो जाएगा, है कि नहीं। सिमिलरली ये तो चलो ट्रॉपिकल रीजन की हमने बात की, अगर आप इसी चीज को जरा टेम्परेट रीजन पर ले जाके देखो, टेम्परेट रीजन में भी ऐसा ही कुछ देखने को मिलेगा। टेम्परेट रीजन में क्या होगा कि अगर सरफेस टेम्परेचर यहाँ तो ज्यादा है, इसीलिए रेड सी का टेम्परेचर भी ज्यादा हो गया। यहाँ पर आप लोगों ने हडसन बे सुना होगा, हडसन बे, यहाँ पर देखना आप जरा, ये, ये हिस्सा में आप जरा देखना कि आपका अप्रोक्सीमेटली आप ऐसा बोल सकते हो कि 60 डिग्री जो आपका नॉर्थ लैटिट्यूड है वो जा रहा है। यहाँ पर अगर आपको बनाना है तो आप यहाँ पर बोल सकते हैं ये वाला हिस्सा, ये अप्रोक्सीमेटली क्या है, 60 डिग्री नॉर्थ है, ठीक। यहाँ पर ये वाला हिस्सा जो है, अब आपके टेम्परेचर की बात की जाए तो टेम्परेचर जायज सी बात है कि इस वाले हिस्से में देखा जाए क्या होगा, टेम्परेचर ज्यादा होगा या कम होगा, आप बताओ। ये लैंड सरफेस क्या होगा, इसका टेम्परेचर काफी कम होगा, और इसके होने से यहाँ पर जो आपका हडसन बे है, ये हिस्सा, ये क्या है, ये आपका हडसन बे है, ये इसका टेम्परेचर भी काफी कम हो जाएगा। तो अगर आपका ओशन जो ऐसा है कि जो कि लैंड से घिरा हुआ है, तो वहां पर उस लैंड का भी इन्फ्लुएंस उसके ऊपर पड़ेगा, है ना। सिमिलरली आप अगर और एग्जांपल देखना चाहते हो तो आप एक इसका देख सकते हो, क्या बोलते हैं, बाल्टिक सी का। बाल्टिक सी अगर नॉर्वेजियन करंट सिमिलरली इसी के हाइट पर ही है, वैसे तो 60 डिग्री नॉर्थ पर ही है, उसको आप थोड़ा सा नीचे ऐसे बना दो कि भाई देखो अगर हम लोग, और यहाँ पर आपका क्या है, ब्रिटेन है, तो ये वाला जो हिस्सा है ये आपका क्या है, बाल्टिक सी है। ये, ये क्या हो गया आपका, बाल्टिक सी हो गया। अब यहां पर सॉरी अभी के लिए सिर्फ इतना वाला हिस्सा ही बनाते हैं, ये वाला हिस्सा, ये हिस्सा क्या कहलाता है आपका, ये है आपका बाल्टिक सी। क्या हो रहा है ये, ये बाल्टिक सी है। और मोटा मोटा अगर देखा जाए ना तो ये भी वही 60 डिग्री वाले ही जोन पर आता है। अगर मोटा मोटा इसको मैं बनाने की कोशिश करूँ 60 डिग्री कुछ ऐसा ही आएगा, यहीं पर आएगा। ये 60 डिग्री के आसपास का है, 60 डिग्री नॉर्थ। अब यहाँ पर आपको ये सब पता है ना कौन कौन सी कंट्रीज, नॉर्वेजियन करंट हम लोग जो स्कैंडिनेवियन कंट्रीज बोलते हैं वहां पर नॉर्वेजियन सी तो ऊपर हो गया। यहाँ पर आप देख सकते हो आपका इधर वाले हिस्से पर फिनलैंड हो गया, इसके ऊपर आप देखोगे तो फिनलैंड तो यहाँ हो गया, फिनलैंड, स्वीडन और नॉर्वे। अगर इसको आपको बनाना है तो आप ऐसा कुछ बना सकते हो, वैसे तो इससे बना देता हूँ, ये ऐसा कुछ, ये दो हिस्से ऐसे हैं। और नीचे की तरफ अगर आप लोग इसको देखते हैं तो यहाँ से नीचे की तरफ ये आपका फिनलैंड आता है। तो ऐसा ही है, ये कुछ स्वीडन है, ये आपका फिनलैंड है, इधर आपका नॉर्वे है। मैप में थोड़ा सा देख लेना, आपको और भी क्लियर हो जाएगा, बट मोटा मोटा यही है। उसके नीचे जो है वो बाल्टिक सी है, है ना। तो बाल्टिक सी का भी टेम्परेचर इन सब के इन्फ्लुएंस के कारण कम रहता है, तो ये भी एक रीजन है। अब सिमिलरली अगर आपको ये समझ में आ गया तो आप ऐसा समझो कि जो भी इनक्लोज्ड स्पेसेस होंगे उनका टेम्परेचर उनके इनक्लोज्ड लैंड से भी मिलेगा। तो मतलब अगर शेप ऑफ द ओशन जैसा रहेगा उसके हिसाब से वो भी इन्फ्लुएंस होते रहेंगे। इसके बाद आप दूसरे पर ऐसा लिख सकते हो, और सिमिलरली आप देखोगे ना कि इनका मिक्सिंग जो है वो भी बहुत अच्छे तरीके से नहीं हो पाएगा। मेडिटेरेनियन सी का एग्जांपल ले सकते हो, इवन बे ऑफ बंगाल का भी ले सकते हो। Mediterranean Sea, Bay of Bengal, ये सब इनक्लोज्ड स्पेस है, जिधर के अंदर अंदर रहेंगे वो सब चीज़ें उसमें इन्फ्लुएंस करेंगे। दूसरा यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट टर्म आता है, इंपॉर्टेंट रीजन आता है, जिसको कि आप लिख सकते हैं प्रीवेलिंग विंड्स। प्रीवेलिंग विंड्स में आपको ये भी क्लियर होगा कि प्रीवेलिंग विंड्स क्या है भाई, आप लोगों को याद है कि नहीं, भूल भाल तो नहीं गए। प्रीवेलिंग विंड्स हम लोगों ने कैसे देखा था, हम लोगों ने बनाया था भाई अगर ये एक सरफेस है तो पहला एक जो हिस्सा, नहीं इसी से लेता हूँ यार, हाँ हम लोगों ने बोला था कि भाई यहाँ पर एक हिस्सा लेते हैं और इसको थोड़ा सा ऊपर बनाता हूँ यहाँ पर, और इसी को कॉपी कर लेता हूँ यहाँ पर। फिर एक हमने बनाया ये हिस्सा और इसी को कॉपी कर देते हैं भाई नीचे भी।
और आई होप आप लोग को भैया याद होगा ये सब, याद नहीं रहा तो फिर बड़ी दिक्कत है। नहीं याद है तो टेंशन मत लेना, दोहरा लेना, फटाफट से रिवाइज कर लेना आप, है ना। अब समझो हम लोगों ने क्या बोला था कि हम लोगों ने सबसे पहले डिफाइन किया था कि ये जो बीच वाला हिस्सा है ये क्या है भैया आपका, ये है आपका इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट। पूरा पूरा नहीं लिख रहा हूं, है ना। हम लोगों ने ये देखा था ये क्या है भैया आपका, ये है आपका सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर बेल्ट, यही तो देखा था। ये भी आपका क्या है, सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर बेल्ट। और ये हम लोगों ने देखा था कि ये क्या है, सब पोलर लो प्रेशर बेल्ट। यहां पर भी देखा था कि ये क्या है, सब पोलर लो प्रेशर बेल्ट। और हम लोगों ने यहां पर ऊपर पढ़ा था कि ये पोलर हाई प्रेशर बेल्ट है और नीचे यहां पर भी पोलर हाई प्रेशर बेल्ट है। तो इसको यहां पर ऐसे अलग से लिख देते हैं कि ये क्या है, पोलर हाई प्रेशर बेल्ट, और यहां पर भी ये वाला हिस्सा जो है ये भी क्या है, पोलर हाई प्रेशर बेल्ट। अब हम लोगों ने देखा था कि भाई जैसे जैसे हम लोग नदर्न हेमिस्फीयर की तरफ अगर बढ़ेंगे तो यहाँ पर कोरियोलिस इफेक्ट हमेशा, वैसे तो देखो विंड हाई प्रेशर से लो प्रेशर ही चलना है, हाई प्रेशर से लो प्रेशर चलते टाइम ये अपने राइट हैंड साइड में डिफ्लेक्ट हो जाएगा, मतलब कि ऊपर से नीचे आ रहा है तो राइट हैंड साइड की तरफ मुड़ जाएगा। तो इसीलिए जब ये ऊपर से आ रहा है तो ये अपने राइट हैंड साइड में डिफ्लेक्ट हो जा रहा है। इसको इस कलर से बनाता हूँ, ये वाला हिस्सा ऐसे, है ना। और इसको हम लोगों ने क्या बोला था, ये हम लोगों ने बोला था भाई ये, और इस तरीके से नीचे से जब ये हाई प्रेशर से लो प्रेशर आएगा तो अपने लेफ्ट हैंड साइड में टिल्ट हो जाएगा इस तरीके से। इन दोनों को हम लोगों ने क्या बुलाया था भाई, ये दोनों क्या हैं, ये हैं हमारे ट्रेड विंड्स, ठीक। फिर हम ऊपर गए थोड़ा यार, ऊपर में हम लोगों ने पढ़ा कि सर इसी तरीके से जो पोलर हाई प्रेशर से अगर यहां पर भी लो प्रेशर में आएगा तो ये भी अपने इसी डायरेक्शन में टिल्ट होगा, और यहां से इसी तरीके से ये अपने लेफ्ट में जाएगा। इन दो, इन दो चीजों को हम लोगों ने क्या नाम दिया था भाई, अलग अलग लिख देता हूं। इन लोगों को हमने लिखा था पोलर ईस्टर्लीज। नीचे भी वही समझ लेना आप, दो बार क्या लिखूंगा। और सिमिलरली एक हाई प्रेशर से लो प्रेशर जोन एक और बन रहा है, यहां से ऊपर की तरफ भी जाएगा, लेकिन इस बार ऊपर की तरफ जा रहा है तो अपने राइट हैंड साइड में डिफ्लेक्ट हो जाएगा। और चूंकि ये ऐसा प्रतीत हो रहा है कि ये वेस्ट टू ईस्ट डायरेक्शन में जा रहा है, इसीलिए, और ये भी सिमिलरली हम लोग का हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ जब जाएगा तो ये अपने लेफ्ट हैंड साइड में डिविएट हो जाएगा, मतलब कि ये इस तरीके से।
ऐसा प्रतीत होता है कि भाई ये वेस्ट डायरेक्शन से ईस्ट डायरेक्शन पे जा रहा है, इसीलिए इसका नाम हम लोग रख देते हैं वेस्टर्लीज। तो अब ये समझो कि जब इसके नीचे नीचे जितने भी ओशनिक सरफेसेस मिलेंगे हम लोग को, वो सारे के सारे ओशनिक सरफेस भी इन विंड्स के इन्फ्लुएंस में आएंगे भाई। हवा का धक्का लगेगा भाई, जहां पर वो बह रही होगी उसी डायरेक्शन में वो भी फ्लो करेगा। और इसीलिए आप देख सकते हो कि जितने भी हमारे प्रिवेलिंग विंड्स हैं, वो प्रिवेलिंग विंड्स भी ज्यादातर करके ओशन वाटर्स के सरफेस वाटर को भी उस डायरेक्शन में खींच के ले जाती है। ठीक है, अगर आपको इतना समझ में आता है तो आप इसको ऐसे समझ सकते हो कि जैसे मान लो आपका एक साइड में आपका ये पेरू, पेरू वाला जोन है ना, ये, और इधर साइड में आपका, अ, यहाँ पर आप देख सकते हो, थोड़े दूर पर होगा, मैं बस पास बना दे रहा हूँ, ये हो गया, ये पपुआ न्यू गिनिया वाला है ऐसा, और यहीं पर आपका क्या होगा, ऑस्ट्रेलिया। ठीक, तो ये जो हिस्सा है, अब यहाँ पर अगर आपको मोटा मोटा, अगर आपको जैसे मान लो, अ, अपना इक्वेटर ड्रॉ करना हुआ, तो इक्वेटर आपका कुछ कुछ तो यार देखो ऐसा जाएगा, ये थोड़ा सा वैसे तो और ऊपर बनना चाहिए था, एक मिनट, इसको इसके हिसाब से अगर देखें तो यहाँ पर बनना चाहिए, ऐसा कुछ होगा। तो जो आपका इक्वेटर है ना, वो इक्वेटर कैसे होगा, यहाँ पर पास कर रहा होगा, मोटा मोटा कुछ ऐसा ही होगा, वैसे ये थोड़ा सा और ऊपर ही पास करता है। तो यहाँ पर अब आप देखोगे कि इक्वेटर पर कैसा चल रहा है भाई, ईस्ट से वेस्ट के डायरेक्शन में। तो जितना भी पानी होगा, जितना भी पानी होगा, पहली बात तो इक्वेटर पर है तो थोड़ा तो गर्म कर देगा पाँच पाँच डिग्री के ऊपर ऊपर जाते जाते, और विंड्स जब चूंकि इस डायरेक्शन में मूव कर रही हैं तो पानी भी तो इसी डायरेक्शन में मूव करेगा। सिमिलरली इधर से भी इस डायरेक्शन में पुश मिलेगा इसको पानी को। तो ऐसा देख सकते हो कि अगर इस कोस्ट को मैं यहां बगल से देखने की कोशिश करूं तो बगल से कुछ मुझे ऐसा दिखेगा कि एक, एक हिस्सा है कॉन्टिनेंट का और दूसरा एक हिस्सा है ये कॉन्टिनेंट का। ये कौन सा हिस्सा है, यहां पर ये पेरू वाला हिस्सा है, और यहां पर आप ये पपुआ न्यू गिनिया लिख सकते हो। यहां पर जितना भी पानी था वो खींच खींच के किधर आ गया, इधर आ गया, है ना। आप ऐसा बोल सकते हो कि भाई जो ये हमारा पानी, पहले पानी का जो लेवल था वो कैसा था, पहले पानी का लेवल कुछ ऐसा था, लेकिन ये पानी का लेवल जो है वो धीरे धीरे चेंज होता गया। क्यों? क्योंकि ये पानी का लेवल ऊपर से सारे के सारे करंट इसको इस डायरेक्शन में पुश कर दे रहे हैं और धीरे धीरे ये वार्म भी है, तो वार्म होने की वजह से यहां पर जितना पानी था ये सारा का सारा उठ के यहां पर आ गया इस तरीके से।
ऐसा बोल सकते हो कि नहीं? सारा गर्म पानी जो है वो इधर इकट्ठा हो गया। अब जब सारा पानी इधर सरफेस का इधर आ गया है ना, तो वो क्या होगा कि यहाँ पर एक वॉइड क्रिएट होगा। भाई यहाँ का जो एक मेजर हिस्सा था, यहाँ का इतना इतना दूर का जो भी पानी था वो इधर डायरेक्शन में शिफ्ट हो गया। तो इस स्पेस को भरने के लिए क्या होगा, यहाँ का जो नीचे वाला ठंडा पानी है ये ऊपर के डायरेक्शन में आएगा, है ना, इसको। और इसको हम लोग क्या बोलते हैं, जो नीचे से पानी ऊपर की तरफ जा रहा है उस वॉइड को फिल करने के लिए इस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं अपवेलिंग। ठीक, तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो प्रिवेलिंग विंड्स हैं ये भी टेम्परेचर कम करेंगे, और नीचे का टेम्परेचर क्या होगा, ठंडा होगा। तो हम ऐसा बोल सकते हैं ना कि भाई यहाँ पर जब नीचे का बिल्कुल ठंडा ठंडा आहा वाला पानी ऊपर आ गया तो पेरू के साइड में जो टेम्परेचर होगा ये कम होगा, और सिमिलरली जो सारा का सारा गर्म पानी इधर साइड पर इकट्ठा होते जा रहा है यहाँ का टेम्परेचर रिलेटिवली ज्यादा होगा, है ना। बात अगर इतनी समझ में आ रही है तो आप इसको बहुत अच्छे समझ सकते हो कि prevailing wind system, same goes with westerlies wind. अभी तो वहाँ पर हमने क्या दिखाया है, वहाँ पर हमने ट्रेड विंड्स दिखाया है। ये, ये क्या है हमारे लिए, ट्रेड विंड्स। ठीक, अगर ये बात भी क्लियर हो गई, और देखते हैं और क्या रीजन से रिस्पॉन्सिबल है। आप एक रीजन ये दे सकते हो कि भाई लैंड और सी का अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है, है ना। जैसे कि इसको तो बहुत ही सिंपल में हम निपटा देते हैं, Unequal distribution of land and sea. इसके लिए तो बहुत इजी सा है। क्यों? क्योंकि हम लोगों ने पहले ही देखा यार कि जो हमारा नॉर्थ हेमिस्फीयर है, नॉर्थ हेमिस्फीयर पे हमारे पास लैंड सरफेस क्या है, ज्यादा है, है ना। फटाफट से बनाते रहो आप लोग भी।
ऐसा कुछ बनेगा क्या? सही है ये। तो मोटा मोटा ऐसे ही समझ के चलो आप लोग। ये जो हिस्सा है, अब इसमें अगर मैं इक्वेटर ड्रॉ करूंगा आपका, तो इक्वेटर कहां पर आएगा भाई? इक्वेटर इससे ड्रॉ करता हूं। इक्वेटर अगर मैं ड्रॉ करूंगा तो मोटा मोटा इक्वेटर जो है अपना इधर से आएगा, कुछ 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 ऐसा हिस्सा आएगा। हालांकि देखो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होएगा, है ना, उसको थोड़ा सा मैनेज कर लेना आप लोग, बट मोटा मोटा कुछ देखोगे तो ऐसा ही रहेगा। अब इसके वजह से होगा क्या, इसके वजह से काफ़ी सारी चीज़ें अब आप देखोगे कि चेंजेस आपको विजिबल होंगे कि नॉर्थ में देखा जाए तो कितना ही लैंड सरफेस है, बस यही तो है, बाकी ऊपर का सारा का सारा लैंड सरफेस क्या है, ऊपर है। तो अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन, मतलब कि आप ऐसा हमेशा बोल सकते हैं कि जो आपका नॉर्थ हेमिस्फीयर है, नॉर्थ हेमिस्फीयर, यहां पर ओशियन वाटर का जो टेम्परेचर है ये ज्यादा होगा, और जो आपका साउथ हेमिस्फीयर है, सदर्न हेमिस्फीयर है, यहां पर रिलेटिवली ओशन का टेम्परेचर आप लोग को कम देखने को मिलेगा। फिर इसी के जैसा और रीजंस अगर आप लोग फाइंड करोगे तो आपको एक बहुत ही सिंपल सा रीजन मिलता है ओशन करंट्स का, है ना। इसको भी आज हम लोग डिटेल में पढ़ने वाले हैं, अगला टॉपिक ही यही है हमारा। तो पांचवें रीजंस पर आप इसको लिख लो, ओशन करंट्स। ओशन करंट्स में वैसे तो देखो जब पढ़ेंगे तो ऑलरेडी ये बात क्लियर हो जाएगी, लेकिन एक बहुत ही सिंपल सा अगर आपको फंडा देखने को मिले, यहां पर देखना, यहां पर ओशन करंट्स में क्या होता है कि अगर एक हम लोगों ने मोटा मोटा मान लो एक लाइन ड्रॉ कर देते हैं, यहां पर अगर इक्वेटर बनाना चाहे तो ये तो अब अच्छे से बन जाएगा यार, मोटा मोटा कुछ यही है यार इक्वेटर अपना, है ना, कुछ कुछ ऐसा ही है, ठीक है। यहां पर आप ऐसा देख सकते हो कि जो इधर के साइड से, इधर के साइड से जो वार्म करंट निकल कर आ रहा है यहां से, वो पहले ऊपर के डायरेक्शन में जाती है क्योंकि ये लैंड शिफ्ट हो जा रहा है, और फिर यहां से ये टर्न लेती है और ये इसका एक ब्रांच जो है वो इधर नॉर्वेजिया की तरफ चला जाता है, है ना, नॉर्वेजियन करंट के तौर पर। ये क्या हिस्सा है, ये आपका है नॉर्वेजियन करंट। और सिमिलरली यहां पर आप इसको बोलते हैं नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट करंट, ठीक। ये आपका इक्वेटोरियल करंट है, ये आपका गल्फ स्ट्रीम है, गल्फ स्ट्रीम करंट। इसको रेड से मैं क्यों दिखा रहा हूं, क्योंकि ये ना अपने आप में सारे के सारे वार्म करंट है। अब ये सोचो कि जब ये वार्म करंट, ये ओशन का वार्म हिस्सा जब पूरा यहां तक आता है, तो यहां पर ना पहले के जमाने में अगर ये नहीं पहुंचता तो यहां पर सारे के सारे ओशंस जो हैं वो क्या करते हैं, बर्फ जम जाते हैं यहाँ पर। लेकिन अब हिस्सा क्या हो रहा है, अब ये हिस्सा रिलेटिवली गर्म हो गया है इनके रहने से, इनके रहने से ये हिस्सा गर्म हो गया है। तो गर्म होने का जो रीजन है वो क्या है, ओशनिक करंट तो है। तो इस एरिया का टेम्परेचर, इस वाटर का टेम्परेचर बढ़ा कि नहीं बढ़ा? जैसे ही बढ़ा, वो क्यों बढ़ रहा है भाई, क्योंकि हमारा वार्म करंट जो है वो पहुंच गया है वहां तक। तो यही सेम रीजन है। सिमिलरली आप ये भी बोल सकते हैं कि बहुत बार ठंड जो है, ठंड नीचे की तरफ भी आ जाती है। जैसे कि इसी का एक नीचे करंट जब आप देखते हो तो यहां पर एक करंट दिखता है, ये वाला हिस्सा यहां पर, इसको बोलते हैं हम लोग कैनरी करंट। कैनरी करंट जो है वो कोल्ड करंट है। वो कोल्ड करंट यहां से कुछ आती है, न्यू फाउंडलैंड, लैब्राडोर करंट वगैरह आती है, और वो नीचे की तरफ इसके टिल्ट होते हुए इधर से गिरती है, कुछ उधर से वाली करंट भी आती है जो कि नीचे मिल जा रही है। तो यहां पर जो कैनरी करंट है ये कोल्ड है, कोल्ड है तो यहाँ का रिलेटिव टेम्परेचर जो है वो थोड़ा ठंडा रहता है यार, है ना। तो यहाँ का पानी आपको हमेशा ठंडा मिलेगा, जबकि बगल में क्या है, सहारा डिजर्ट है। सहारा डिजर्ट के होने के बावजूद भी यहाँ पर ठंडा रहेगा, और इनफैक्ट ये भी सहारा डिजर्ट को फॉर्म करने में हेल्प करती है। क्यों? क्योंकि ये कैनरी इफेक्ट क्या देगी, डेसिकेटिंग इफेक्ट, डेसिकेटिंग इफेक्ट। और सिमिलरली ये जो कैनरी करंट है ये काफी ज्यादा ड्राई एंड कोल्ड है, तो इसके वजह से क्या होता है कि जो आपका ह्यूमिडिटी है, ह्यूमिडिटी काफी हद तक कम रहता है भाई, नहीं बनने देता, ह्यूमिडिटी बनने नहीं देता है, और कुछ भी हवा ऊपर बादल साइड में उठ नहीं पाता है, कोई क्लाउड फॉर्मेशन नहीं, कोई रेन नहीं, इसलिए बिल्कुल सूखा पड़ जाता है ये, है ना, कोल्ड एंड ड्राई। तो इस तरीके से आप इसको भी समझ सकते हो। तो ये आपका चौथा रीजन जो है, बल्कि मैं इसको इसी पर लिख देता हूं, ओशन करंट, पांचवें नंबर पर ओशन करंट्स, ये भी सही है। अगर इतनी बात अब आपके मन में क्लियर बैठ गई तो आपको ये सारा रीजन पता चल गया भाई कि आखिरकार ये क्यों ऐसे होता है। अब एक चीज समझो कि अभी तक हम लोग जब भी ओशन की बात कर रहे हैं, जब भी ओशन की बात कर रहे हैं, इसको डिलीट कर देता हूं, जब भी हम लोग ओशन की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर हमेशा दो पार्ट्स में विजिबिलिटी देखने को मिल रही है। पहला क्या है, एक हमारा ये कॉन्टिनेंट, उसके बाद हमारा ये एशियन, ये, अ, ओशन प्लेट, ये एबिसल प्लेन, और ये ऊपर की तरफ वापस से ये देखने को मिल गया हमें, है ना। अब इसके अंदर क्या है, पूरा भाई पानी भरा हुआ है, है ना, ये पानी है। अभी तक हम लोगों ने जो भी टेम्परेचर की बात की है ना, वो सिर्फ और सिर्फ ऊपर के सरफेस टेम्परेचर की बात है, है ना। ये जो सरफेस टेम्परेचर है, ये सरफेस टेम्परेचर ये एक्चुअल में मूव कैसे करता है, ये सरफेस, ये जो सरफेस है ना, यही आपके पूरे ऊपर तक की बात करें तो ये हार्डली आपका पाँच से दस परसेंट है, है ना। कितना है भाई, पाँच से दस परसेंट मुश्किल से, ये वाला हिस्सा जो है, इसी की मूवमेंट की बात हो रही है। और इसी के मूवमेंट में हम लोग अभी तक पढ़े हुए थे, जो ऊपर का वार्म करंट, कोल्ड करंट, ये सब पढ़ रहे थे ना, ये सिर्फ surface temperature, surface ocean surface है, और ये सरफेस वेव्स है, इनको क्या बोलते हैं हम लोग, सरफेस वेव्स बोलते हैं। अब देखो यहाँ पर ना दो टाइप होते हैं, या फिर इनको हम लोग सरफेस वेव्स ना बोल के सरफेस करंट बोलते हैं। दोनों में अंतर समझाता हूं, वेव्स और करंट में अंतर क्या है। देखो वेव्स जो होती है ना, जैसा हम लोगों ने हमेशा पढ़ा है कि वेव्स हमेशा क्या करती हैं, एक साइक्लिक मोशन में चलती हैं, ठीक है। इसमें कभी भी ऐसा देखने को नहीं मिलेगा कि आपका जो पानी है ना, वो पानी मान लो ये पानी है आपका, पानी कभी भी आपका मूव आगे की तरफ नहीं करेगा। ऐसा नहीं होगा कि यहां का पानी जो है वो उठ के वहां चला गया, नहीं होगा ऐसा। वो क्या करेगा, इसी पे सर्कुलर मोशन रखता है। ये भी सर्कुलर मोशन, ये भी सर्कुलर मोशन, ये भी सर्कुलर मोशन, ये भी सर्कुलर मोशन, और इनके वजह से हम लोग को एक रिजल्टेंट क्या मिलता है, एक वेव शेप मिलता है, है ना, ये वेव शेप मिलता है। और इसको मैं और आपको क्लियरली विजुअलाइज भी कराता हूं। देखो ये इसमें लिखता हूं मैं, आ, ocean waves travel G I F, इससे आ ही नहीं रहा, ocean wave cyclic motion, cyclic नहीं क्या लिख सकता हूँ, हाँ साइक्लिक ही लिख देता हूँ, साइक्लिक मोशन।
हाँ, अब आपको समझ में आ जाएगा किससे समझाऊं, ये देख लो आप एक बार, अगर इससे क्लियर हो रहा है तो। अब देखो एक, एक बॉडी को उठा के देखना, अगर एक पर्सन को देखोगे ना, एक पर्टिकुलर पार्टिकल को देखोगे तो यही पर बस रोटेट हो रहा है। इसी तरीके से सारे के सारे जो हैं वो अगर एक किसी भी पकड़ के देखोगे ना तो ये एक ही जगह पर रोटेट हो रहा है, लेकिन रोटेट ऐसा हो रहा है कि रिजल्टेंट के तौर पर हम लोग को ये वेव आगे बढ़ते हुए दिख रहा है। लेकिन भैया यहाँ पर कोई भी मोशन नहीं है, यहाँ पर यहाँ का पानी आगे नहीं बढ़ रहा है, ये सिर्फ वेव नेचर में ऑसिलेट कर रहा है, ठीक है। ये ऑसिलेशन इनके सर्कुलर मोशन की वजह से हो रही है। इनको हम लोग क्या नाम देते हैं, वेव का नाम देते हैं। आपको मैं और भी सम-, दिखाता हूँ, इसका एक बहुत ही बढ़िया मैंने देखा था, अ, इसी में अगर शायद मिल जाए तो, हाँ ये वाला, ये देखो आप इस तरीके से। और आप ये देखोगे ना बहुत ध्यान से कि जितना डेप्थ पर जाते जाओगे ये आपका स्टैग्नेंट होता जाएगा, ये नहीं मूव कर रहा है। ये जो वेव्स होते हैं ये भी सरफेस फेनोमेना ही है। जितना ऊपर सरफेस पर रहोगे उतना ज्यादा मोशन आपको देखने को मिलेगा, उतना सर्कुलर मोशन देखने को मिलेगा। और जितने डेप्थ तक आप नीचे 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 आते जाओगे ये सारे के सारे आपके क्या हो सकते हैं, ये मोशन फ्रीज हो जाएँगे। तो यहाँ पर इनफैक्ट अगर मुझे इसको एक स्नैपशॉट ले ही लेता हूँ, आपके फ्यूचर रेफरेंस के लिए काफ़ी अच्छा काम आ जाएगा ये। इसको इस तरीके से समझ सकते हो आप, है ना। तो यहाँ पर जो हम लोग बात कर रहे हैं ना, this is this what what is this, this is waves, है ना, सरफेस वेव्स बोल सकते हो। सरफेस वेव्स में वाटर मॉलिक्यूल्स जो होते हैं ये सिर्फ और सिर्फ ऑसिलेट करते हैं, और इस ऑसिलेशन की वजह से इनमें कोई भी ट्रांसपोर्टेशन नहीं होता है, है ना, ट्रांसपोर्टेशन नहीं होता है भाई, ऑसिलेट करते हैं बस ये। अब आप अच्छे से समझ सकोगे। लेकिन जब हम लोग करंट की बात करते हैं, करंट की जब भी बात करते हैं तो ये करंट बेसिकली क्या करते हैं, एक जगह का पानी को दूसरी जगह लेके जाते हैं। और इसके पीछे रिस्पॉन्सिबल फैक्टर कौन-कौन से हैं, हमने बताया कि भाई जो आपके प्रिवेलिंग विंड्स होते हैं वो इनको पुश कर देते हैं, पुश करके आगे कहीं पर भी लेके चले जाते हैं अपने साथ साथ, है ना। अब सोचो कि अगर यहाँ पर विंड चल रहा हो और इस डायरेक्शन में हो, है ना, इस डायरेक्शन में स्ट्रॉन्ग विंड्स यहाँ पर चल रहा हो, तो ऑब्वियस सी बात है ना, इसके संपर्क में जितना भी पानी आएगा वो भी इसके साथ बहने लगेगा, है ना, यही तो बोल रहे हैं। तो ये क्या है, ये सरफेस करंट है और ये क्या है, वेव्स है। तो यहाँ पर अगर आपसे कोई भी पूछे कि भाई करंट और वेव में क्या अंतर है, तो अब आप अच्छे तरीके से उसको डिफाइन करके बता देना भाई, है ना।
सरफेस वेव्स वर्सेस करंट। अब देखो एक चीज तो हम लोगों ने समझा कि भाई जब वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन, सॉरी जब हम लोग हॉरिजॉन्टली देख रहे थे, ऊपर ऊपर से देख रहे थे, ओशन का वाटर हर जगह पर कहीं पर ठंडा जा रहा है, कहीं पर गर्म जा रहा है, वो सारे सरफेस फिनोमेना है। लेकिन हम लोग इसी के साथ साथ ये भी समझते हैं कि देखो टेम्परेचर तो चलो एक चीज है, यहां पर टेम्परेचर मान लो कि एक तरफ मैंने पोल, पोल वर्ड चले गए हम, ये पोल वाला रीजन है, है ना, और यहां पर ये वाला जो रीजन है ये आपका इक्वेटर वाला रीजन है। तो हम लोग ऐसा बोल सकते हैं कि यार देखो इक्वेटर के साइड पर पानी जो होगा वो थोड़ा तो गर्म होगा, थोड़ा गर्म होगा तो थोड़ा राइज भी करेगा, है ना, थोड़ा तो करेगा। और सिमिलरली चूंकि यहाँ का पानी काफी ज्यादा ठंडा है, काफी ज्यादा ठंडा है, तो इसकी डेंसिटी बढ़ेगी और ये सिंक करने लगेगा, है ना। वर्टिकल डेप्थ पर देखेंगे तो यहां पर ये सिंक करेगा, और सिंक करने के साथ साथ यहां पर भी एक आप देखोगे कि आपका मोशन वर्टिकल भी, और ये बहुत ही स्लो मोशन होता है, बहुत ही स्लो मोशन, इतना स्लो मोशन होता है कि आप इसको शायद समझ भी ना पाओ। ये जो सरफेस विंड्स अभी हम सरफेस करंट हम लोग दिखा रहे थे, वो करंट कैसे चलेगा, वो यहां पर चलेगा, और कभी कई बार वहां से ये सरफेस के फॉर्म में ही कभी कोल्ड बन के चलाएगा। तो सरफेस सर्कुलेशन भी होता है और एक डेप्थ में भी वर्टिकल सर्कुलेशन भी होता है। This is very very slow, है ना, वेरी वेरी स्लो। तो वर्टिकल भी आपको पता होना चाहिए कि वर्टिकल भी एक करंट अपना चलता रहता है। अब अगर वर्टिकल टेम्परेचर की बात हो रही है तो एक बार वर्टिकल टेम्परेचर हम लोग देखते हैं यार कैसे वेरिएशन में आता है। हाँ, कहाँ गया भाई, हाँ। हम लोग लिखते हैं यहाँ पर vertical distribution of temperature in ocean. अब इसमें जरा अगर हम लोग इस तरीके से बात करें कि हमारे पास इस साइड देखें तो एक, ये क्या आ गया, एक मिनट, ये है, हाँ, हम इसको जरा देखने की कोशिश करते हैं। ये हमारे पास एक ऐसी साइड है जो कि हमें क्या डिफाइन करेगी, इधर साइड मान के चलो हमारा टेम्परेचर डिफाइन कर रही है, है ना। इधर पोल साइड में जीरो डिग्री सेल्सियस और उधर कुछ ज़्यादा टेम्परेचर होगा अपना बीस बाईस पच्चीस डिग्री सेल्सियस कुछ होगा ट्रॉपिकल एरियाज के पास में। और इसी तरीके से हम लोग क्या बोलते हैं, इधर साइड में एक और ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक, इसको हम लोग चाहें तो थोड़ा कम भी कर सकते हैं, इतना करने की जरूरत नहीं।
इतने भी चल जाएगा। अब अगर हम लोग यहां पर नॉर्मली देखें, ये क्या है हमारा डेप्थ है, ठीक है, इसको लिखता हूं मैं, ये हमारे लिए क्या है डेप्थ, और हमारे लिए ये क्या है, ये हमारा टेम्परेचर है। टेम्परेचर, सॉरी इसको ऐसे लिख सकते हैं, टेम्परेचर। यहां पर है हमारा जीरो डिग्री सेल्सियस, धीरे धीरे यहां पर हमारा अप्रोक्सीमेटली आता है पच्चीस डिग्री सेल्सियस। बीच में अब आप अपने हिसाब से अनुमान लगा लो, ये आपका कितना हो जाएगा, आपका लगभग लगभग तेरह डिग्री सेल्सियस होगा। इसका भी आधा कर लो, ये आधा नहीं है ये, इसका यहाँ पर कुछ आधा होगा, ये छः डिग्री सेल्सियस, यहाँ पर इसका भी आधा करोगे तो तीन डिग्री सेल्सियस, यहाँ पर लगभग लगभग उन्नीस डिग्री सेल्सियस। अब आगे अपना आप समझ लेना। और यहाँ पर अगर हम लोग डेप्थ की बात कर रहे हैं तो ये मान लो आपके लिए पाँच सौ मीटर, ये आपका एक हज़ार मीटर, ऐसे कर करके आपका काफ़ी नीचे तक जाएगा। इसको आप छः हज़ार सात हज़ार मीटर तक ले जाओ, ठीक। अब अगर मोटा मोटा हम लोग को ये समझना रहा कि यार टेम्परेचर जो वर्टिकल अगर हम लोग डेप्थ पर जा रहे हैं तो कैसे ये वेरी करेगा, इसके लिए आप लोग इसको सिंपल से समझो कि जो हमारा ट्रॉपिकल रीजन है, ट्रॉपिकल रीजन में अगर हम लोग बात करेंगे तो ट्रॉपिकल रीजन पर हमारा टेम्परेचर थोड़ा ज़्यादा रहता है। अगर ट्रॉपिकल रीजन की हम लोग बात कर रहे हैं, मतलब इन जनरल बात कर रहे हैं, हमारा ये पूरा ग्राफ जो है ये ट्रॉपिकल के हिसाब से है, तो जो सबसे सरफेस का टेम्परेचर होगा ना वो थोड़ा ज़्यादा होगा, बीस से पच्चीस डिग्री के आसपास होगा। लेकिन जैसे ही हम लोग हम लोग जैसे ही इस डेप्थ पर जाना स्टार्ट करेंगे, इस डेप्थ पर जाना स्टार्ट करेंगे, ये एकदम से चेंज होने लगेगा। पहले तो कुछ दूर तक पच्चीस, बीस, पच्चीस ऐसा ही रहेगा, लेकिन फिर एकदम से ये चेंज होगा और फिर ये इस डायरेक्शन में चला जाता है। ये ऐसा ग्राफ बनेगा कुछ। अब यहां पर आप समझना थोड़ा, यहां पर ये वाला जो ऊपर का हिस्सा है लगभग लगभग शुरुआत से दो सौ मीटर तक का, यहां पर तो इंसुलेशन आ रहा है। इंसुलेशन आने से क्या होता है, पानी यूजुअली आपका गर्म रहता है। तो सौ दो सौ मीटर तक आप इसको आराम से बोल सकते हो कि भाई ये हमारे लिए क्या है, फोटिक जोन है। फोटिक जोन में हमारा टेम्परेचर क्या होगा, ज्यादा ही होगा, है ना। इसको ऊपर कर देता हूं मैं। लेकिन उसके बाद लगभग लगभग ये जो हजार, हजार डिग्री, हजार मीटर नीचे तक का हिस्सा किताब है, ये वाला जो हिस्सा है आपका, इसको हम लोग एक नाम देते हैं और इसका नाम है थर्मोहलाइन। थर्मोहलाइन का मतलब क्या है, हेलाइन मतलब स्टीप चेंज, ग्रेजुअल चेंज नहीं, बहुत ज़्यादा चेंज, और थर्मो मतलब टेम्परेचर। तो टेम्परेचर में बहुत ही ज़्यादा चेंज, मतलब स्टीप चेंज हम लोग को देखने को मिलता है। हम लोग इसको क्या लिखते हैं, थर्मो थर्मोहेलाइन ये हिस्सा है। और थर्मोहेलाइन के बाद आप देखो कि हम लोग का सबसे ज्यादा जो डेंसिटी होता है वाटर का वो कब होता है, अपना तीन से चार, आ, आप ऐसा बोल सकते हो जब वो जीरो डिग्री के आसपास अचीव करने जाएगा, या फिर तीन से चार डिग्री वाला जो बोल रहे हो आप, वो सबसे ज्यादा आपका डेंसिटी होता है। तो इसीलिए आप देखोगे कि ये धीरे धीरे बिल्कुल इसी स्टीप स्लोप पे अब फिर चेंज ही नहीं होगा, अब यहाँ पर भी बिल्कुल कांस्टेंट है। ये आपके डेप्थ ऑफ वाटर का है। तो शुरुआत का जब एक किलोमीटर का हिस्सा है ना, वो ही आप समझ लो कि सारा खेल करता है। उसके बाद काफी काफी ज्यादा ठंडा पानी रहता है। तो जितना भी हमारा ऊपर का सरफेस टेम्परेचर है ना, बस ये वही सौ, सौ, दो सौ मीटर के हिसाब से वो सर्कुलेट कर रहा है, कभी ठंडा कभी गर्म, यही सब चल रहा है अंदर का पानी। और इसी तरीके से सोचो अगर हम लोग पोल पर हैं तो ये तो चलो जनरल हो गया, अगर पोल पर हैं तो पोल पर तो हम लोग बोल सकते हैं कि यार देखो जीरो, जीरो से ही अप्रोक्सीमेटली स्टार्ट होगा वहां पर, और वो भी लगभग ऐसे ही आएगा, वो भी नीचे फिर मिल जाएगा। तो यहां पर आप बोल सकते हो कि पोल में, पोलर साइड पर जब आप वाटर जाओगे तो थोड़े डेप्थ पर उसका टेम्परेचर बढ़ता है और फिर वो बढ़ता रहता है, फिर लास्ट में आते आते बिल्कुल कम होएगा, है ना। आप डेप्थ पर जाओगे जब पोलर में, जब ऊपर से बिल्कुल बर्फ जमा होता है तो नीचे फिर भी मछलियां मस्त तैरती रहती हैं, अपना पूरा सर्वाइवल कर लेती हैं। क्यों कर लेती हैं भाई? क्योंकि अंदर का टेम्परेचर ज्यादा है, ऊपर का टेम्परेचर बिल्कुल ही कम है, बर्फ जम चुका है वहां पर, ठीक है। तो इस तरीके से आप वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन में बात कर सकते हो। तो यहां पर थर्मोहेलाइन के लिए आप लिख सकते हो इससे, इसका मतलब है कि टेम्परेचर रिड्यूसेस ड्रास्टिकली, ठीक। और यही तीन लेयर्स में आपको डिफाइन करना होता है। जब भी आप वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन देखते हो तो आपका यही तीन लेयर है। एक पहला लेयर ये है, दूसरा लेयर है और ये तीसरा लेयर है, ठीक है। यही तीन लेयर्स हैं। तो इन तीन लेयर्स में अगर आप लोग डिफाइन कर चुके हो तो इसके बाद हमारा एक बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दा आता है जो आता है सैलिनिटी से रिलेटेड। अगर हम लोग उसको भी पढ़ लें तो मजा ही आ जाए यार फिर तो। सैलिनिटी बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। सैलिनिटी इसको समझने का बहुत ही ईजी तरीका है। देखो हम लोग को पता है कि सैलिनिटी मतलब क्या, dissolved amount of salts in water, है ना। यही तो बोलते हैं। अगर भाई इस, इस बोतल में अभी मैंने दो चम्मच पानी घोल के इसको ऐसे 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 चला दिया बिल्कुल, है ना, तो उसके बाद क्या होगा, पानी और नमक बिल्कुल मिक्स हो जाएगा, डिसॉल्व हो जाएगा। अब उससे मैं आपसे बोलूं कि भाई इसका नमक अलग अलग देख सकते हो, तो आप बोलोगे नहीं सर ये तो पूरा लिक्विड जैसा दिख रहा है। ओशन वाटर मोटा मोटा ऐसा ही सलाइन वाटर होता है, है ना। तो सैलिनिटी वहां पर समझना बहुत जरूरी है। हम ऐसा बोल सकते हैं कि डिसॉल्व्ड सॉल्ट, ऐसा लिखते हैं, amount of dissolved salt in ocean water, और इसको मेजर करते हैं कितना ग्राम ऑफ सॉल्ट है dissolved in 1000 ग्राम या फिर पर केजी ऑफ वाटर। ये जो अमाउंट होगा ना, यही इसकी सैलिनिटी कहलाएगी। मान के चलो कि जो एक ऑन एन एवरेज हम लोग बात करते हैं वो कितना होता होगा, सरफेस वाटर पर अगर हम लोग देखते हैं तो ये आता है लगभग 24 से 25 के बीच में। मतलब हम लोग ऐसा बोल सकते हैं कि ये on an average, average surface water जो है, सरफेस ओशन वाटर लिखते हैं, ओशन वाटर, इसकी सैलिनिटी कितनी है, ये है लगभग लगभग चौबीस से चौबीस से पच्चीस, चौबीस से पच्चीस ग्राम, या फिर परसेंटेज में डिफाइन कर सकते हैं, ऐसे लिखते हैं इसको, है ना, पर थाउजेंड। परसेंट, परसेंट जो होता है वो ऐसे होता है ना, परसेंट, और जब भी थाउजेंड के रिस्पेक्ट में आएंगे तो ऐसे हो जाएगा, है ना, तो इस तरीके से लिखते हैं। तो इतना है आपका एवरेज सरफेस ओशन वाटर, इतनी सैलिनिटी है, ये सैलिनिटी है उसकी, ठीक। अब सैलिनिटी कम हो ज्यादा हो, इसका इफेक्ट कैसे समझेंगे हम लोग यार? देखो सिंपल सी बात है कि फैक्टर्स अगर हम लोग समझेंगे, क्या फैक्टर्स के बेसिस पर ये सैलिनिटी डिक्रीज या इंक्रीज कर सकती है, तो इसको कुछ ऐसे लिखना कि मान लो, मान लो कि अगर आपका इवोपोरेशन, इवोपोरेशन बढ़ जाए, तो इवोपोरेशन बढ़ने से क्या होगा, इवोपोरेशन बढ़ने से क्या होगा कि भाई पानी जो है वो वाटर जो है वो वेपर में कन्वर्ट हो जाएगा, तो बचेगा क्या, सॉल्ट ही सॉल्ट बचेगा। तो मतलब हम बोल सकते हैं कि इवोपोरेशन ज्यादा होगा तो सैलिनिटी जो है वो ज्यादा होगा, बोल सकते हैं ना। जितना ज्यादा इवापोरेशन हो रहा है उस सरफेस से, वहां का सैलिनिटी उतना ज्यादा है। जैसे Mediterranean Sea, Mediterranean Sea enclosed space है, कहीं से भी उसकी वाटर मिक्सिंग कैपेसिटी है ही नहीं है, मेन ओशन वाटर से उसकी मिक्सिंग ही नहीं हो सकती, और चूंकि वो ट्रॉपिकल रीजन में डिपेंडेंट है तो वो बहुत ज़्यादा सन रेज उससे ऊपर ऊपर उठते जाते हैं, उठते जाते हैं, और वो Mediterranean Sea highly saline water है। डेड सी का एग्जाम्पल ले सकते हो, बहुत ज़्यादा सैलिनिटी है उन सब में। तो सैलिनिटी की बात हो गई, इवोपोरेशन एक फैक्टर हुआ। इसी के बाद अब इसी से मिलता जुलता, अब मान लो जब भी प्रेसिपिटेशन हो तो एक तरफ पानी ऊपर गया था और पानी उसमें और डाल दे तो, है ना, precipitation is all about fresh water, है ना। प्रेसिपिटेशन की बात हो जाए या फिर ग्लेशियर्स के मेल्ट होने की बात हो जाए या फिर कोई भी रिवर्स मर्ज हो जाए, ये तीनों के तीनों ही अगर बढ़ते हैं तो इसका सीधा मतलब है कि आपकी सैलिनिटी क्या हो जाएगी, आपकी सैलिनिटी कम हो जाएगी। बात समझ में आ रही है क्या?
सारे फ्रेश वाटर सोर्सेज हैं। फ्रेश वाटर सोर्स को अगर पानी में मिलाओगे भाई, इस बोतल में मान लो एक चम्मच नमक घोला था मैंने, अब इसमें क्या किया मैंने पूरा ब्रिम तक पानी भर दिया, इसमें एकदम फ्रेश वाटर जिसमें कोई सॉल्ट नहीं था वो मिला दिया, तो अब तो पार्ट्स पर थाउजेंड के जी वाटर, सॉल्ट तो कम हो गया ना इसमें, फिर पानी बढ़ा दिया अगर मैंने तो, तो वही हिस्सा है कि अगर हम लोगों ने इन तीनों चीजों को किया तो सैलिनिटी क्या होगी, कम हो जाएगी। अब इससे आप लोग एक तरीके से और समझ सकते हो कि सैलिनिटी जो है, सैलिनिटी अगर किसी भी वाटर की या फिर ओशन वाटर की ज़्यादा है, इसका मतलब क्या है, उसमें सॉल्ट कंटेंट ज़्यादा है। सॉल्ट कंटेंट ज़्यादा है तो मतलब वो वाटर की डेंसिटी क्या है, ज़्यादा या कम है, डेंसिटी ज़्यादा होगी। मतलब कि हम ऐसा बोल सकते हैं भाई, एक लाइन में अगर हम इसको अलग से भी लिखें तो हम ऐसा भी बोल सकते हैं कि भाई सैलिनिटी जो है, salinity is directly proportional to density, बोल सकते हैं कि नहीं। मतलब कि अगर सैलिनिटी ज़्यादा तो डेंसिटी भी ज़्यादा, जो वाटर जितना सलाइन होगा उसकी डेंसिटी उतनी ज़्यादा होगी, है ना। इसीलिए हम लोग बोलते हैं कि Dead Sea is highly saline, और वहां पर अगर आपको तैरने नहीं भी आता है तो भी आप मस्त कूद जाओगे ना तो तैरोगे। बस अगर गलती से भी कहीं पर शरीर पर कटा वटा मिल गया ना, मान लो कहीं पर चोट लगी है और उस नमक वाले पानी में कूद गए, तो जले पे नमक छिड़कना कहावत सुनी है ना, वो सच में हो जाएगा आप लोग के साथ, है ना। तो आपके जले पर नमक छिड़क देगा डेड सी, और डेड सी में इतना ज़्यादा सैलिनिटी है, इतनी ज़्यादा डेंसिटी है कि उसमें आप कभी डूब ही नहीं सकते हो। आप बिना लाइफ जैकेट के जंप लगा लो, मस्त तैरोगे उसमें। क्यों? क्योंकि हमारी बॉडी की जो रिलेटिव डेंसिटी है वो उस ओशन वाटर के रिलेटिव डेंसिटी से काफ़ी हद तक कम है, और जब कम है तो फ्लोट करोगे मस्त एकदम। तो यही रीजन है, है ना। Salinity is directly proportional to density. अगर सैलिनिटी का भी कॉन्सेप्ट आपके मन में समझ में आ गया है, कुछ एग्जाम्पल से अगर हम इसको देखना चाहें तो हम इस तरीके से देख सकते हैं कि भाई अगर हम एक, एक नॉर्मल हम कंपैरिजन करके देख लेते हैं, ब्लैक सी और मेडिटेरेनियन सी। देखो ब्लैक सी में ना जितने भी डी से वर्ड आते हैं ना, वो सारे के सारे रिवर्स यहाँ पर ड्रेन होते हैं, बहुत सारे, जैसे कि रिवर डॉन, नाइपर, नेस्टर, एक डी से और था यार, डी से एक और नाम था मैं भूल गया, नाइपर, डॉन, दानूब। ये सब के सब कहाँ ड्रेन करते हैं? ब्लैक सी में, फ्रेश वाटर है। तो इन सब के सब जब फ्रेश वाटर ड्रेन करेंगे, और मेडिटेरेनियन में ऐसा कुछ नहीं है, इतने रिवर्स वगैरह नहीं है, और इनक्लोज्ड स्पेस है, वहां पर इवोपोरेशन ज्यादा है। यहाँ पर आप लिख सकते हो कि इवोपोरेशन ज़्यादा है, इसकी वजह से यहाँ की सैलिनिटी क्या होगी, बढ़ जाएगी, और यहाँ की सैलिनिटी क्या होगी, कम हो जाएगी। यही तो होगा, है ना, सिंपल सा ही है। सिमिलरली अब अगर आप रेड सी और गल्फ ऑफ पर्शिया की बात कर लो, है ना, यहाँ पर आप देख लो, अगर मैप में इसको देखना है तो इस तरीके से कुछ बना सकते हैं। ये वाला हिस्सा जो है आपका मेडिटेरेनियन सी और यहाँ पर आपका ब्लैक सी, है ना। तो ब्लैक सी और मेडिटेरेनियन सी इनफैक्ट आपस में कनेक्टेड है, तो इस तरीके से कुछ होगा, है ना। तो यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हैं, ये वाला हिस्सा जो है आपका ब्लैक सी और ये वाला हिस्सा जो है आपका मेडिटेरेनियन सी। सिमिलरली आप एक एग्जांपल और ले सकते हो इसी के ऊपर ही, ये वाला हिस्सा, ये वाला जो हिस्सा है यहाँ पर नीचे, ये क्या है आपका, ये आपका रेड सी है, और जो ऊपर वाला हिस्सा है आपका, ये वाला हिस्सा, ये आपका गल्फ ऑफ पर्शिया है, है ना, गल्फ ऑफ पर्शिया। अब यहाँ पर जिस हिसाब से हम लोग ब्लैक सी का बोल रहे थे कि भाई यहाँ पर क्या हो रहा है ना कि आपके बहुत सारे फ्रेश वाटर यहाँ पर आ रहे हैं। सिमिलरली गल्फ ऑफ पर्शिया में भी यूफ्रेट्स, टिग्रिस, ऐसे बहुत सारे रिवर्स हैं, यूफ्रेट्स, टिग्रिस, और यहाँ पर कुछ नहीं है ऐसा, है ना। तो इसीलिए हम लोग ऐसा बोल सकते हैं कि भाई यहाँ पर क्या हिसाब किताब बनेगा कि जो गल्फ ऑफ पर्शिया है इसकी सैलिनिटी कम होगी और रेड सी की सैलिनिटी ज़्यादा होगी। सिंपल सी बात है, ठीक है। सैलिनिटी ज़्यादा मतलब डेंसिटी ज़्यादा, मतलब कि लो डेंसिटी या हाई डेंसिटी से लो डेंसिटी की तरफ भी वाटर फ्लो करता है, है ना। इसमें लिख सकते हो आप water flows from high density to low density, simple. अब अगर इतना बात आप लोग समझ चुके हो तो अब आपका आखिरी टॉपिक बचता है बस, वो क्या है आपके वेरियस ओशनिक करंट्स के बारे में, है ना। हम लोग लिखते हैं यहाँ पर Ocean currents, ocean current जैसा कि हम लोगों ने बताया कि यार देखो ओशन करंट एक सिंपल, जब हम लोगों ने इस चैप्टर को स्टार्ट भी किया था या फिर पहले भी जिक्र किया कि ओशन करंट्स जो है ना वो बस एक सरफेस फिनोमेना है। सरफेस फिनोमेना में ऐसा बोल सकते हो कि जो नदियाँ जैसे बहती हैं ना वैसे ही हमारे ये वेव्स के फॉर्म में ये भी बहती हैं, सॉरी करंट्स के फॉर्म में ये भी बहती हैं, ठीक है। तो नदियाँ जैसे एक जगह से पानी लेके दूसरी जगह जाती हैं वैसे ही ये भी अपना पानी लेके दूसरी जगह आती हैं। तो बैंड ऑफ वाटर्स हैं ये सब। तो हम ऐसा बोल सकते हैं कि भाई band of ocean waters flowing in a fixed direction, अगर ये है तो ये ओशन करंट्स हैं और ये हमेशा और हमेशा हॉरिजॉन्टल मूवमेंट की बात हो रही है, है ना। हम ऐसा बोल सकते हैं इसको horizontal movement of band of ocean waters flowing in a fixed direction. ये है आपका ओशन वाटर, ओशन करंट, है ना, यही तो बोल सकते हो, सिंपल ही है। अब यहाँ पर ये समझ में आना चाहिए कि आखिरकार इन ओशन करंट्स को कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो कि चेंज करते हैं। ये तो अब आप इतनी बार पढ़ चुके हो, इसको बहुत ही जल्दी से मैं बता देता हूँ आपको, इतना कुछ है नहीं इसमें, है ना। फैक्टर्स, अब चलो सबसे पहले नंबर पर बताओ, आप ये बोलोगे कि नहीं प्रिवेलिंग विंड्स, बोलोगे कि नहीं? बोलो हाँ यार, कोई मतलब ही नहीं है इसको समझाने का, है ना, इतनी बार तो बोल दिया। प्रिवेलिंग विंड्स इसके डायरेक्शन को चेंज करेंगे। दूसरे नंबर पर बोलो कोरियोलिस फोर्स आएगा कि नहीं? कोरियोलिस फोर्स जो है वो वैसे तो देखो इन विंड्स पर भी लग ही रहा होगा, उन विंड्स का डायरेक्शन भी कोरियोलिस फोर्स के इफेक्ट में आएगा ही, लेकिन अगर वाटर का इतने बड़े मास वाटर का भी फ्लो होगा तो जाहिर सी बात है उस पर भी कोरियोलिस फोर्स लगेगा। तो इन विंड्स पर तो लग ही रहा है, लेकिन साथ साथ इन ओशन वाटर्स पर जो ओशन करंट्स हैं इस पर भी लगेगा। तो यहाँ पर कोरियोलिस फोर्स का भी इफेक्ट होगा, कोरियोलिस फोर्स। और सिमिलर वैसे ही नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में राइट हैंड साइड में डिफ्लेक्ट करेगा, सदर्न हेमिस्फीयर में लेफ्ट हैंड साइड डिफ्लेक्ट करेगा। इसके बाद आपका एक पोर्शन आता है कि भाई देखो इवोपोरेशन, इवोपोरेशन बोल सकते हैं क्या? बोल सकते हैं ना भाई कि जैसे इवोपोरेशन बढ़ेगा इसका मतलब क्या है, सैलिनिटी आपका क्या होगा, सैलिनिटी आपका कम हो जाएगा, सॉरी बढ़ जाएगा, सैलिनिटी काफी बढ़ जाएगा। इवोपोरेशन होने से सैलिनिटी बढ़ गया, सैलिनिटी अगर बढ़ गया आपका तो इसका मतलब है वाटर लेवल क्या होगा, डेंस हो जाएगा, मतलब वहाँ का पानी क्या होगा, भारी हो जाएगा, भारी होने के साथ वो नीचे की तरफ आ जाएगा कि नहीं। तो हम ऐसा बोल सकते हैं इसका मतलब है कि जो वाटर लेवल है, वाटर लेवल नीचे आ जाएगा, है ना, बोल सकते हैं ना बिल्कुल। सिमिलरली अब देखो प्रेसिपिटेशन बोलो आप, प्रेसिपिटेशन, प्रेसिपिटेशन अगर बढ़ेगा तो क्या होगा, आपका सैलिनिटी सब उल्टा हो जा रहा है अब यहाँ पर, सैलिनिटी कम हो जाएगा, और इसके कम होने का मतलब क्या है, आपका वाटर लेवल बढ़ जाएगा। और वैसे भी समझो जहां पर बारिश होगी वहां वाटर लेवल तो डायरेक्टली ही बढ़ जाएगा, सैलिनिटी का रिलेशन लगाने की जरूरत भी नहीं है। सिमिलरली अब हम लोगों ने ये देखा कि इवापोरेशन और प्रेसिपिटेशन तो है ही है, अगर हम लोग इसी के साथ साथ सैलिनिटी को भी एक फैक्टर बना दे तो वो भी तो अपने हिसाब से वाटर के ऊपर नीचे पर बात करेगा ही, है ना। तो ये एक हिसाब से, और एक होता है आपका हाइड्रोलिक ग्रेडियंट, ये थोड़ा सा अलग सा है, ये बता देता हूं मैं। हाइड्रोलिक ग्रेडियंट में क्या होता है कि मान लो कि कोई भी आपका सरफेस है और उसके अंदर में आपका कुछ भी उस सरफेस पर पहाड़ वहाड़ दिख गए आपको, है ना। तो अगर मान लो कोई भी करंट था जो कि इस पर डायरेक्शन में फ्लो हुआ, लेकिन यहाँ फ्लो होने के बाद अलग-अलग डायरेक्शन में ये डिवाइड भी हो सकता है, है ना। तो ये क्या कराएगा, हाइड्रोलिक ग्रेडियंट। इसके बाद और, और रीजन बताओ भैया, और बताओ, इतने सारे तो अभी बोले ना कि ओशन करंट्स जो डायरेक्शन है इनका फैक्टर्स कहाँ कहाँ पर रिस्पॉन्सिबल होगा, तो हम बोल सकते हैं शेप के ऊपर भी तो बोल सकते हैं ना, शेप ऑफ लैंड फॉर्म्स। क्या मतलब है इसका, जैसे हम लोग देख रहे थे कि इस डायरेक्शन में अगर मान लो अफ्रीका वाला जो है, यहां से अगर इस डायरेक्शन में ये बढ़ा आगे तो ये ऊपर की तरफ ही तो गया ना, इससे टकरा टकरा के ही तो सब जगह जा रहा है। इधर जो हम लोगों ने पूरा देखा कि भाई वो नॉर्वेजियन करंट तक चला जा रहा है, वो कैसे चला गया, इन सबसे टकरा टकरा के ही तो गया। तो लैंड फॉर्म्स जो है वो शेप ऑफ लैंड फॉर्म्स, ये भी तो ऑब्वियस सी बात है कंट्रीब्यूट करेंगे ही करेंगे। तो ये सारे फैक्टर्स हैं जो कि ओशन करंट्स को आपके डिफ्लेक्ट करते हैं या फिर उन करंट्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं। अब हमें मोटा मोटा क्या समझना है भाई, अब हमें मोटा मोटा समझना है कि कैसे हम लोग उन ओशन करंट्स को पढ़ सकते हैं। तो ओशन करंट्स वैसे तो देखो दो टाइप्स के होते हैं, आप यहीं पर लिख लो। ओशन करंट्स जो होते हैं या तो आपके वार्म ओशन करंट होंगे या फिर कोल्ड ओशन करंट्स होंगे। अब ऐसा भी बोल सकते हैं कि वार्म ओशन करंट और कोल्ड ओशन करंट का जरूरी नहीं है कि वो वार्म, हर एक वार्म ओशन करंट जो है वो कैसे निकले आपके, आ, क्या बोलते हैं, इक्वेटर से निकले, और जितने भी कोल्ड करंट है वो सब के सब आपके पोल से ही निकले। रिलेटिविटी का कॉन्सेप्ट चलता है यहाँ पर भी। जैसे हम लोगों ने प्रेशर ग्रेडियंट समझा था ना कि यार प्रेशर ग्रेडियंट एक 990, एक नौ, एक एक हज़ार, एक, एक 980 है, तो 990 वाला जो प्रेशर, प्रेशर है वो 980 की तुलना में ज़्यादा है, लेकिन 1000 की तुलना में कम है। तो यहाँ पर इसी तरीके से टेम्परेचर के बेसिस पर चलेगा ओशन करंट्स, वार्म और कोल्ड। मान लो कि तीन करंट्स है, एक करंट का टेम्परेचर है 27 डिग्री सेल्सियस, एक का करंट का टेम्परेचर है 24 डिग्री सेल्सियस और एक का करंट का टेम्परेचर है 20 डिग्री सेल्सियस, है ना।
तो तीनों ही के तीनों ही अपने अपने जगह पर वार्म करंट हो सकते हैं, लेकिन अगर कंपैरिजन करेंगे भाई तो 20 के तुलना में 24 वाला क्या हो जाएगा, वार्म हो जाएगा, 27 के तुलना में क्या होगा, कोल्ड हो जाएगा, है ना। तो कंपेरेटिव एनालिसिस चलेगा इसका, है ना। तो ये भी आप हमेशा समझ के चलना कि ये जो कोल्ड करंट और वार्म करंट की हम लोग बात कर रहे हैं ये रिलेटिव पोजीशंस पर है, है ना। अब एक बार बस हम इस चीज को डिटेल में समझने की कोशिश करते हैं। इसको एक बार अगर हम लोग पढ़ते हैं तो काफी हद तक चीजें हमारी क्लियर हो जाएंगी। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं, इसमें बस एक एक्सेप्शन आता है ओशन करंट में अपना <clears throat> नॉर्मली। अच्छा, एक चीज कुछ मैं बेसिक्स पहले आपको और डिफाइन कर देता हूँ। देखो बेसिक्स में मैं सबसे पहले ये समझाना चाहता हूँ कि जब भी हम लोग एक इक्वेटर की बात कर रहे होंगे, हम लोग जब भी एक इक्वेटर की बात कर रहे होंगे, ये मान लो आपका जीरो डिग्री है, ठीक। जब भी हम लोग बात कर रहे होंगे तो इनफैक्ट शुरुआती दौर में पांच डिग्री नॉर्थ तक, है ना, यहां पर बोलते हैं कि ये पांच डिग्री नॉर्थ है और ये वाला पांच डिग्री साउथ है। हम लोग को पता है कि इन दो जोन्स में कोरियोलिस फोर्स तो लगता ही नहीं है यार, है ना। ट्रेड विंड्स जो है वो ऊपर से आ रहे होंगे इस डायरेक्शन में और इधर से इस डायरेक्शन में, तो हमारा वाटर का जो फ्लो है वो वाटर का फ्लो हमेशा एक हॉरिजॉन्टल जोन में चला जाएगा, है ना, इधर से भी और इधर से भी, है ना। अब मान लो कि यहां पर इसको एक, इसको एक क्या मिल गया भाई, कोई एक कॉन्टिनेंट मिल गया, ठीक। ये कोई कॉन्टिनेंट अगर इसको मिलेगा यहां पर, तो अब इसके हिसाब से क्या-क्या चीजें हो सकती हैं। देखो, एक तो ये हिस्सा चलेगा कि यही करंट इससे टकरा के ऊपर की तरफ मुड़ जाएगी, ये वाली नीचे की तरफ मुड़ जाएगी, लेकिन कुछ हिस्सा अंदर की तरफ भी तो जाएगा, है ना, और वो इस डायरेक्शन में आएगा, ऊपर से और नीचे से भी, है कि नहीं। ये चलेगा नहीं चलेगा? कोई भी हिस्सा इक्वेटर से अगर चल रहा होगा तो ऊपर के हिसाब से भी चलेगा और सिमिलरली इक्वेटर पर भी चलेगा। ये ऐसा क्यों हो रहा है, ये ऑपोजिट डायरेक्शन में नीचे ही क्यों आ गया? हम लोग हमेशा देख रहे थे कि भाई देखो ये वाला जो जोन है ना, ये वाला जोन को हम लोगों ने क्या नाम दिया था, याद होगा आपको, तो इसको हम लोगों ने बोला था डोल्ड्रम्स। इस डोल्ड्रम्स के हिसाब से हम लोगों ने ये समझने की कोशिश की थी कि भाई डोल्ड्रम्स जो होता है एक काम प्लेस है, बिल्कुल शांत वातावरण होता है यहाँ पर, है ना, जोन ऑफ कामनेस। इस कामनेस के हिसाब से क्या होता है कि यहां पर ऐसा कोई भी बहुत प्रेशर नहीं फील हो रहा है इसको। अगर इसको रिवर्स भी आना होगा ना तो इसको बहुत इजी फील होगा कि ये रिवर्स डायरेक्शन में आ सकता है। क्यों? क्योंकि सारा का सारा गर्म पानी तो यहाँ इकट्ठा हो गया, कहीं तो जाएगा, ऊपर भी जाएगा, इधर भी जाएगा और बीच से वापस भी लौट जाएगा। तो ये एक फंडा आपको हमेशा से क्लियर रहना चाहिए। तो अगर हम लोग इसको ऐसा बोलते हैं कि ये ऊपर वाला हिस्सा जो है वो नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट है और नीचे वाला हिस्सा साउथ इक्वेटोरियल करंट है, तो जो बीच से निकल कर आ रहा है इसको हम लोग बोलते हैं काउंटर इक्वेटोरियल करंट। बात समझ गए क्या बोल रहे हैं? अगर ये ऊपर से जो चल रहा है ये हमारा नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट है और ये हमारा साउथ इक्वेटोरियल करंट है। तो ये जो वापस आया है ना अभी, इसको हम लोग क्या नाम दे रहे हैं, इसको, इसको हम लोग नाम दे रहे हैं काउंटर इक्वेटोरियल करंट। और ये हमेशा ऐसा ही होगा कि जो काउंटर इक्वेटोरियल करंट होगा वो हर बार वेस्ट से ईस्ट के डायरेक्शन में फ्लो होगा, और सिमिलरली हर बार इक्वेटोरियल करंट आपके लिए ईस्ट से वेस्ट की डायरेक्शन में ट्रेवल होगा। ये भी तो फंडा क्लियर ही है, प्रीवेलिंग विंड्स ट्रेड विंड्स के बारे में बात हो रहा है। तो ये अगर आपको समझ में आ गया तो पहला बेसिक तो एक आपका ये था जो कि आपके बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स को क्लियर करेगा। अब यहां पर हम लोग कुछ एक फैक्टर्स और भी देख सकते हैं। यहां पर हम क्या समझ सकते हैं कि देखो, जब भी हम लोग का ऐसा हिसाब किताब बनेगा कि ऊपर से कहीं पर भी एक कोल्ड करंट आ रहा होगा और नीचे से कहीं पर भी एक वार्म करंट आ रहा होगा, जहां पर भी ये दोनों मिलेंगे तो हम लोगों ने इसके बारे में भी पढ़ा था कि नहीं, कि देखो यहां से क्या होगा, इधर से अगर हम इसको इधर से देख रहे हैं तो हम लोग के लिए क्या है भाई कि एक हमारा एयर मास है इसके ऊपर के साथ साथ जो आ रहा होगा। सिमिलरली हम लोगों ने पढ़ा कि भाई एक आपका कोल्ड एयर मास भी होगा और यहां पर एक फ्रंट बनेगा, एक फ्रंट बनेगा, एक फ्रंट बन जाएगा। और यहां पर हम लोगों ने हर बार यही पढ़ा है कि यहां पर आपका फॉगी कंडीशन हो जाएगा, है ना। क्या बोला था हमें, जब भी ये दोनों मिलेगा तो यहां पर हम लोग को क्या मिलेगा, फॉगी कंडीशन। ठीक, ये भी बात क्लियर है। फॉगी कंडीशन के साथ साथ जहां पर भी टेम्परेचर न्यूट्रल हो रहा होगा, ये एक ऐसा जोन होगा जहां पर आपके लिए ये फिशरीज का ग्राउंड बन जाता है। ठीक, यहां पर आपकी बायोडाइवर्सिटी एनरिच हो जाती है, बायोडाइवर्सिटी काफी रिच रहती है, तो ये एक बहुत ही बढ़िया फिशिंग ग्राउंड बन जाता है आपके लिए, है ना। जैसे ही यहाँ पर मछलियां आती हैं उसके पीछे पीछे मछुआरे भी, फिशरमैन्स भी आते हैं और ये आपके लिए काफी अच्छा फिशिंग ग्राउंड रहता है। और आप ये भी समझो कि एक और हिस्सा समझते हैं। एक हिस्सा क्या है, एक हिस्सा क्या कहता है कि मान लो कि जैसे हम लोग अभी एक पेरू और पापुआ न्यू गिनिया वाला एक हिस्सा देख रहे थे कि एक तरफ हमारा ऑस्ट्रेलिया है, एक तरफ सॉरी एक तरफ हमारा ये ऑस्ट्रेलिया वाला हिस्सा है और एक तरफ हमारा पेरू वाला है। तो बहुत बार क्या होगा कि जब पेरू के साइड से बहुत सारा करंट इधर के डायरेक्शन में उठ के आ जाएगा, है ना, इधर आ जाएगा, तो यहां पर एक वॉइड क्रिएट हो जाएगा। इस वॉइड को फिल करने के लिए हम लोगों ने क्या नाम दिया था कि भाई जो आपके ठंडे पानी का हिस्सा है वो क्या करेगा, इसको ऑक्यूपाई करने के लिए ऊपर आएगा, और इसको हम लोगों ने क्या बोला था, अपवेलिंग। और यहां पर भी आपको ये बात समझ में आनी चाहिए कि जो नीचे का हिस्सा है ये अपवेलिंग के साथ साथ अपने साथ साथ ये क्या लेके आएगा, along with rich nutrients. ये बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स लेके आएगा और जब न्यूट्रिएंट्स लेके आएगा तो this will attract small fishes. इन छोटी मछलियों को खाने कौन आएगी? बड़ी मछली। इन बड़ी मछलियों को खाने कौन आएगा? और भी ज्यादा बड़ी नहीं, इंसान आ जाएँगे अब तो, है ना। तो इसीलिए जब भी अपवेलिंग होगा, इस अपवेलिंग में भी आपका क्या होगा, फिशिंग ग्राउंड बहुत ही जबरदस्त बनेगा। तो कहीं पर भी नीचे से अगर हिस्सा ऊपर की तरफ ठंडा पानी लेके आता है तो यहाँ का टेम्परेचर भी कम कर देगा ये, है ना, यहाँ का टेम्परेचर भी कम कर देगा और इसके साथ साथ ये भी लेके आएगा। और सोचो कि जब टेम्परेचर कम करेगा तो यहाँ बारिश ज्यादा होगी कि कम होगी, यहाँ पर रेनफॉल भी कम हो जाएगा। और जहाँ पर गर्म हिस्सा होगा, गर्म हिस्सा होते ही वहाँ पर क्या बन जाएगा, एक आपका लो प्रेशर सिस्टम बन जाएगा। लो प्रेशर सिस्टम से वापस एयर राइज होगा और यहाँ पर जैसे हम लोगों ने क्लाइमेटोलॉजी में पढ़ा था कि भाई बादल बनेंगे और बारिश भी होगा, तो यहाँ पर इस वाले हिस्से पर क्या होगा, आपका रेन जो है वो बढ़ जाएगा। ये भी फंडा क्लियर है। ये अगर दो तीन चीजें आपकी क्लियर है ना तो मोटा मोटा आपका हिस्सा जो है वो काफी हद तक क्लियर हो जाएगा। ये थोड़ा यार मिक्स हो गया ना, इसको थोड़ा सा इधर कर देता हूँ मैं। अरे ये तो टेढ़ा भी हो गया, अभी तो सिलेक्ट किया था, फिर से करना पड़ेगा। ठीक है, और एक हिस्सा उधर वाला, उधर वाला भी थोड़ा अलग कर देता हूँ इसको भी। इस तरीके से, है ना।
ठीक है, अब ये तीन हिस्से में आप लोग इसको बहुत अच्छे से पढ़ सकते हो। एक हिस्सा आपका ये है, एक हिस्सा आपका ये है, ठीक, ये आप लोग देख लेना। आप अगर ये तीन बेसिक्स फंडे भी क्लियर हैं, अब आपके ओशनिक करंट्स को पढ़ना बहुत आसान है। अब ओशनिक करंट्स को यूँ तो मैं देखो पूरा ड्रॉ भी कर सकता हूँ, लेकिन मेरे पास एक बहुत ही शानदार दृश्य है, मतलब पिक्चर है, इसको भी आप लोग एक बार देखोगे तो आपको काफ़ी हद तक काफ़ी सारी चीज़ें समझ में आ जाएँगी। और इसी से एक बार पढ़ लेते हैं फटाफट से। अब यहाँ पर ये चीज़ को समझना कि जो भी आपका मैप थोड़ा सा अल्टा पल्टा है, है ना, अल्टा पल्टा इन द सेंस कि आपके हिसाब से देखो हमेशा ये बेस होता है, है ना, और इसके आगे हम लोग वहाँ वाला हिस्सा जोड़ के देखते हैं। अब इसमें क्या है कि हमारा पैसिफिक ओशियन सेंटर पे है, तो उस हिसाब से आप लोग देखना। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं किसकी, हम लोग बात करते हैं अपने, या तो एक काम करता हूँ थोड़े थोड़े करंट्स को आइडेंटिफाई करने के लिए मैं ये भी कर देता हूँ, इसको कॉपी किया, यहाँ पर लेते आया मैं भाई। अब देखते हैं कुछ कुछ चीज़। सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, सारे के सारे वार्म करंट्स को लिखने की कोशिश करते हैं। तो हम लोगों ने क्या देखा कि इधर से हम लोग का इक्वेटोरियल करंट चलेगा, है ना, इक्वेटोरियल करंट में ऊपर से नॉर्थ चलेगा और नीचे से साउथ चलेगा। तो यहाँ पर इसको अगर हम लिखना चाहते हैं तो इक्वेटोरियल करंट हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, इस डायरेक्शन में और इस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में यहाँ पर लिख देता हूँ। ये हमारे लिए क्या होगा, नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट, और करंट को अब सी लिख देता हूं मैं, यहां पर होगा हमारा south equatorial current, sorry south equatorial current. और बीच में यहां से आप सब, अब आप सब लोग को पता होगा कि यहीं से वापस भी चलेगा काउंटर इक्वेटोरियल करंट, है ना, ये भी बात समझ में आती है। अब यहां पर अब देखो हर बार ना एक साइकिल कंप्लीट होगी अपनी, जैसे कि यहां पर अब आप, अरे यार, यहां पर आप देख सकते हो कि ये जो इक्वेटोरियल करंट है ये ऊपर की तरफ गया और ये दो पार्ट में डिवाइड हो गया। कौन कौन सा, एक आपका यहाँ पर जो कैरेबियन आइलैंड है, कैरेबियन आइलैंड से नीचे गल्फ ऑफ मेक्सिको के साइड में चला गया और इसीलिए इसको कैरेबियन करंट बोल दिया। और ऊपर ये जो फ्लोरिडा के पास में गया इसको हम लोगों ने फ्लोरिडा करंट बोला, है ना। यहाँ पर मैं लिखता हूँ वापस से, एक हिस्सा यहाँ पर आप देख सकते हो कि एक ये कैरेबियन आइलैंड्स के अंदर चला गया, घुस गया, है ना। इसको हम लोग क्या नाम देते हैं, कैरेबियन आइलैंड, कैरेबियन करंट। यहाँ पर, यहाँ पर कहाँ लिख दूँ, इधर लिख देता हूँ, कैरेबियन करंट। और यहां पर इसी का एक ऊपर वाला हिस्सा भी आया, इस वाले को हम लोग क्या नाम दे रहे हैं, फ्लोरिडा। और ऊपर गया और ऊपर गया, यहां पर गया तो ये क्या बन गया, गल्फ स्ट्रीम बन गया, ठीक, गल्फ स्ट्रीम बन गया। यही गल्फ स्ट्रीम जब ये बिल्कुल उधर से ड्रिफ्ट हुआ, ड्रिफ्ट होके नॉर्थ अटलांटिक, अटलांटिक का नॉर्थ हिस्सा है ना, नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट बन गया। अब इसी तरीके से यहां पर से कुछ कोल्ड करंट आएंगे आपके पास, जैसे कि ये वाला जो हिस्सा है और ये वाला जो हिस्सा है, ये ग्रीनलैंड है, तो इसीलिए इधर जो इसके ईस्ट वाले से आएगा ये होगा आपका ईस्ट ग्रीनलैंड करंट, और इसी तरीके से ये वाला क्या हो जाएगा, वेस्ट ग्रीनलैंड करंट, है ना। और यहां से एक आता है, एक यहां से आता है, इसको हम लोग बोलते हैं लैब्राडोर करंट। और इनफैक्ट यहां पर आप देखोगे तो एक लैब्राडोर का एक्सटेंशन भी आता है और ऊपर से ये जो बैफिन आइलैंड है यहां पर एक बैफिन करंट भी आता है, ठीक है। तो इसको अगर और ऊपर से लिखना है, यहां पर से लिखना है, तो ये वाला जो हिस्सा है ये कहलाएगा आपका बैफिन करंट। यही नीचे जब ये लैब्राडोर के पास में आता है तो ये बन जाता है आपका लैब्राडोर करंट, और लैब्राडोर करंट यहां पर आके मर्ज होता है। और ये वाला हिस्सा क्या है, यही है आपका न्यू फाउंड्सलैंड। इसको किस कलर से लिख दूं, यहां पर लिख देता हूं। ये वाला जो हिस्सा है ये है आपका न्यू फाउंड्सलैंड, ठीक। यही आपका रिच, अ, फिशिंग ग्राउंड बनता है, बहुत ही बढ़िया। और यहीं पर आप देखोगे जब दोनों मिलते हैं तो बहुत ही बढ़िया फॉगी कंडीशन बनता है, फिशिंग के लिए बहुत ही परफेक्ट जोन बनता है। और अब आप जरा वापस से देखना कि ये वाला हिस्सा लैब्राडोर करंट यहाँ पर मर्ज हो रहा है पूरा, उधर से ईस्टर्न साइड से आ रहा था, और इधर से पूरा कौन जा रहा है, नॉर्वेजियन करंट जा रहा है। ये जो हिस्सा है यहाँ पर, इसको पलट के अब ये लैब्राडोर करंट के कनेक्शन में आके यहाँ वाला पानी थोड़ा सा और ठंडा हो जाता है। अब थोड़ा सा जैसे ही ठंडा होता है तो इधर के साइड पर जब वो आता है तो वो कोल्ड करंट के फॉर्म में आता है, और इसी को हमने क्या लिखा है, कैनरी करंट लिखा है, है ना। इसी को यहाँ पर आप, सॉरी, यहाँ पर आप इस तरीके से दिखा सकते हो कि ये हमारा क्या है, कैनरी करंट है, ठीक। वैसे तो एक और करंट का नाम लिखा हुआ था उसमें, ये कैनरी करंट के ऊपर क्या था, ये अजोर्स करंट, तो अजोर्स करंट भी लिख सकते हैं हम लोग वैसे तो। आ, कैसे लिखूं यहाँ पर, हाँ, यहाँ पर आप एक और करंट यहाँ पर थोड़ा सा लिख सकते हो कि एक ब्रांच इसका इधर भी आता है, इसको हम लोग बोलते हैं अजोर्स अजोर्स करंट, और फिर ये कैनरी करंट आता है। कैनरी करंट डेसिकेटिंग इफेक्ट डालेगा आपके सहारा डिजर्ट पर। इतनी बात अगर आपकी क्लियर हो गई तो यहाँ पर एक साइकिल बन रहा होगा आपका, है ना। इस साइकिल को हम लोग क्या नाम देते हैं भाई, हम लोग इस पूरे साइकिल को एक जायर का नाम देते हैं, जायर बोलते हैं इसको। और ये जो जायर है यहाँ पर इसको हम लोग एक ऐसे ओशन का नाम दे रहे हैं जो कि अपने आप में बहुत ही डिफरेंट है। यहाँ पर देखो एक इस तरीके से, एक इस तरीके से कुछ बन रहा है ना, एक जायर बन रहा है, इसको हम लोग बोलते हैं जायर। और इसका स्पेशल नाम हम लोग देते हैं सरगासो। इसको यहाँ नहीं लिखता हूँ यार, इधर तो कंफ्यूजन हो जाएगा, इसको यहीं पर थोड़ा सा छोटा सा करके लिख देता हूँ। ये देखो, ये है आपका सरगासो सी, और ये आपका ऐसा सी है जिसका कोई भी लैंड बाउंड्री नहीं है। ये बहुत ही काम एंड क्वाइट प्लेस है, बहुत ही काम एंड क्वाइट प्लेस, क्योंकि सारा का सारा बवाल जो है वो इसके चारों तरफ घूमता है, लेकिन इस बीच में बिल्कुल ही शांत इलाका। और यहाँ पर इसीलिए आपको एक सरगासो नाम से एक वीड है वो भी पैदा होते हुए दिख सकता है, तो सरगासो वीड के नाम पर यहाँ पर सरगासो सी पड़ गया है इसका, ठीक है। ये अगर आपका क्लियर है तो हम एक बार नीचे की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ का साइकिल तो अपना कंप्लीट हो चला। अब जरा इधर आते हैं, साउथ इक्वेटोरियल करंट की हम लोग बात करते हैं। अब यहाँ पर देखो साउथ इक्वेटोरियल करंट आपके ब्राजील वाले साइड पर जब आता है तो यहीं पर ये ब्राजीलियन करंट के नाम पर आ जाता है। और आपको एक चीज का हमेशा पता होना चाहिए कि जो एक आपका अंटार्कटिक ड्रिफ्ट है, या फिर इसको हम लोग नाम देते हैं वेस्टर्न ड्रिफ्ट, या फिर हम लोग बोलते हैं वेस्ट विंड ड्रिफ्ट, कुछ भी बोल सकते हो। यहाँ पर जैसे अंटार्कटिक सर्कमपोलर करंट लिखा हुआ है तो कुछ भी नाम दे सकते हो। यहाँ पर आप देखोगे ना कोई भी लैंड सरफेस ही नहीं है, तो ये एक परमानेंट काइंड ऑफ मोशन है जो ये पूरे अर्थ पर सदर्न हिस्से में रोटेट करता रहता है। तो आप इसको ऐसा लिख सकते हो कि अंटार्कटिक सर्कमपोलर करंट, एक बार कहाँ गया मैं, हाँ, यहाँ पर आप एक, एक हिस्से पे ऐसे लिख सकते हो कि नीचे वाला जो हिस्सा है यहाँ पर आपके ये इस डायरेक्शन में क्या चल रहा है, वेस्टर्लीज चल रहा है वैसे तो, ठीक है। ये डायरेक्शन आपका क्या है, वेस्टर्लीज का डायरेक्शन है ये वाला हिस्सा, और ये हर बार इसी डायरेक्शन में मस्त चलता रहेगा। ये परमानेंट टाइप का है, इसको कोई लैंड नहीं मिलता है और ये इसी तरीके से चलता रहता है। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, वेस्ट विंड ड्रिफ्ट, या फिर हम लोग इसको बोल सकते हैं सदर्न सर्कमपोलर विंड, कुछ भी बोल सकते हैं, है ना। सॉरी करंट है ये, सर्कमपोलर करंट। और हमने क्या बोला कि इधर से आप देख रहे हो कि एक ब्राजीलियन करंट आया, ये वाला हिस्सा जो है ये ब्राजीलियन करंट का है। यहाँ पर इसको यहाँ पर लिख देता हूं मैं, अब यहाँ पर आप देख रहे होगे कि ये जो है ये क्या है, फॉकलैंड आइलैंड है। और यहाँ पर आप देखोगे कि इसीलिए ये आपको दो पार्ट में डिवाइड होता हुआ दिखेगा। एक हिस्सा जो है, सॉरी दो पार्ट में, यहाँ पर आप देखना फॉकलैंड आइलैंड से दो पार्ट में से टूट गया, एक उधर की तरफ रोटेट कर रहा है और एक नीचे की तरफ आके इस सरकम पोलर करंट से मिल जा रहा है। तो एक इस, इस वाले हिस्से को हम लोग क्या नाम दे सकते हैं, फॉकलैंड करंट बोलते हैं हम यहाँ पर। कहाँ गया भाई, हाँ, ये वाला जो हिस्सा है यहाँ पर और ये वाला हिस्सा जो है इसको हम लोग बोलते हैं फॉकलैंड करंट। और ये वो हिस्सा है जब आपका वो 40 डिग्री वाला लैटिट्यूड आ चुका है, 40 डिग्री लैटिट्यूड पर अब यहाँ पर वेस्टर्लीज चल रहा है और कोरियोलिस फोर्स आपको हमेशा लेफ्ट हैंड साइड में डिफ्लेक्ट करेगा। तो इसीलिए यहाँ पर इस वेस्ट विंड ड्रिफ्ट के चक्कर में ये क्या करता है, ये आपका इसके डायरेक्शन में चलने लगता है और ये पूरा ऊपर ऊपर तक भी बहता है, है ना। और यहाँ पर आता है तो यहाँ पर आपका एक करंट बनता है, इसको हम लोग बोलते हैं बेंजुएला करंट, है ना। यहाँ पर इसका नाम देते हैं बेंजुएला करंट। कुछ ज्यादा ही मोटा हो गया यार पेन, इसको बोलते हैं बेंजुएला करंट। बात क्लियर है? देखो अब यहाँ पर भी आपका एक क्वेश्चन कंप्लीट हो गया है ना, सर्कल यहाँ पर भी कंप्लीट हो गया। और ऑब्वियस सी बात है एक यहाँ पर भी जायर बनेगा, इस जायर को आप लोग बोलते हैं sub tropical gyre. Sub tropical gyre वो भी है, ये भी सब ट्रॉपिकल जायर है, ठीक है। इसको अगर लिखना है आपको तो यहाँ पर भी आप लिख सकते हो कि भाई हर बार ऐसे जायर बनते जाएँगे, ठीक। अब यहाँ से जो करंट गया था, अब सिमिलरली हमारा इंडिया वाला थोड़ा सा डिफिकल्ट है, है ना, उसको भी पढ़ते हैं। फिलहाल के लिए हम इधर वाला पहले पढ़ते हैं। यहाँ पर हमारा जो एक करंट है भाई, वापस से इस तरफ आ जाओ, है ना, यही चल रहे होंगे और ये जाके इस साइड पर मिलेंगे, है ना, यहाँ पर। अब देखो यहाँ से फिर ये ऊपर की तरफ डिफ्लेक्ट होंगे और ये भी नीचे की तरफ डिफ्लेक्ट होगा। और सिमिलरली यहाँ पर आप इधर से देखना एक बार, इस वाले जोन को देखो, ये पेरू करंट आपका, ये पेरू करंट क्या हो रहा है, सिमिलरली पेरू करंट अभी नीचे है हमारा, तो वही इक्वेटोरियल आपका करंट आ रहा है, नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट और साउथ इक्वेटोरियल करंट, ये सब आके ऊपर की तरफ मिलता है। और यहाँ से आप देखोगे कि दो पार्ट में डिवाइड हो रहा है। एक यहाँ पर आपका तस्मानिया सी है ना, तो यहाँ पर आ, नहीं तस्मानिया नहीं, तस्मानिया नहीं, तुशिमा करंट है। अच्छा, यहाँ पर आपका एक करंट बनता है जिसको हम लोग बोलते हैं कुरोशियो करंट, है ना, ये आपके जापान वाले हिसाब से बनता है। तो ये आप एक इंपॉर्टेंट है, वैसे तो नाम ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। तुशिमा करंट है और लिमान करंट है, ये दो करंट है। लिमान करंट आपका ऊपर से आ रहा है और ओयाशियो करंट का ही एक पार्ट लिमान करंट बनता है। और सिमिलरली ये जो आपका इक्वेटोरियल करंट है, नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट, यहाँ से दो पार्ट में डिफ्लेक्ट होता है। एक आपका कुरोशियो करंट, ये मेजर करंट है, और ये एक बहुत ही छोटा सा करंट आता है, इसका स्पीड भी उतना अच्छा नहीं है, इसका नाम है तुशिमा करंट। तो ये अगर नहीं भी लिखोगे तो भी चलेगा। सिंपल सी बात बताता हूँ मैं आपको। हाँ, मैं बोल रहा हूँ कि यहाँ पर अब जब ऊपर आया ना, तो ये वाला जो हिस्सा है, ये वाला हिस्सा, ये बन गया आपका कुरोशियो करंट, और ये आपका नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट था। North equatorial current, Kuroshio current, और ऊपर से उधर से साइड से आपका एक और करंट आता है कुरोशियो, और ऊपर से आ रहा है आपका ओ, ओयाशियो करंट। यहां पर आप देख सकते हो ओयाशियो करंट। अब यहां पर भी आपका कहाँ गया भाई, हाँ इधर वाला ओयाशियो करंट और कुरोशियो करंट जब भी मिलते हैं तो जापान के साइड पर भी आप देखोगे कि बहुत ही बढ़िया फिशिंग ग्राउंड बनाते हैं। और इनफैक्ट आप लोग ये भी जानते हो कि जापान का जो बेसिक स्टेपल फूड है वो क्या है, फिश ही है। और फिश यहाँ पर वैसे भी एग्रीकल्चरल लैंड बहुत ही कम है, और यहाँ पर इसीलिए इनका प्राइमरी सोर्स ऑफ फूड क्या बन गया, फिश बन गया। तो ये क्या है, ओयोशियो करंट। ऊपर से अगर हम लोग देखते हैं तो यहाँ से ईस्ट साइबेरियन करंट चल रहा था। ईस्ट साइबेरियन करंट से नीचे के साइड में ये बेरिंग सी के आसपास में बेरिंग करंट आया। बेरिंग करंट एक इधर के करंट में कन्वर्ट हुआ, और यहाँ पर जो कुरीले आइलैंड है, कुरीले आइलैंड के पास में यहाँ पर आपका एनाडीर करंट बना। एनाडीर भी उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आप ओयाशियो को लिख सकते हो यहाँ पर, सिर्फ आप इस तरीके से लिखना। यहाँ पर यहाँ वाला जो हिस्सा है ये आपका ओयाशियो करंट बनता है, ओयाशियो करंट। और यहाँ पर जापान पर भी सेम वही चीज बन रहा है आपका, ठीक है। अब वहां पर जो ओयाशियो करंट था, सिमिलरली जब यहां पर आपने देखा कि एक यहां से ओयाशियो करंट क्या होगा और नीचे यहां पर क्या आया, बेरिंग करंट, बेरिंग करंट। अब बेरिंग करंट का हिस्सा एक यहां अलास्का करंट में भी कन्वर्ट होगा, है ना, ये वाला हिस्सा, इसको क्या बोल सकते हैं, ये है आपका अलास्का करंट। इसको इरेज कर देते हैं यार, इसकी हाँ। ये आपका क्या है, अलास्का करंट। यही नीचे की तरफ जब आती है तो ये बनती है कैलिफोर्निया करंट।
ठीक, देख लो आप, ये देखो आप कहाँ गया, ये आपका कैलिफोर्निया करंट, ये आपका प्रॉपर इस तरीके से जो, एक गलती कर दी मैंने, अलास्कन करंट जो है वो आपका इधर से नॉर्थ, नॉर्थ पैसिफिक ड्रिफ्ट जाता है वापस से, जैसे उधर नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट गया था वैसे ही नॉर्थ पैसिफिक ड्रिफ्ट जाके अलास्का करंट आपका गर्म करंट है और इसीलिए यहाँ पर आपके बर्फ़ वगैरह भी नहीं जमते हैं, है ना। और ऊपर से ये आ रहा था, इसको वापस से सही करता हूँ मैं। यहाँ पर आप बोल सकते हो कि ये जो आपका अलास्का करंट है वो बेसिकली इस तरीके से आता है, यहाँ पर लिखता हूँ मैं, हाँ यहाँ पर आप ऐसा लिख सकते हो कि इधर के डायरेक्शन में, इधर के डायरेक्शन से यहाँ से ही एक वेस्ट, इधर के डायरेक्शन में, ईस्ट के डायरेक्शन में आपके पैसिफिक ड्रिफ्ट होता है, है ना। तो यहाँ पर आप ऐसा लिख सकते हो कि इधर के डायरेक्शन में आता है यहाँ ऐसे, तो ये आपका क्या है, नॉर्थ पैसिफिक ड्रिफ्ट, और यहाँ पर ये आपका है अलास्का करंट। अब समझ लो, अब यहाँ से भी मोटा मोटा आपका फंडा क्लियर ही हो गया होगा कि अब ये कैलिफोर्निया करंट है और यही वापस से आपके इक्वेटोरियल करंट में मिल जाएगा। सिमिलरली नीचे की तरफ जब जाएंगे हम लोग तो यहाँ से एक ईस्ट इक्वेटोरियल करंट बनेगा और यही साउथ करके ये वापस से आपके पेरू करंट के ऊपर में चल जाएगा। और हम्म, यहाँ पर देख लेते हैं, ये वाले हिस्से पर क्या देख रहे होंगे हम लोग, ये आपका ऑस्ट्रेलिया करंट में आ रहा होगा, है ना। उधर से देख लेते हैं ये वाला हिस्सा क्या है, ये आपका ईस्ट ऑस्ट्रेलिया करंट बनेगा, ईस्ट ऑस्ट्रेलिया करंट। अब ये ही ईस्ट ऑस्ट्रेलिया करंट जब नीचे आएगा तो ये वेस्ट विंड ड्रिफ्ट के साथ में आ जाएगा और वेस्ट विस्ट ड्रिम के, वेस्ट ड्रिफ्ट विंड के साथ में यहाँ पर जब ये ऊपर की तरफ आएगा तो यहाँ पर ये बना देगा पेरू करंट। इसी को हम लोग हम्बोल्ट करंट भी बोलते हैं, ये याद रखना आप लोग, है ना, हम्बोल्ट या पेरू करंट कुछ भी बोल सकते हो आप। तो अब आप हमेशा देखोगे ना कि आपको हमेशा डिजर्ट फॉर्मेशन हर जगह देखने को मिलेगा। जैसे कि जब ये कैलिफोर्निया आ रहा था तो यहाँ पर आपको एक दिखता ग्रेट बेसिन, यहाँ पर किस कलर से लिखूं, इससे देखता हूँ चलता है क्या। यहाँ वाला हिस्सा जो होगा आपका, ये हिस्सा, ये आपका जो डिजर्ट बनता है, इसको आप लिख सकते हो ग्रेट बेसिन डिजर्ट। सिमिलरली यहाँ पर जब आप लोग बात करते हैं तो यहाँ पर पेटागोनिया डिजर्ट, ये वाला हिस्सा जो है ये है आपका पेटागोनियन डिजर्ट। यहाँ पर आप इस तरीके से ऊपर जब ये और भी ऊपर जाता है तो आप यहाँ पर अटकामा डिजर्ट भी बोल सकते हैं।
तो आप हमेशा देखोगे कि जो भी हमारा कोल्ड करंट होगा उससे लग के एक आपका डिजर्ट एरिया जरूर से होगा। यहाँ पर भी हमने देखा कैनरी करंट के लिए सहारा है ना, सहारा आप लिख लेना। अब यहाँ पर बेंजुएला करंट गया था तो यहाँ पर भी आप देख सकते हो नामीब डिजर्ट होगा। ठीक, अगर इतना आपको बात समझ में आ गया है तो मोटा मोटा नामीब डिजर्ट के साथ साथ एक और भी है, कालाहारी डिजर्ट भी है, और सिमिलरली एक आपका यहाँ पर साउथ अमेरिका में ही एक पेरुवियन डिजर्ट भी तो होगा, पेरू के पास वाले जोन पर आप देख सकते हो। तो यहाँ पर पेरू के पास में यहाँ पर आप देख सकते हो एक पेरू डिजर्ट भी है, और यहाँ पर नामीब तो है ही है, और साथ ही साथ आपका कालाहारी भी डिजर्ट है, कालाहारी डिजर्ट है ना। अब सोचो, अब हमारा एक हिस्सा बचता है बस, है ना, इधर का भी पूरा करंट कंप्लीट हो गया। अब इसको भी आप लिख लेना सब ट्रॉपिकल जायर ऊपर ऊपर। अब यहाँ पर एक चीज़ देखना आप, यहाँ पर थोड़ा सा अलग हिसाब किताब चल रहा है। यहाँ पर सदर्न वाला हिसाब किताब तो वही चलेगा। यहाँ पर क्या होगा, साउथ इक्वेटोरियल करंट आएगा भाई, यहाँ पर दो हिस्से में डिवाइड हो जाएगा, है ना, और फिर यहाँ पर वापस से वेस्टर्लीज के इन्फ्लुएंस पर आके यहाँ से वापस से कोल्ड करंट के फॉर्म में ये इस डायरेक्शन में मुड़ेगा और ये ऊपर की तरफ चला जाएगा, है ना। तो ये वाला हिस्सा क्या हो जाएगा, ये जैसे ईस्ट ऑस्ट्रेलियन करंट था इसी तरीके से ये वेस्ट ऑस्ट्रेलियन करंट है। यहाँ पर आप देख सकते हो, इधर देखो ये मेडागास्कर करंट, और यहाँ पर एक आपका कहाँ गया, हाँ ये एक अगुलास करंट में है, और एक आपका क्या है, आपका इंडियन साउथ इक्वेटोरियल करंट, ये मेडागास्कर करंट है ना। तो आप इसको ऐसे लिख सकते हो, अगुलास करंट है और मेडागास्कर करंट भी आता है, ऐसे लिख सकते हो आप यहाँ पर। इधर से जैसे ही डिवाइड होता है, यहाँ पर अंदर वाला जो हिसाब है आप इसको ऐसे लिख सकते हो, यहाँ पर अगुलास, यहाँ पर लिख सकते हो मेडागास्कर करंट, ये अगुलास मेडागास्कर करंट, इसके साथ साथ ऊपर ये वेस्ट इक्वेटोरियल करंट। अब यहाँ पर पूरा मुद्दा जो है ना, अब वो फंसता कहाँ पर है मैं बताता हूँ आपको। ये फंसता है इधर इंडियन, इंडियन मानसून में, ठीक है। इसको तो आपने पहले ही पढ़ लिया था, इसको इधर नहीं लिखता हूँ, आप लोग सीधे इसको ऐसे लिख लेना। ये आपके लिए क्या है, कैनरी करंट है, और यहाँ पर आपका पूरा डिजर्ट एरिया जो है यहाँ पर ये आपका सहारा डेजर्ट, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखना क्या चेंजेस होते हैं अब आपके लिए। एक बार क्या होता है कि नॉर्मली हमारा नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट चलता है जब समर का टाइम होता है। समर के टाइम पर आपको पता है कि साउथ वेस्ट मानसून चलता है। साउथ वेस्ट मानसून में हमारा जो करंट बनता है वो कुछ इस हिसाब से बनता है, मतलब कि क्लॉकवाइज डायरेक्शन में बनता है। लेकिन जब हमारा विंटर का टाइम आता है, विंटर के टाइम पर हमारा नॉर्थ ईस्ट करंट चलने लगता है और नॉर्थ ईस्ट से इस पूरे करंट का डायरेक्शन रिवर्स होके ये किधर डायरेक्शन में आ जाता है, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में आ जाता है। और यहाँ पर जो नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट था उसके जगह पर ये आपका जो काउंटर इक्वेटोरियल करंट था वो ज़्यादा स्ट्रांग हो जाता है, तो आपका एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में बनता है। इसको अलग से मैं लिख देता हूँ यहाँ पर कि भाई यहाँ पर इंडिया में समर केस में, समर के केस में क्या होता है, क्लॉकवाइज चलता है, और आपके विंटर के केस में एंटी क्लॉकवाइज हो जाता है। और ऐसा क्यों है? Due to monsoon winds. Monsoon winds क्या होते हैं भाई? सीजनल रिवर्सल ऑफ विंड्स को बोलते हैं मानसून विंड। तो एक तरफ से क्या चलता है इधर के साइड पर, ये आपका इस पेन से नहीं लिखता हूँ, यहाँ पर एक तरीके से आप ये लिख सकते हो कि यहाँ पर आप देखोगे तो ये क्या कहला रहा है, ये आपका साउथ वेस्ट मानसून के इन्फ्लुएंस में चलेगा, ठीक। और जब भी करंट आपका पलट रहा है, जब भी करंट आपका पलट के इस डायरेक्शन में आ जा रहा है और यहाँ पर इस डायरेक्शन में चला जा रहा है, ये आपका क्या हो रहा है, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। तो इस टाइम पर आपका नॉर्थ ईस्ट मानसून जो है वो हावी है, ठीक। इसी तरीके से कवर कर सकते हो। तो ये पूरा आपका जो करंट है वो आपका मोटा मोटा कवर हो चुका है, है ना। तो इसी तरीके से आप भी एक बार अगर पूरा डायग्राम बनाओगे ना तो आपको भी बहुत ही बढ़िया तरीके से क्लियर हो जाएगा कि क्या कैसे करना है। और यहाँ पर we come to an end, जहाँ पर हम लोग अपने oceanography को पढ़ना चाहते थे। अब अगले क्लास में जब भी हम लोग मिलेंगे तो हम लोग मिलेंगे भाई इंडियन geography के साथ। और इस बात की मुझे बेहद खुशी है कि अपना physical geography comes to an end. आप लोग भी इसको जल्दी से ख़त्म कीजिए और आप लोग अगर पूरी फिजिकल geography कंप्लीट कर चुके हैं यहाँ से तो नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर से बताएँ कि sir I have done my physical geography and I am very pretty confident. अगर मैं आपको अभी क्वेश्चंस देता हूँ उस Telegram चैनल पर अपने वाले पर, क्या आप उसको लगाने के लिए तैयार हो? अगर तैयार हो तो जल्दी से नीचे कमेंट करो, मेरे को भी पता चले कि मेजॉरिटी ऑफ द लोगों ने ये लेक्चर खत्म कर दिया है। और मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कम से कम ऐसे बारह तेरह क्वेश्चंस हैं जो कि दो हज़ार बारह से लेके अभी तक के आए हुए हैं, उन सभी को मैं oceanography से रिलेटेड पोस्ट करने के लिए बिल्कुल तैयार हूँ। एक दिन या डेढ़ दिन के अंदर में मैं उस सभी को पोस्ट कर दूंगा। फटाफट से इसको कंप्लीट कर लो तब तक, और वहाँ पर आके अपने सारे क्वेश्चंस को सही तरीके से सॉल्व कर लो। तो आज के लेक्चर में इतना ही था। Thank you very much for listening it very patiently friends. Have a nice day.